दोस्तों, मुंबई वर्सेस गुजरात का ये मुकाबला और ये मैच नंबर है 16, गुजरात वर्सेस मुंबई इंडियंस के बीच में। Arun Jaitley Stadium जो कि मौजूद है दिल्ली में, यहाँ पर आपको दिल्ली और आ, कल खेली थी दिल्ली, दिल्ली कल जीत गई थी और हार गई थी यूपी के खिलाफ। आखिरी गेंद तक कांटे का मुकाबला हुआ था, लेकिन कल का मुकाबला आज है गुजरात और मुंबई का मुकाबला। आइए देखते हैं कि कौन जीतता है इस मुकाबले को। मस्ट विन गेम दोनों ही टीमों के लिए, खासतौर से गुजरात के लिए। मुंबई तो वैसे पहुंच ही जाएगी आपको आगे, लेकिन गुजरात की टीम जो है उनको ये मैच में अच्छा प्रदर्शन करना बहुत ज़रूरी है। और देखते हैं आज कैसा रहता है प्रदर्शन। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस मैच नंबर 16 में, जो कि मुंबई इंडियंस और Gujarat Giants के बीच हो रहा है। तो आइए एक नज़र प्लेइंग 11 पे डाल लेते हैं आज। दोस्तों, मुंबई इंडियंस बनाम Gujarat Giants के बीच वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये खेला जा रहा है मैच नंबर 16 और आज की जो दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 है वो कुछ इस तरीके से है। सलामी बल्लेबाजी में मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से जो इस मैच में ओपनिंग करेंगी वो है यास्तिका भाटिया, और यास्तिका भाटिया के साथ हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज जो हैं वो सलामी बल्लेबाजी करने वाली हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट जो हैं वो बल्लेबाजी करेंगी। बहुत कमाल की खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर कप्तान जो है वो उतरेंगी। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की एमेलिया कौर उतरेंगी। अब एमेलिया कर उतरेंगी, इनका नाम अब कर ही कौर ही रख देना चाहिए। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पे दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर जो कि तेज गेंदबाज हैं, बहुत ही अच्छी बल्लेबाज भी हैं पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के बाद नंबर सात की पोजीशन पे अमनजोत कौर को मौका मिलेगा खेलने का। बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं अमनजोत कौर। नंबर सात की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई। नंबर आठ के ऊपर आपको एस साजना खेलेंगी, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं दोस्तों एस साजना। इस मैच में एस साजना नंबर नौ की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर दस की नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम इस्माइल नजर आएंगी जो कि तेज गेंदबाज हैं। शबनम इस्माइल के बाद नंबर दस की पोजीशन के ऊपर इस टीम के अंदर शामिल की गई हैं हुमैरा काजी। हुमैरा काजी जो कि दाएं हाथ की खिलाड़ी हैं, बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर लेती हैं। और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर साइका इशाक, जो कि बाएं हाथ की गेंदबाज हैं और वो आपको नंबर 11 की पोजीशन के ऊपर इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। तो ये तो हमने Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग 11 देख ली इस मैच नंबर 16 में, लेकिन अब हम एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants की टीम क्या है। तो दोस्तों Gujarat Giants की टीम आपकी स्क्रीन पर ये रही। पिछले मैच की स्टार Laura Wolvaardt, क्या शानदार बल्लेबाजी पिछले मैच के अंदर आपको Laura Wolvaardt ने करके दिखाई थी। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में इस मैच के अंदर जो नजर आएंगी वो है बाएं हाथ की Beth Mooney, जो कि बहुत जबरदस्त खिलाड़ी हैं Beth Mooney. और Beth Mooney के बाद नंबर 3 की पोजीशन पे दाएं हाथ की वेदा कृष्णमूर्ति नजर आएंगी खेलती हुई। बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं वेदा कृष्णमूर्ति। वेदा कृष्णमूर्ति के बाद नंबर 4 की पोजीशन के ऊपर बाएं हाथ की फियोबी लिचफील्ड जो है वो आपको इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई। बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज है फियोबी लिचफील्ड भी। लिचफील्ड के बाद आपको नंबर 5 की पोजीशन पे आती हैं दाएं हाथ की स्पिन गेंदबाज और ये हैं दयालान हेमलता। तो दयालान हेमलता आपको इस मैच के अंदर नंबर 5 की पोजीशन पे खेलेंगी ऑलराउंडर बल्लेबाज। दयालान हेमलता के बाद अगली खिलाड़ी का जो नाम है ये है आपको नंबर 6 की पोजीशन पे ऐश गार्डनर। तो ऐश गार्डनर नंबर 6 की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई ऑलराउंडर। नंबर 7 की पोजीशन के ऊपर तरन्नुम पठान, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं और तरन्नुम पठान ऑलराउंडर हैं, ये नंबर 7 की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर 8 की पोजीशन पे मध्यम गति की तेज गेंदबाज कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई। कैथरीन ब्राइस के बाद नंबर 9 की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की मेघना सिंह नजर आएंगी, जो कि तेज गेंदबाज हैं। बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं मेघना सिंह। और मेघना सिंह के बाद अगर हम देखते हैं और मेघना सिंह के बाद आपको बताते चलें कि तनुजा कंवर, जो कि बाएं हाथ के एक और स्पिन गेंदबाज हैं, बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं तनुजा कंवर। और नंबर 11 की जो पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले में मौजूद हैं वो है मन्नत कश्यप। जी हाँ, मन्नत कश्यप नंबर 11 की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई। अब एक नजर डाल लेते हैं आज की ग्राउंड की डायमेंशंस किस तरीके की नजर आ रही हैं। तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको आज के दिन में बिल्कुल साम साफ नजर आ रही है। सामने की तरफ जो डायमेंशंस हैं वो स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड 62 मीटर की है। लॉन्ग ऑन की तरफ आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज नजर आ रही हैं। लॉन्ग ऑफ की दिशा में 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो लेग साइड में स्क्वायर लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं 50 मीटर की। ऑफ साइड में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं अंठावन मीटर की।
फाइन लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं लगभग 60 मीटर की, और आपको थर्ड मैन का जो एरिया में बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं आपको लगभग लगभग 60 और मीटर की, 50 मीटर की। तो ये तो आप लोगों ने ग्राउंड की डायमेंशंस देख ली हैं, लेकिन आइए अब एक नज़र डाल लेते हैं आज की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो आज की जो पिच रिपोर्ट है वो कुछ इस तरीके से कहती है दोस्तों, Arun Jaitley Stadium के अंदर, Arun Jaitley Stadium की पिच हमने देखा है कि कल और परसों के मैच में थोड़ी सी स्लो खेली है ये विकेट। तो इस विकेट के ऊपर <clears throat> अगर आप टॉस को जीतते हैं, अगर आप टॉस को जीतते हैं तो पहले बैटिंग कीजिए, और अगर आप पहले बैटिंग करके 150 भी रन्स बना देते हैं इस विकेट के ऊपर तो एक बहुत बढ़िया टोटल साबित हो सकता है। हमने देखा है कल के मैच में और उसके पहले वाले मैच में भी, तो 150 का टोटल पहले बैटिंग करके, क्योंकि आज भी सिमिलर पिच के ऊपर इस्तेमाल खेला जा रहा है जो कल और परसों के पिच का इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ टॉस को जीत के आपको पहले बैटिंग करना होगा। बाकी अगर मैं आपको टॉस की बात कर लूं तो टॉस के लिए दोनों ही टीमों की जो कप्तान हैं वो तैयार हो रही हैं। भारत की कप्तान और मुंबई इंडियंस की कप्तान हरमनप्रीत कौर और Beth Mooney, जो कि आपको ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं लेकिन Gujarat Giants की कप्तानी कर रही हैं। देखते हैं गुजरात बड़ी मशक्कतों के साथ पिछला मुकाबला जो है वो जीतना, जीतने में कामयाब हुआ था, और अब देखते हैं Gujarat Giants क्या दोस्तों आने वाले अपने सारे मैचेस को जीत कर अपनी राह को बनाने में कामयाब रख पाएगा या नहीं, ये तो हमें समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल के लिए टॉस अब बस होने ही जा रहा है थोड़ी ही देर में। तो जैसे ही टॉस होता है वैसे ही हम देखेंगे कि क्या हो रहा है टॉस पे, कौन जीत रहा है टॉस और कौन हार रहा है टॉस। इन सारी चीज़ों के बारे में हम आपको जानकारी दे देंगे। दोस्तों मुंबई इंडियंस बनाम Gujarat Giants के बीच वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये खेला जा रहा है मैच नंबर 16, और आज की जो दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 है वो कुछ इस तरीके से है। सलामी बल्लेबाजी में मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से जो इस मैच में ओपनिंग करेंगी वो है यास्तिका भाटिया, और यास्तिका भाटिया के साथ हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज जो हैं वो सलामी बल्लेबाजी करने वाली हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट जो है वो बल्लेबाजी करेंगी। बहुत कमाल की खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर कप्तान जो है वो उतरेंगी। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की एमेलिया कौर उतरेंगी। अब एमेलिया कर उतरेंगी, इनका नाम अब कर ही कौर ही रख देना चाहिए। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पे दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर जो कि तेज गेंदबाज हैं, बहुत ही अच्छी बल्लेबाज भी हैं पूजा वस्त्राकर।
पूजा वस्त्राकर के बाद नंबर सात की पोजीशन पे अमनजोत कौर को मौका मिलेगा खेलने का। बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं अमनजोत कौर। नंबर सात की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर आठ के ऊपर आपको एस साजना खेलेंगी। बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं दोस्तों एस साजना। इस मैच में एस साजना नंबर नौ की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर दस की नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम इस्माइल नजर आएंगी जो कि तेज गेंदबाज हैं। शबनम इस्माइल के बाद नंबर दस की पोजीशन के ऊपर इस टीम के अंदर शामिल की गई हैं हुमैरा काजी। हुमैरा काजी जो कि दाएं हाथ के खिलाड़ी हैं, बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर लेती हैं। और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर साइका इशाक जो कि बाएं हाथ के गेंदबाज हैं और वो आपको नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। तो ये तो हमने Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन देख ली इस मैच नंबर सोलह में। लेकिन अब हम एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants की टीम क्या है। तो दोस्तों Gujarat Giants की टीम आपकी स्क्रीन पर ये रही। पिछले मैच की स्टार Laura Wolvaardt, क्या शानदार बल्लेबाजी पिछले मैच में के अंदर आपको Laura Wolvaardt ने करके दिखाई थी। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में इस मैच के अंदर जो नजर आएंगी वो है बाएं हाथ की Beth Mooney, जो कि बहुत जबरदस्त खिलाड़ी हैं Beth Mooney. और Beth Mooney के बाद नंबर तीन की पोजीशन पे दाएं हाथ की वेदा कृष्णमूर्ति नजर आएंगी खेलती हुई। बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं वेदा कृष्णमूर्ति। वेदा कृष्णमूर्ति के बाद नंबर चार की पोजीशन के ऊपर बाएं हाथ की फियोबी लिचफील्ड जो है वो आपको इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई। बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज है फियोबी लिचफील्ड भी। लिचफील्ड के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन पे आती हैं दाएं हाथ की स्पिन गेंदबाज और ये हैं दयालान हेमलता। तो दयालान हेमलता आपको इस मैच के अंदर नंबर पांच की पोजीशन पे खेलेंगी ऑलराउंडर बल्लेबाज। दयालान हेमलता के बाद अगली खिलाड़ी का जो नाम है ये है आपको नंबर छह की पोजीशन पे ऐश गार्डनर। तो ऐश गार्डनर नंबर छह की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई ऑलराउंडर। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर तरन्नुम पठान, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं और तरन्नुम पठान ऑलराउंडर हैं, ये नंबर सात की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन पे मध्यम गति की तेज गेंदबाज कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई। कैथरीन ब्राइस के बाद नंबर नौ की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की मेघना सिंह नजर आएंगी जो कि तेज गेंदबाज हैं। बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं मेघना सिंह। और मेघना सिंह के बाद अगर हम देखते हैं और मेघना सिंह के बाद आपको बताते चलें कि तनुजा कंवर जो कि बाएं हाथ के एक और स्पिन गेंदबाज हैं, बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं तनुजा कंवर। और नंबर ग्यारह की जो पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले में मौजूद हैं वो है मन्नत कश्यप। जी हाँ, मन्नत कश्यप नंबर ग्यारह की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई। अब एक नजर डाल लेते हैं आज की ग्राउंड की डायमेंशंस किस तरीके की नजर आ रही हैं। तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको आज के दिन में बिल्कुल साम साफ नजर आ रही है।
सामने की तरफ जो डायमेंशंस हैं वो स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड बासठ मीटर की है। लॉन्ग ऑन की तरफ आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज नजर आ रही हैं। लॉन्ग ऑफ की दिशा में 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो लेग साइड में स्क्वायर लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं 50 मीटर की। ऑफ साइड में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं अंठावन मीटर की। फाइन लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं लगभग 60 मीटर की। और आपको थर्ड मैन का जो एरिया में बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं आपको लगभग लगभग 60 और मीटर की, 50 मीटर की। तो ये तो आप लोगों ने ग्राउंड की डायमेंशंस देख ली हैं, लेकिन आइए अब एक नजर डाल लेते हैं आज की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो आज की जो पिच रिपोर्ट है वो कुछ इस तरीके से कहती है दोस्तों, Arun Jaitley Stadium के अंदर, Arun Jaitley Stadium की पिच हमने देखा है कि कल और परसों के मैच में थोड़ी सी स्लो खेली है ये विकेट। तो इस विकेट के ऊपर <clears throat> अगर आप टॉस को जीतते हैं, अगर आप टॉस को जीतते हैं तो पहले बैटिंग कीजिए, और अगर आप पहले बैटिंग करके 150 भी रन्स बना देते हैं इस विकेट के ऊपर तो एक बहुत बढ़िया टोटल साबित हो सकता है। हमने देखा है कल के मैच में और उसके पहले वाले मैच में भी, तो 150 का टोटल पहले बैटिंग करके, क्योंकि आज भी सिमिलर पिच के ऊपर इस्तेमाल खेला जा रहा है जो कल और परसों के पिच का इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ टॉस को जीत के आपको पहले बैटिंग करना होगा। बाकी अगर मैं आपको टॉस की बात कर लूं तो टॉस के लिए दोनों ही टीमों की जो कप्तान हैं वो तैयार हो रही हैं। भारत की कप्तान और मुंबई इंडियंस की कप्तान हरमनप्रीत कौर और Beth Mooney, जो कि आपको ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं लेकिन Gujarat Giants की कप्तानी कर रही हैं। देखते हैं गुजरात बड़ी मशक्कतों के साथ पिछला मुकाबला जो है वो जीतना, जीतने में कामयाब हुआ था, और अब देखते हैं Gujarat Giants क्या दोस्तों आने वाले अपने सारे मैचेस को जीत कर अपनी राह को बनाने में कामयाब रख पाएगा या नहीं, ये तो हमें समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल के लिए टॉस अब बस होने ही जा रहा है थोड़ी ही देर में। दोस्तों मुंबई इंडियंस बनाम Gujarat Giants के बीच वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये खेला जा रहा है मैच नंबर 16, और आज की जो दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 है वो कुछ इस तरीके से है। सलामी बल्लेबाजी में मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से जो इस मैच में ओपनिंग करेंगी वो है यास्तिका भाटिया, और यास्तिका भाटिया के साथ हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज जो हैं वो सलामी बल्लेबाजी करने वाली हैं। नंबर 3 की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट जो हैं वो बल्लेबाजी करेंगी। बहुत कमाल की खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर 4 की पोजीशन पे दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर कप्तान जो है वो उतरेंगी। नंबर 5 की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की एमेलिया कौर उतरेंगी, अब एमेलिया कर उतरेंगी, इनका नाम अब कर ही कौर ही रख देना चाहिए। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पे दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर, जो कि तेज गेंदबाज हैं, बहुत ही अच्छी बल्लेबाज भी हैं पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के बाद नंबर सात की पोजीशन पे अमनजोत कौर को मौका मिलेगा खेलने का, बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं अमनजोत कौर। नंबर सात की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई। नंबर आठ के ऊपर आपको एस साजना खेलेंगी, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं दोस्तों एस साजना। इस मैच में एस साजना नंबर नौ की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर दस की नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम इस्माइल नजर आएंगी, जो कि तेज गेंदबाज हैं। शबनम इस्माइल के बाद नंबर दस की पोजीशन के ऊपर इस टीम के अंदर शामिल की गई हैं हुमैरा काजी। हुमैरा काजी जो कि दाएं हाथ के खिलाड़ी हैं, बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर लेती हैं। और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर साइका इशाक जो कि बाएं हाथ के गेंदबाज हैं और वो आपको नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। तो ये तो हमने Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन देख ली इस मैच नंबर सोलह में, लेकिन अब हम एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants की टीम क्या है। तो दोस्तों Gujarat Giants की टीम आपकी स्क्रीन पर ये रही। पिछले मैच की स्टार Laura Wolvaardt, क्या शानदार बल्लेबाजी पिछले मैच में के अंदर आपको Laura Wolvaardt ने करके दिखाई थी। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में इस मैच के अंदर जो नजर आएंगी वो है बाएं हाथ की Beth Mooney, जो कि बहुत जबरदस्त खिलाड़ी हैं Beth Mooney. और Beth Mooney के बाद नंबर तीन की पोजीशन पे दाएं हाथ की वेदा कृष्णमूर्ति नजर आएंगी खेलती हुई, बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं वेदा कृष्णमूर्ति। वेदा कृष्णमूर्ति के बाद नंबर चार की पोजीशन के ऊपर बाएं हाथ की फियोबी लिचफील्ड जो है वो आपको इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई, बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज है फियोबी लिचफील्ड भी। लिचफील्ड के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन पे आती हैं दाएं हाथ की स्पिन गेंदबाज और ये हैं दयालान हेमलता। तो दयालान हेमलता आपको इस मैच के अंदर नंबर पांच की पोजीशन पे खेलेंगी ऑलराउंडर बल्लेबाज। दयालान हेमलता के बाद अगली खिलाड़ी का जो नाम है ये है आपको नंबर छह की पोजीशन पे ऐश गार्डनर। तो ऐश गार्डनर नंबर छह की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई ऑलराउंडर। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर तरन्नुम पठान, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं और तरन्नुम पठान ऑलराउंडर हैं, ये नंबर सात की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन पे मध्यम गति की तेज गेंदबाज कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई। कैथरीन ब्राइस के बाद नंबर नौ की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की मेघना सिंह नजर आएंगी, जो कि तेज गेंदबाज हैं, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं मेघना सिंह। और मेघना सिंह के बाद अगर हम देखते हैं और मेघना सिंह के बाद आपको बताते चलें कि तनुजा कंवर, जो कि बाएं हाथ के एक और स्पिन गेंदबाज हैं, बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं तनुजा कंवर। और नंबर 11 की जो पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले में मौजूद हैं वो है मन्नत कश्यप। जी हाँ, मन्नत कश्यप नंबर 11 की पोजीशन पे नजर आएंगे खेलती हुई। अब एक नजर डाल लेते हैं आज की ग्राउंड की डायमेंशंस किस तरीके की नजर आ रही हैं। तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको आज के दिन में बिल्कुल साम, साफ नजर आ रही है। सामने की तरफ जो डायमेंशंस हैं वो स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड बासठ मीटर की है। लॉन्ग ऑन की तरफ आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज नजर आ रही हैं। लॉन्ग ऑफ की दिशा में 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो लेग साइड में स्क्वायर लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं 50 मीटर की। ऑफ साइड में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं अंठावन मीटर की। फाइन लेग के एरिया में जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं लगभग 60 मीटर की। और आपको थर्ड मैन का जो एरिया में बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं वो हैं आपको लगभग लगभग 60 और मीटर की, 50 मीटर की। तो ये तो आप लोगों ने ग्राउंड की डायमेंशंस देख ली हैं, लेकिन आइए अब एक नजर डाल लेते हैं आज की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो आज की जो पिच रिपोर्ट है वो कुछ इस तरीके से कहती है दोस्तों, Arun Jaitley Stadium के अंदर, Arun Jaitley Stadium की पिच हमने देखा है कि कल और परसों के मैच में थोड़ी सी स्लो खेली है ये विकेट। तो इस विकेट के ऊपर <clears throat> अगर आप टॉस को जीतते हैं, अगर आप टॉस को जीतते हैं तो पहले बैटिंग कीजिए, और अगर आप पहले बैटिंग करके 150 भी रन्स बना देते हैं इस विकेट के ऊपर तो एक बहुत बढ़िया टोटल साबित हो सकता है। हमने देखा है कल के मैच में और उसके पहले वाले मैच में भी, तो 150 का टोटल पहले बैटिंग करके, क्योंकि आज भी सिमिलर पिच के ऊपर इस्तेमाल खेला जा रहा है जो कल और परसों के पिच का इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ टॉस को जीत के आपको पहले बैटिंग करना होगा। बाकी अगर मैं आपको टॉस की बात कर लूं तो टॉस के लिए दोनों ही टीमों की जो कप्तान हैं वो तैयार हो रही हैं। भारत की कप्तान और मुंबई इंडियंस की कप्तान हरमनप्रीत कौर और Beth Mooney, जो कि आपको ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं लेकिन Gujarat Giants की कप्तानी कर रही हैं। देखते हैं गुजरात बड़ी मशक्कतों के साथ पिछला मुकाबला जो है वो जीतना, जीतने में कामयाब हुआ था, और अब देखते हैं Gujarat Giants क्या दोस्तों आने वाले अपने सारे मैचेस को जीत कर अपनी राह को बनाने में कामयाब रख पाएगा या नहीं, ये तो हमें समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल के लिए टॉस अब बस होने ही जा रहा है थोड़ी ही देर में। दोस्तों मुंबई इंडियंस बनाम Gujarat Giants के बीच वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये खेला जा रहा है मैच नंबर 16, और आज की जो दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 है वो कुछ इस तरीके से है। सलामी बल्लेबाजी में मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से जो इस मैच में ओपनिंग करेंगी वो है यास्तिका भाटिया।
और यास्तिका भाटिया के साथ हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज जो हैं वो सलामी बल्लेबाजी करने वाली हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट जो हैं वो बल्लेबाजी करेंगी। बहुत कमाल की खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर कप्तान जो है वो उतरेंगी। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की एमेलिया कौर उतरेंगी। अब एमेलिया कर उतरेंगी, इनका नाम अब कर ही कौर ही रख देना चाहिए। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पे दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर जो कि तेज गेंदबाज हैं, बहुत ही अच्छी बल्लेबाज भी हैं पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के बाद नंबर सात की पोजीशन पे अमनजोत कौर को मौका मिलेगा खेलने का। बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं अमनजोत कौर। नंबर सात की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर आठ के ऊपर आपको एस साजना खेलेंगी। बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं दोस्तों एस साजना। इस मैच में एस साजना नंबर नौ की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर दस की नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम इस्माइल नजर आएंगी जो कि तेज गेंदबाज हैं। शबनम इस्माइल के बाद नंबर दस की पोजीशन के ऊपर इस टीम के अंदर शामिल की गई हैं हुमैरा काजी। हुमैरा काजी जो कि दाएं हाथ के खिलाड़ी हैं, बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर लेती हैं। और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर साइका इशाक जो कि बाएं हाथ के गेंदबाज हैं और वो आपको नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। तो ये तो हमने Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन देख ली इस मैच नंबर सोलह में। लेकिन अब हम एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants की टीम क्या है। तो दोस्तों Gujarat Giants की टीम आपकी स्क्रीन पर ये रही। पिछले मैच की स्टार Laura Wolvaardt, क्या शानदार बल्लेबाजी पिछले मैच में के अंदर आपको Laura Wolvaardt ने करके दिखाई थी। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में इस मैच के अंदर जो नजर आएंगी वो है बाएं हाथ की Beth Mooney जो कि बहुत जबरदस्त खिलाड़ी हैं Beth Mooney. और Beth Mooney के बाद नंबर तीन की पोजीशन पे दाएं हाथ की वेदा कृष्णमूर्ति नजर आएंगी खेलती हुई। बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं वेदा कृष्णमूर्ति। वेदा कृष्णमूर्ति के बाद नंबर चार की पोजीशन के ऊपर बाएं हाथ की फियोबी लिचफील्ड जो है वो आपको इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई। बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज है फियोबी लिचफील्ड भी। लिचफील्ड के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन पे आती हैं दाएं हाथ की स्पिन गेंदबाज और ये हैं दयालान हेमलता। तो दयालान हेमलता आपको इस मैच के अंदर नंबर पांच की पोजीशन पे खेलेंगी ऑलराउंडर बल्लेबाज। दयालान हेमलता के बाद अगली खिलाड़ी का जो नाम है ये है आपको नंबर छह की पोजीशन पे ऐश गार्डनर। तो ऐश गार्डनर नंबर छह की पोजीशन पे नजर आएंगी खेलती हुई ऑलराउंडर। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर तरन्नुम पठान बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं और तरन्नुम पठान ऑलराउंडर हैं, ये नंबर सात की पोजीशन पे खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन पे मध्यम गति की तेज गेंदबाज कैथरीन ब्राइस।
टीमों के बीच।
और आप लोगों को बता दें कि Gujarat Giants और Mumbai Indians की जो टीमें हैं वो इस समय टॉस के लिए तैयार हैं। देखते हैं इस मैच के अंदर टॉस आखिरकार कौन जीतता है। बहुत दिन हो चुके हैं दोस्तों, यहाँ Gujarat Giants की टीम ने केवल एक मैच इस सीजन के अंदर जीता है। ये दूसरा मुकाबला, क्या आपको ये टीम जीतने में कामयाब हो पाएगी? Arun Jaitley Stadium दिल्ली के अंदर आपको ये मुकाबला खेला जा रहा है। आज टॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले पिछले दोनों मैचेस के अंदर या दिल्ली में जितने भी मैचेस खेले जा रहे हैं, आपको जो टीम पहले बैटिंग कर रही है वो टीम आपको पहले बैटिंग करने वाली टीम मैचेस को ज़्यादातर जीत रही है। तो यहाँ बहुत अच्छी संभावनाएं हैं कि टॉस को जीत के पहले बैटिंग करे और बैटिंग करते हुए दोस्तों आपको इस विकेट के ऊपर मुकाबला भी जीत सकती है आपको जो भी टीम टॉस जीत के पहले बैटिंग करेगी। बाकी देखते हैं क्योंकि दोनों ही कप्तान Beth Mooney ऑस्ट्रेलिया की हैं और भारत की हरमनप्रीत कौर Mumbai Indians, जिन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन आपको इस वुमेन्स प्रीमियर लीग में किया है। अगर मैं आप लोगों को एक बार पॉइंट्स टेबल के हाल दिखाऊं तो पॉइंट्स टेबल में जो टॉप पर मौजूद है वो Mumbai Indians की टीम नंबर दो की पोजीशन पे है। नंबर एक पे जो Delhi Capitals की टीम है वो है। दिल्ली ने छः मैचेस में चार जीते हैं, दो मैचेस हारे हैं और आठ अंकों के साथ दिल्ली नंबर एक पे है। कल दिल्ली ने बहुत ज़बरदस्त जीत ऑलमोस्ट दर्ज कर ही ली थी, लेकिन कल मैच के अंदर यूपी वॉरियर्स ने अंत में जो है वो Delhi Capitals को हरा दिया एक रन से। एक समय पे लग रहा था कि Delhi Capitals बहुत आसानी के साथ जीत जाएगी, लेकिन अंत में दो रन नहीं बना पाई चार गेंदों के ऊपर Delhi Capitals की टीम। खैर पॉइंट्स टेबल में Gujarat Giants अभी तक आपको पांच मैचेस में केवल एक जीती है, चार मैचेस हार चुकी है और दो अंकों के साथ आपको ये टीम बिल्कुल नंबर छः की पोजीशन के ऊपर मौजूद, पाँच की पोजीशन पे मौजूद है। बाकी दोस्तों टॉस दोनों ही कप्तान जो है वो तैयार हैं इस समय। देखते हैं कौन सी टीम जो है वो इस मैच के अंदर जीतने में कामयाब हो पाती है टॉस को। लगभग एक मिनट का समय और रह गया है बाकी आपको यहाँ टॉस होने में, और देखते हैं आपको इस मैच के अंदर टॉस के ऊपर बाजी कौन मारता है। जो भी टीम कप्तान जो है वो टॉस को जीतेंगी वो पहले बैटिंग ही करना पसंद करेंगी। इस विकेट के ऊपर Mumbai Indians हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट कर ले, लेकिन आपको Delhi Capitals के आ, Gujarat Giants की टीम कोई एक्सपेरिमेंट करने के मूड में नहीं होगी इस समय। फिलहाल टॉस ऑलमोस्ट हो चुका है समय टॉस का।
एक मिनट और तीस सेकेंड्स का समय दोस्तों और रह गया आपको यहाँ पर टॉस होने में। जहाँ पर देखते हैं आपको आज पिच रिपोर्ट के बाद डब्ल्यू वी रमन ने बताया है कि it will be the longest hit downtown. सामने की तरफ जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस वो बहुत बड़ी बाउंड्रीज हैं आज। बाकी के मुकाबलों के दिन the bowlers would like to bowl the fuller length and the wicket to wicket batters. So गेंदबाजों को जो है वो विकेटों के ऊपर गेंदबाजी करने का कोशिश करना होगा इस विकेट के ऊपर। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो कहा गया है कि अगर गुड लेंथ पे गेंदबाजी होती है तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल सकती है तेज़ गेंदबाजों को। तो we are gonna bat first. Gujarat Giants की टीम की कप्तान ने टॉस के ऊपर आज बाजी मारी है और Gujarat Giants की टीम ने पहले बैटिंग करने का निर्णय लिया है इस सोलहवें मुकाबले के अंदर। तो Gujarat Giants जो है वो पहले बैटिंग करेगी इस मुकाबले के अंदर। आइए एक नज़र डाल लेते हैं आज की दोनों टीमों के ऊपर प्लेइंग इलेवन पर। और यही आपको ट्रेंड चलता हुआ आया है। बैंगलोर में हमने देखा था कि सारी टीमें पहले टॉस को जीत कर बैटिंग नहीं गेंदबाजी कर रही थी, लेकिन यहाँ पे आपको सारी टीमें टॉस को जीत कर पहले बैटिंग कर रही हैं। तो पिचों के हिसाब से ही आपको ट्रेंड जो है वो चलते रहता है। अगर आज की प्लेइंग इलेवन के ऊपर हम नजर डालते हैं दोनों ही टीमों पे कौन कौन से खिलाड़ी खेल रही हैं। गुजरात ने दोस्तों टॉस को जीता है और गुजरात की टीम आपको इस मैच के अंदर पहले बैटिंग कर रही है इस मुकाबले में। यूपी वॉरियर्स कल एक मैच जीत के इस कंपटीशन के अंदर पॉइंट्स टेबल में नंबर चार पे अभी भी बनी हुई है। एक मैच यूपी वॉरियर्स का रह गया है, बाकी सारी टीमें जो हैं आपको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अपनी बहुत कम मैचेस खेली है, लेकिन यूपी वॉरियर्स एक ऐसी टीम है जिन्होंने सबसे ज़्यादा मैचेस खेले और एक मैच आपको यूपी का रह गया। गुजरात के अभी भी दो मैचेस इस मैच को छोड़ के रह जाएंगे, दिल्ली के दो मैचेस और रह जाएंगे, मुंबई के भी दो मैचेस रह जाएंगे, बैंगलोर का दो मुकाबला, मुंबई वाला मैच खेलने के बाद एक और मैच मुंबई का रह जाएगा बाकी। और आइए प्लेइंग इलेवन के ऊपर आज के इस मैच के अंदर नजर डालते हैं दोनों ही टीमों में। तो शुरुआत हम मुंबई इंडियंस की टीम से करते हैं। मुंबई में कौन कौन आज के इस मैच के अंदर जो वो खेलता हुआ नजर आ रहा है। तो Beth Mooney ने कहा, जो कि गुजरात की कप्तान है, गुजरात की कप्तान ने आज के दिन क्या कहा है जरा सुनते हैं। We are back and we will bat first. It's a bit tricky to chase here in Delhi. दोबारा से बैटिंग करना पसंद करेंगी। आइए प्लेइंग इलेवन के ऊपर दोस्तों नजर डाल लेते हैं। दोनों ही टीमों की जो प्लेइंग इलेवन है वो ऑलमोस्ट अब आ ही चुकी है। तो शुरुआत हम आपको मुंबई इंडियंस की टीम के साथ करेंगे। गुजरात पहले बैटिंग कर रही है इस सोलहवें मुकाबले में। वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 और वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 के सोलहवें मुकाबले से अपडेट ये है कि Gujarat Giants की टीम टॉस को जीती है Beth Mooney ने, और Beth Mooney ने पहले बैटिंग करने का फैसला आपको इस विकेट के ऊपर किया है। यानी कि गुजरात पहले बैटिंग कर रहा है और मुंबई आपको इस मैच के अंदर जो है वो पहले फील्डिंग करता हुआ नजर आएगा। तो आज की प्लेइंग इलेवन जो नजर आ रही है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगी आपको इस मुकाबले में। मुंबई इंडियंस की टीम में तो मुंबई में यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज जो है वो सलामी बल्लेबाजी के अंदर नजर आएंगी करती हुई। दोनों के दोनों बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं और ये दोनों अगर चल जाती हैं तो फिर बहुत सारे रन्स बन सकते हैं मुंबई के लिए। नंबर तीन पे नैट स्कीवर ब्रंट नजर आएंगे खेलती हुई, दाएं हाथ की बल्लेबाज, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। और नैट स्कीवर ब्रंट जो है one of the best allrounders में से एक है मुंबई इंडियंस की टीम के अंदर। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद अगली बल्लेबाज नंबर चार की पोजीशन के ऊपर आती हैं दाएं हाथ की कप्तान हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर भी बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज साबित हो सकती हैं आज के दिन इस टीम में। हरमनप्रीत कौर के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर जो खिलाड़ी नजर आएंगी खेलती हुई, दाएं हाथ की एमेलिया कर, इस टीम के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर्स में से एक मुंबई इंडियंस की टीम में। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज जो कि पूजा वस्त्राकर हैं। पूजा वस्त्राकर आपको इस मैच के अंदर नंबर छह की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर आपको दाएं हाथ की एक और तेज गेंदबाज या हम कह सकते हैं ऑलराउंडर अमनजोत कौर जो हैं वो आपको नंबर सात के ऊपर खेलती हुई नजर आएंगी। नंबर आठ के ऊपर पहले मैच में अंतिम गेंद पर चौका लगाने वाली साजना जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे आज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से करेंगी बैटिंग। नंबर नौ पे मुंबई की एक और खतरनाक तेज गेंदबाज शबनम इस्माइल, देखिए बहुत अच्छी तेज गेंदबाजी करती है और नई गेंद के साथ बहुत अच्छा शुरुआत भी आपको ये देती है शबनम इस्माइल। नंबर दस पे एक और ऑलराउंडर जो कि हुमैरा काजी हैं और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर जो इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ की साइका इशाक। तो साइका इशाक ने अभी तक आपको शुरुआती मैचेस में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया है और पिछले कुछ मैचेस में और भी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया। तो मुंबई की कप्तान ने कोई बदलाव नहीं किया है। लेकिन गुजरात में दो चेंजेस किए गए हैं और गुजरात की कप्तान ने ये पहले ही कंफर्म कर दिया था कि स्नेह राणा जो कि ऑलराउंडर हैं इस टीम की, वो उनका कमबैक हो रहा है। तो आइए एक बार Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन पे हम नजर डालते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से खिलाड़ी जो हैं वो गुजरात की टीम से बाहर जा रही हैं। तो गुजरात की टीम में सलामी बल्लेबाजी के अंदर Beth Mooney नजर आएंगी और उनके साथ Laura Wolvaardt जो हैं पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग की थी इन्होंने, तो ये आप लोगों को सलामी बल्लेबाजी के अंदर जो है वो नजर आएंगी खेलती हुई। तो ये आपको ओपनिंग के रूप में इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। आ, ये दोनों के बाद नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर जो नजर आएंगी खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ के फियोबी लिचफील्ड। फियोबी लिचफील्ड ने भी बल्लेबाजी के साथ बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और देखते हैं आज के इस मैच में दोस्तों कैसा प्रदर्शन फियोबी लिचफील्ड का रहता है। फियोबी लिचफील्ड की अगर हम बात करते हैं तो इस टीम की सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक हैं। शुरुआती मैचेस के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं पाई थी, लेकिन इस मैच में मौका रहेगा इनके पास अपनी बल्लेबाजी के साथ कमाल दिखाने का।
इसके अलावा आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की दयालान हेमलता जो हैं वो आपको इस मुकाबले में नजर आएंगी खेलती हुई। दयालान हेमलता ने पिछले मैच में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया था और दयालान हेमलता आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगी खेलती हुई। तो दयालान हेमलता के बाद नंबर पाँच की पोजीशन के ऊपर एशली गार्डनर, जो कि स्पिन गेंदबाज है एश गार्डनर, और बहुत अच्छी खिलाड़ी आपको एश गार्डनर जो कि नजर आएंगे खेलती हुई नंबर छः की पोजीशन पे। एश गार्डनर के बाद आपको नंबर सात की नंबर छः की पोजीशन के ऊपर स्नेह राणा का कमबैक हो रहा है और स्नेह राणा जो कि चोट की वजह से बीच में बाहर हो गई थी, उनका आखिरकार आपको इस मैच में वापस से कमबैक होता हुआ और देखेंगे दोस्तों कैसा प्रदर्शन उनकी, उनकी तरफ से इस मैच में रहने जा रहा है। इसके अलावा हम देखेंगे तो कैथरीन ब्राइस जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं खेलती हुई, और कैथरीन ब्राइस भी बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं ये। इस मैच में कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई नंबर आठ की पोजीशन पे। नंबर नौ के ऊपर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज मेघना सिंह तेज गेंदबाजी करती हैं, आपको नई गेंद का बहुत अच्छा इस्तेमाल करती हैं मेघना। मेघना सिंह के बाद आपको इस मैच के अंदर जो खिलाड़ी नजर आएंगे खेलती हुई वो है आप लोगों को मन्नत कश्यप को आज टीम से रखा गया है बाहर और उनकी जगह के ऊपर टीम के अंदर जो है वह शामिल किया गया है शबनम शकील को। तो मन्नत कश्यप की जगह पे आपको मन, शबनम शकील को जो वह शामिल कर दिया गया है। तो ये आप लोगों को इस मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन नज़र आ रही है यहाँ पर Gujarat Giants की टीम की तरफ से। बाकी अगर हम देख लेते हैं आपको आज की ग्राउंड की डायमेंशंस, तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको कुछ इस तरीके से दो चेंजेस आज आपको गुजरात की टीम ने किए हैं। ग्राउंड की डायमेंशंस की बात अगर हम करते हैं तो सामने की तरफ जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड वो होने वाला है 72 मीटर लगभग लगभग आपको बाउंड्रीज की डायमेंशंस 72 मीटर बाउंड्रीज की बिल्कुल अंपायर के सामने की तरफ बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं। इसके अलावा अगर हम आपको आगे चलते हैं, लॉन्ग ऑन का एरिया लगभग आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। लॉन्ग ऑफ की तरफ अगर हम देखते हैं तो आपको लगभग 60 मीटर की डायमेंशंस नजर आ रही हैं। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो आपको डायमेंशंस जो नजर आ रही हैं लेग साइड में वो लगभग लगभग आपको 50 मीटर नजर आ रहा है और थर्ड मैन की दिशा में भी आपको उतनी ही बड़ी बाउंड्रीज जो है वो इस मैच के अंदर नजर आ रहा है। तो ये है आप लोगों को मैच नंबर 16 के अंदर आज के ग्राउंड की डायमेंशंस। लेकिन पिच रिपोर्ट के ऊपर क्या बताया गया है आइए जरा सुनते हैं। तो आज की पिच रिपोर्ट जो कि बताई गई है आपको कि ये विकेट जो है जिस तरीके से बाकी के मैचेस में खेलता हुआ, यानी कि पिछले मैच में ये थोड़ी सी अलग विकेट है, ये दूसरी विकेट का इस्तेमाल किया जा रहा है आज के दिन।
और इस विकेट के ऊपर हम देखेंगे तो जो टीम पहले बैटिंग कर रही है, अगर उसने डेढ़ सौ से ऊपर का स्कोर बना लिया तो मैच जीतने की जो संभावनाएं हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो टॉस को जीतकर गुजरात ने यही फैसला किया है और गुजरात का यह फैसला बहुत सही साबित भी हो सकता है। देखते हैं दोस्तों, आपको गुजरात की टीम की तरफ से इस मैच में अगर डेढ़ सौ बना लेती है तो जीतने की भी संभावनाएं आपको इस पिच पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। बाकी आपको टॉस के ऊपर Gujarat Giants की टीम की पहले बैटिंग चल रही है इस मुकाबले में। मैच नंबर 16 में मस्ट विन गेम है आपको गुजरात के लिए। अगर गुजरात हारता है इस मुकाबले को तो गुजरात इस कंपटीशन से भी बाहर हो सकता है। तो इसलिए गुजरात को आज का ये मैच जीतना पड़ेगा अगर आपको कंपटीशन में बने रहना है तो, और इस टूर्नामेंट के अंदर आपको बने रहना है तो। नहीं बने रहना तो अलग बात है, आपको टीम हार सकती है, लेकिन आज के दिन टॉस को जीतकर बैटिंग करने का यह फैसला बिल्कुल सही फैसला भी साबित हो सकता है। बाकी चलते हैं दोस्तों, क्योंकि टॉस हो चुका है, मैच की शुरुआत अब से बस थोड़ी ही देर में होगी और दोनों ही सलामी बल्लेबाज Gujarat Giants की तरफ से Beth Mooney और उनके साथ Wolvaardt जो है वो सलामी बल्लेबाजी करने उतरेंगे इस मैच में। और आज देखते हैं आपको ये दोनों ही खिलाड़ी जो है वो किस तरीके का प्रदर्शन इस मैच में करके दिखाती हैं अपनी टीम के लिए। गुजरात के कप्तान ने कहा भी कि हम इस विकेट के ऊपर जो है पिछले मैच में मैच जीते हैं, तो हो सकता है कि हम बाद में बैटिंग ना करें इस विकेट के ऊपर, क्योंकि बहुत ट्रिकी हो सकता है बाद में। और वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 के सोलहवें मुकाबले से अपडेट ये है कि Gujarat Giants की टीम टॉस को जीती है Beth Mooney ने, और Beth Mooney ने पहले बैटिंग करने का फैसला आपको इस विकेट के ऊपर किया है। यानी कि गुजरात पहले बैटिंग कर रहा है और मुंबई आपको इस मैच के अंदर जो है वो पहले फील्डिंग करता हुआ नजर आएगा। तो आज की प्लेइंग इलेवन जो नजर आ रही है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगी आपको इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस की टीम में। तो मुंबई में यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज जो है वो सलामी बल्लेबाजी के अंदर नजर आएंगी करती हुई। दोनों के दोनों बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं और ये दोनों अगर चल जाती हैं तो फिर बहुत सारे रन्स बन सकते हैं मुंबई के लिए। नंबर तीन पे नैट स्कीवर ब्रंट नजर आएंगे खेलती हुई, दाएं हाथ की बल्लेबाज, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। और नैट स्कीवर ब्रंट जो है one of the best allrounders में से एक है मुंबई इंडियंस की टीम के अंदर। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद अगली बल्लेबाज नंबर चार की पोजीशन के ऊपर आती हैं दाएं हाथ की कप्तान हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर भी बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज साबित हो सकती हैं आज के दिन इस टीम में। हरमनप्रीत कौर के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर जो खिलाड़ी नजर आएंगी खेलती हुई, दाएं हाथ की एमेलिया कर, इस टीम के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर्स में से एक मुंबई इंडियंस की टीम में। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज जो कि पूजा वस्त्राकर हैं। पूजा वस्त्राकर आपको इस मैच के अंदर नंबर छह की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर आपको दाएं हाथ की एक और तेज गेंदबाज या हम कह सकते हैं ऑलराउंडर अमनजोत कौर जो हैं वो आपको नंबर सात के ऊपर खेलती हुई नजर आएंगी। नंबर आठ के ऊपर पहले मैच में अंतिम गेंद पर चौका लगाने वाली साजना जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे आज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से करेंगी बैटिंग।
नंबर नौ पे मुंबई की एक और खतरनाक तेज गेंदबाज शबनम इस्माइल, देखिए बहुत अच्छी तेज गेंदबाजी करती है और नई गेंद के साथ बहुत अच्छा शुरुआत भी आपको ये देती हैं शबनम इस्माइल। नंबर दस पे एक और ऑलराउंडर जो कि हुमैरा काजी हैं और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर जो इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ की साइका इशाक। तो साइका इशाक ने अभी तक आपको शुरुआती मैचेस में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया है और पिछले कुछ मैचेस में और भी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया। तो मुंबई की कप्तान ने कोई बदलाव नहीं किया है, लेकिन गुजरात में दो चेंजेस किए गए हैं और गुजरात की कप्तान ने ये पहले ही कंफर्म कर दिया था कि स्नेह राणा जो कि ऑलराउंडर हैं इस टीम की, वो उनका कमबैक हो रहा है। तो आइए एक बार Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन पे हम नजर डालते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से खिलाड़ी जो हैं वो गुजरात की टीम से बाहर जा रही हैं। तो गुजरात की टीम में सलामी बल्लेबाजी के अंदर Beth Mooney नजर आएंगी और उनके साथ Wolvaardt जो हैं पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग की थी इन्होंने, तो ये आप लोगों को सलामी बल्लेबाजी के अंदर जो है वो नजर आएंगी खेलती हुई। तो ये आपको ओपनिंग के रूप में इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। आ, ये दोनों के बाद नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर जो नजर आएंगी खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ के फियोबी लिचफील्ड। फियोबी लिचफील्ड ने भी बल्लेबाजी के साथ बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और देखते हैं आज के इस मैच में दोस्तों कैसा प्रदर्शन फियोबी लिचफील्ड का रहता है। फियोबी लिचफील्ड की अगर हम बात करते हैं तो इस टीम की सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक हैं। शुरुआती मैचेस के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं पाई थी, लेकिन इस मैच में मौका रहेगा इनके पास अपनी बल्लेबाजी के साथ कमाल दिखाने का। इसके अलावा आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की दयालान हेमलता जो हैं वो आपको इस मुकाबले में नजर आएंगी खेलती हुई। दयालान हेमलता ने पिछले मैच में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया था और दयालान हेमलता आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगी खेलती हुई। तो दयालान हेमलता के बाद नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर एशली गार्डनर, जो कि स्पिन गेंदबाज है एश गार्डनर, और बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं आपको एश गार्डनर जो कि नजर आएंगे खेलती हुई नंबर छह की पोजीशन पे। एश गार्डनर के बाद आपको नंबर सात की नंबर छह की पोजीशन के ऊपर स्नेह राणा का कमबैक हो रहा है और स्नेह राणा जो कि चोट की वजह से बीच में बाहर हो गई थी, उनका आखिरकार आपको इस मैच में वापस से कमबैक होता हुआ और देखेंगे दोस्तों कैसा प्रदर्शन उनकी उनकी तरफ से इस मैच में रहने जा रहा है। इसके अलावा हम देखेंगे तो कैथरीन ब्राइस जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं खेलती हुई, और कैथरीन ब्राइस भी बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं ये। इस मैच में कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई नंबर आठ की पोजीशन पे। नंबर नौ के ऊपर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज मेघना सिंह तेज गेंदबाजी करती हैं, आपको नई गेंद का बहुत अच्छा इस्तेमाल करती हैं मेघना। मेघना सिंह के बाद आपको इस मैच के अंदर जो खिलाड़ी नजर आएंगे खेलती हुई वो है आप लोगों को मन्नत कश्यप को आज टीम से रखा गया है बाहर और उनकी जगह के ऊपर टीम के अंदर जो है वह शामिल किया गया है शबनम शकील को। तो मन्नत कश्यप की जगह पे आपको मन, शबनम शकील को जो वह शामिल कर दिया गया है। तो ये आप लोगों को इस मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन नज़र आ रही है यहाँ पर Gujarat Giants की टीम की तरफ से। बाकी अगर हम देख लेते हैं आपको आज की ग्राउंड की डायमेंशंस, तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको कुछ इस तरीके से दो चेंजेस आज आपको गुजरात की टीम ने किए हैं। ग्राउंड की डायमेंशंस की बात अगर हम करते हैं तो सामने की तरफ जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड वो होने वाला है 72 मीटर लगभग लगभग आपको बाउंड्रीज की डायमेंशंस 72 मीटर बाउंड्रीज की बिल्कुल अंपायर के सामने की तरफ बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं। इसके अलावा अगर हम आपको आगे चलते हैं, लॉन्ग ऑन का एरिया लगभग आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। लॉन्ग ऑफ की तरफ अगर हम देखते हैं तो आपको लगभग 60 मीटर की डायमेंशंस नजर आ रही हैं। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो आपको डायमेंशंस जो नजर आ रही हैं लेग साइड में वो लगभग लगभग आपको 50 मीटर नजर आ रहा है और थर्ड मैन की दिशा में भी आपको उतनी ही बड़ी बाउंड्रीज जो है वो इस मैच के अंदर नजर आ रहा है। तो ये है आप लोगों को मैच नंबर 16 के अंदर आज के ग्राउंड की डायमेंशंस। लेकिन पिच रिपोर्ट के ऊपर क्या बताया गया है, आइए जरा सुनते हैं। तो आज की पिच रिपोर्ट जो कि बताई गई है आपको कि ये विकेट जो है जिस तरीके से बाकी के मैचेस में खेलता हुआ, यानी कि पिछले मैच में ये थोड़ी सी अलग विकेट है, ये दूसरी विकेट का इस्तेमाल किया जा रहा है आज के दिन। और इस विकेट के ऊपर हम देखेंगे तो जो टीम पहले बैटिंग कर रही है अगर उसने डेढ़ सौ से ऊपर का स्कोर बना लिया तो मैच जीतने की जो संभावनाएं हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो टॉस को जीतकर गुजरात ने यही फैसला किया है और गुजरात का यह फैसला बहुत सही साबित भी हो सकता है। देखते हैं दोस्तों आपको गुजरात की टीम की तरफ से इस मैच में अगर डेढ़ सौ बना लेती है तो जीतने की भी संभावनाएं आपको इस पिच पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। बाकी आपको टॉस के ऊपर Gujarat Giants की टीम की पहले बैटिंग चल रही है इस मुकाबले में। मैच नंबर 16 में मस्ट विन गेम है आपको गुजरात के लिए। अगर गुजरात हारता है इस मुकाबले को तो गुजरात इस कंपटीशन से भी बाहर हो सकता है। तो इसलिए गुजरात को आज का ये मैच जीतना पड़ेगा अगर आपको कंपटीशन में बने रहना है तो, और इस टूर्नामेंट के अंदर आपको बने रहना है तो। नहीं बने रहना तो अलग बात है, आपको टीम हार सकती है। लेकिन आज के दिन टॉस को जीतकर बैटिंग करने का यह फैसला बिल्कुल सही फैसला भी साबित हो सकता है। बाकी चलते हैं दोस्तों, क्योंकि टॉस हो चुका है, मैच की शुरुआत अब से बस थोड़ी ही देर में होगी और दोनों ही सलामी बल्लेबाज Gujarat Giants की तरफ से Beth Mooney और उनके साथ Wolvaardt जो है वो सलामी बल्लेबाजी करने उतरेंगे इस मैच में। और आज देखते हैं आपको ये दोनों ही खिलाड़ी जो है वो किस तरीके का प्रदर्शन इस मैच और वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 के सोलहवें मुकाबले से अपडेट ये है कि Gujarat Giants की टीम टॉस को जीती है Beth Mooney ने, और Beth Mooney ने पहले बैटिंग करने का फैसला आपको इस विकेट के ऊपर किया है।
यानी कि गुजरात पहले बैटिंग कर रहा है और मुंबई आपको इस मैच के अंदर जो है वो पहले फील्डिंग करता हुआ नजर आएगा। तो आज की प्लेइंग इलेवन जो नजर आ रही है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगी आपको इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस की टीम में। तो मुंबई में यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज जो है वो सलामी बल्लेबाजी के अंदर नजर आएंगी करती हुई। दोनों के दोनों बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं और ये दोनों अगर चल जाती हैं तो फिर बहुत सारे रन्स बन सकते हैं मुंबई के लिए। नंबर तीन पे नैट स्कीवर ब्रंट नजर आएंगे खेलती हुई, दाएं हाथ की बल्लेबाज, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। और नैट स्कीवर ब्रंट जो है one of the best allrounders में से एक है मुंबई इंडियंस की टीम के अंदर। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद अगली बल्लेबाज नंबर चार की पोजीशन के ऊपर आती हैं दाएं हाथ की कप्तान हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर भी बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज साबित हो सकती हैं आज के दिन इस टीम में। हरमनप्रीत कौर के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर जो खिलाड़ी नजर आएंगी खेलती हुई, दाएं हाथ की एमेलिया कर, इस टीम के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर्स में से एक मुंबई इंडियंस की टीम में। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज जो कि पूजा वस्त्राकर हैं। पूजा वस्त्राकर आपको इस मैच के अंदर नंबर छह की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर आपको दाएं हाथ की एक और तेज गेंदबाज या हम कह सकते हैं ऑलराउंडर अमनजोत कौर जो हैं वो आपको नंबर सात के ऊपर खेलती हुई नजर आएंगी। नंबर आठ के ऊपर पहले मैच में अंतिम गेंद पर चौका लगाने वाली साजना जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे आज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से करेंगी बैटिंग। नंबर नौ पे मुंबई की एक और खतरनाक तेज गेंदबाज शबनम इस्माइल, देखिए बहुत अच्छी तेज गेंदबाजी करती है और नई गेंद के साथ बहुत अच्छा शुरुआत भी आपको ये देती हैं शबनम इस्माइल। नंबर दस पे एक और ऑलराउंडर जो कि हुमैरा काजी हैं और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर जो इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ की साइका इशाक। तो साइका इशाक ने अभी तक आपको शुरुआती मैचेस में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया है और पिछले कुछ मैचेस में और भी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया। तो मुंबई की कप्तान ने कोई बदलाव नहीं किया है। लेकिन गुजरात में दो चेंजेस किए गए हैं और गुजरात की कप्तान ने ये पहले ही कंफर्म कर दिया था कि स्नेह राणा जो कि ऑलराउंडर हैं इस टीम की, वो उनका कमबैक हो रहा है। तो आइए एक बार Gujarat Giants की टीम की प्लेइंग इलेवन पे हम नजर डालते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से खिलाड़ी जो हैं वो गुजरात की टीम से बाहर जा रही हैं। तो गुजरात की टीम में सलामी बल्लेबाजी के अंदर Beth Mooney नजर आएंगी और उनके साथ Wolvaardt जो हैं पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग की थी इन्होंने, तो ये आप लोगों को सलामी बल्लेबाजी के अंदर जो है वो नजर आएंगी खेलती हुई। तो ये आपको ओपनिंग के रूप में इस मैच के अंदर नजर आने वाली हैं। आ, ये दोनों के बाद नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर जो नजर आएंगी खेलती हुई वो है आपको बाएं हाथ के फियोबी लिचफील्ड।
फोबी लिचफील्ड ने भी बल्लेबाजी के साथ बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और देखते हैं आज के इस मैच में दोस्तों कैसा प्रदर्शन फ्यूबी लिचफील्ड का रहता है। फ्यूबी लिचफील्ड की अगर हम बात करते हैं तो इस टीम की सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक हैं। शुरुआती मैचेस के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं पाई थी, लेकिन इस मैच में मौका रहेगा इनके पास अपनी बल्लेबाजी के साथ कमाल दिखाने का। इसके अलावा आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की दयालान हेमलता जो हैं वो आपको इस मुकाबले में नजर आएंगी खेलती हुई। दयालान हेमलता ने पिछले मैच में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया था और दयालान हेमलता आपको नंबर चार की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगी खेलती हुई। तो दयालान हेमलता के बाद नंबर पाँच की पोजीशन के ऊपर एशली गार्डनर, जो कि स्पिन गेंदबाज है ऐश गार्डनर, और बहुत अच्छी खिलाड़ी आपको ऐश गार्डनर जो कि नजर आएंगे खेलती हुई नंबर छः की पोजीशन पे। ऐश गार्डनर के बाद आपको नंबर सात की नंबर छः की पोजीशन के ऊपर स्नेह राणा का कमबैक हो रहा है और स्नेह राणा जो कि चोट की वजह से बीच में बाहर हो गई थी, उनका आखिरकार आपको इस मैच में वापस से कमबैक होता हुआ और देखेंगे दोस्तों कैसा प्रदर्शन उनकी उनकी तरफ से इस मैच में रहने जा रहा है। इसके अलावा हम देखेंगे तो कैथरीन ब्राइस जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आने वाली है खेलती हुई, और कैथरीन ब्राइस भी बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी है ये। इस मैच में कैथरीन ब्राइस नजर आएंगे खेलती हुई नंबर आठ की पोजीशन पे। नंबर नौ के ऊपर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज मेघना सिंह तेज गेंदबाजी करती हैं, आपको नई गेंद का बहुत अच्छा इस्तेमाल करती हैं मेघना। मेघना सिंह के बाद आपको इस मैच के अंदर जो खिलाड़ी नजर आएंगे खेलती हुई वो है आप लोगों को मन्नत कश्यप को आज टीम से रखा गया है बाहर और उनकी जगह के ऊपर टीम के अंदर जो है वह शामिल किया गया है शबनम शकील को। तो मन्नत कश्यप की जगह पे आपको मन, शबनम शकील को जो वह शामिल कर दिया गया है। तो ये आप लोगों को इस मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन नजर आ रही है यहाँ पर Gujarat Giants की टीम की तरफ से। बाकी अगर हम देख लेते हैं आपको आज की ग्राउंड की डायमेंशंस, तो ग्राउंड की डायमेंशंस आपको कुछ इस तरीके से दो चेंजेस आज आपको गुजरात की टीम ने किए हैं। ग्राउंड की डायमेंशंस की बात अगर हम करते हैं तो सामने की तरफ जो बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड वो होने वाला है 72 मीटर लगभग लगभग आपको बाउंड्रीज की डायमेंशंस 72 मीटर बाउंड्रीज की बिल्कुल अंपायर के सामने की तरफ बाउंड्रीज की डायमेंशंस हैं। इसके अलावा अगर हम आपको आगे चलते हैं, लॉन्ग ऑन का एरिया लगभग आपको 60 मीटर की बाउंड्रीज हैं इस मैच में। लॉन्ग ऑफ की तरफ अगर हम देखते हैं तो आपको लगभग 60 मीटर की डायमेंशंस नजर आ रही हैं। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो आपको डायमेंशंस जो नजर आ रही हैं लेग साइड में वो लगभग लगभग आपको 50 मीटर नजर आ रहा है और थर्ड मैन की दिशा में भी आपको उतनी ही बड़ी बाउंड्रीज जो है वो इस मैच के अंदर नजर आ रहा है। तो ये है आप लोगों को मैच नंबर 16 के अंदर आज के ग्राउंड की डायमेंशंस। लेकिन पिच रिपोर्ट के ऊपर क्या बताया गया है आइए जरा सुनते हैं। तो आज की पिच रिपोर्ट जो कि बताई गई है आपको कि ये विकेट जो है जिस तरीके से बाकी के मैचेस में खेलता हुआ, यानी कि पिछले मैच में, ये थोड़ी सी अलग विकेट है। ये दूसरी विकेट का इस्तेमाल किया जा रहा है आज के दिन। और इस विकेट के ऊपर हम देखेंगे तो जो टीम पहले बैटिंग कर रही है, अगर उसने डेढ़ सौ से ऊपर का स्कोर बना लिया तो मैच जीतने की जो संभावनाएँ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो टॉस को जीतकर गुजरात ने यही फैसला किया है और गुजरात का यह फैसला बहुत सही साबित भी हो सकता है। देखते हैं दोस्तों, आपको गुजरात की टीम की तरफ से इस मैच में अगर डेढ़ सौ बना लेती है तो जीतने की भी संभावनाएं आपको इस पिच पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। बाकी आपको टॉस के ऊपर Gujarat Giants की टीम की पहले बैटिंग चल रही है इस मुकाबले में। मैच नंबर 16 में मस्ट विन गेम है आपको गुजरात के लिए। अगर गुजरात हारता है इस मुकाबले को तो गुजरात इस कंपटीशन से भी बाहर हो सकता है। तो इसलिए गुजरात को आज का ये मैच जीतना पड़ेगा अगर आपको कंपटीशन में बने रहना है तो, और इस टूर्नामेंट के अंदर आपको बने रहना है तो। नहीं बने रहना तो अलग बात है, आपको टीम हार सकती है, लेकिन आज के दिन टॉस को जीतकर बैटिंग करने का यह फैसला बिल्कुल सही फैसला भी साबित हो सकता है। बाकी चलते हैं दोस्तों, क्योंकि टॉस हो चुका है, मैच की शुरुआत अब से बस थोड़ी ही देर में होगी और दोनों ही सलामी बल्लेबाज Gujarat Giants की तरफ से Beth Mooney और उनके साथ Wolvaardt जो है वो सलामी बल्लेबाजी करने उतरेंगे इस मैच में। और आज देखते हैं आपको ये दोनों ही खिलाड़ी जो है वो किस तरीके का प्रदर्शन इस मैच और वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 के सोलहवें मुकाबले से अपडेट ये है कि Gujarat Giants की टीम टॉस को जीती है Beth Mooney ने, और Beth Mooney ने पहले बैटिंग करने का फैसला आपको इस विकेट के ऊपर किया है। यानी कि गुजरात पहले बैटिंग कर रहा है और मुंबई आपको इस मैच के अंदर जो है वो पहले फील्डिंग करता हुआ नजर आएगा। तो आज की प्लेइंग इलेवन जो नजर आ रही है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगी आपको इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस की टीम में। तो मुंबई में यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज जो है वो सलामी बल्लेबाजी के अंदर नजर आएंगी करती हुई। दोनों के दोनों बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं और ये दोनों अगर चल जाती हैं तो फिर बहुत सारे रन्स बन सकते हैं मुंबई के लिए। नंबर तीन पे नैट स्कीवर ब्रंट नजर आएंगे खेलती हुई, दाएं हाथ की बल्लेबाज, बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं नैट स्कीवर ब्रंट। और नैट स्कीवर ब्रंट जो है one of the best allrounders में से एक है मुंबई इंडियंस की टीम के अंदर। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद अगली बल्लेबाज नंबर चार की पोजीशन के ऊपर आती हैं दाएं हाथ की कप्तान हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर भी बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज साबित हो सकती हैं आज के दिन इस टीम में। हरमनप्रीत कौर के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर जो खिलाड़ी नजर आएंगी खेलती हुई, दाएं हाथ की एमेलिया कर, इस टीम के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर्स में से एक मुंबई इंडियंस की टीम में। एमेलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन पर दाएं हाथ की तेज गेंदबाज जो कि पूजा वस्त्राकर हैं। पूजा वस्त्राकर आपको इस मैच के अंदर नंबर छह की पोजीशन पे इस मैच के अंदर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर आपको दाएं हाथ की एक और तेज गेंदबाज या हम कह सकते हैं ऑलराउंडर अमनजोत कौर जो हैं वो आपको नंबर सात के ऊपर खेलती हुई नजर आएंगी। नंबर आठ के ऊपर पहले मैच में अंतिम गेंद पर चौका लगाने वाली साजना जो कि नंबर आठ की पोजीशन पे आज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से करेंगी बैटिंग।
नंबर नौ पे सोलवा मुकाबला जो कि आपको Gujarat Giants versus Mumbai Indians के बीच शुरू होने जा रहा है। और आज दोनों ही टीमों के लिए मस्ट विन गेम, खासतौर से गुजरात के लिए। मुंबई ऑलरेडी आपको क्वालिफाई कर जाएगी अगर आज का मैच जीत जाएगी तो, क्योंकि गुजरात फिर कंपटीशन से बाहर हो जाएगी। इसी वजह से आज का ये मुकाबला गुजरात के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जीतने के लिए। इसके बाद गुजरात अभी भी दो मैचेस खेलेगी इस मुकाबले के बाद, क्योंकि इन्होंने केवल और केवल पाँच मैचेस खेले हैं। सबसे कम मैचेस आपको गुजरात की टीम ने खेले हैं इस सीज़न में अभी तक। मुंबई इंडियंस के साथ ये इनका दूसरा मुकाबला है, आमने सामने दोनों एक दूसरे के सामने। तो दोस्तों मुकाबले की शुरुआत Gujarat Giants की दोनों ही सलामी बल्लेबाज वुलवार्ट और उनके साथ जो दूसरी सलामी बल्लेबाज हैं, इस समय हम देख पा रहे हैं Gujarat Giants की टीम की तरफ से, जिनका नाम है यहाँ पर Beth Mooney. तो ये दोनों ही जो openers हैं वो इस समय ग्राउंड के ऊपर उतर चुकी हैं और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस मैच नंबर 16 में। और पहली गेंद जो गेंदबाजी की शुरुआत करेंगे मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से, वो करने वाली हैं आपको स्पिन गेंदबाज या तेज़ गेंदबाज। देखते हैं कप्तान जो हैं यहाँ साइका इशाक शबनम इस्माइल आ रही हैं, तो हेली मैथ्यूज से स्पिन गेंदबाजी की शुरुआत कराई जा रही है। हेली मैथ्यूज की पहली गेंद, वुल्वार्ट ने पहली गेंद को बैट और पैड लेकर आके सामने की तरफ डिफेंड कर दिया और गेंद बल्ले पर टकरा के वापस गेंदबाज की तरफ लौट गई है। पहली गेंद के ऊपर कोई रन लेने का मौका नहीं मिला, डॉट बॉल के साथ शुरुआत। दूसरी गेंद हेली मैथ्यूज की तरफ से जो कि ओवर द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए तैयार हैं। ये पहला मुकाबला दोस्तों आपको ये दोनों टीमों दोनों टीमें दूसरे मुकाबले में आमने सामने। इससे पहले दोनों ही टीमें बैंगलोर में एक दूसरे के खिलाफ मिली थी। इस बीच हेली मैथ्यूज की अगली गेंद जो पैरों पर आ रही थी, फ्लिक कर आ, स्वीप करने की कोशिश, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच हम देखेंगे तो कोई संपर्क नहीं हुआ, गेंद जाकर सीधा पैरों पर टकराई। एक बहुत जोरदार अपील की गई है, लेकिन नॉट आउट का फैसला अंपायर की तरफ से आता हुआ। रिव्यू लेने के बारे में हरमनप्रीत कौर और यास्तिका भाटिया सोच विचार कर रही हैं, लेकिन रिव्यू लिया नहीं जाएगा क्योंकि गेंद बहुत ज्यादा बाहर जा रही थी इसी वजह से। सामने आपको वुल्वार्ट तैयार, इस बीच पैरों पर डाली हुई गेंद, इस बार अपील और इस बार अंपायर की उंगली खड़ी हो जाएगी। इसी के साथ बिना कोई रन के ऊपर गुजरात ने हमेशा की तरह पहला विकेट जो है वो गंवा दिया है। हेली मैथ्यूज से गेंदबाजी की जो शुरुआत कराने का फैसला था कप्तान हरमनप्रीत कौर का, बिल्कुल सही साबित होता हुआ। पैरों पर डाली हुई गेंद थी, स्वीप मारने की कोशिश इस गेंद के ऊपर, लेकिन गेंद जाकर सीधा पैरों पर टकराई और कप्तान ने कहा है रिव्यू लेने के लिए Laura Wolvaardt को। तो यहां पर रिव्यू के लिए रिव्यू ले लिया गया है।
और देखते हैं रिव्यू के ऊपर अगर आपको तीनों स्टंप्स के सामने है या फिर अंपायर्स कॉल होता है तो भी आपको ये बच सकती हैं, अन्यथा अगर गेंद हल्का सा भी लेग स्टंप को लग रहा है या मिडिल स्टंप को या स्टंप्स के ऊपर भी लग रहा है तो भी आपको वुलवार्ट बचेंगे नहीं, क्योंकि अंपायर ने आउट दे दिया। हेली मैथ्यूज की गेंद थी, राउंड द विकेट से बैकफुट पे जाके पुल करने का प्रयास था। हो सकता है कि आपको ये गेंद लेग स्टंप के बाहर टप्पा खाई है, क्योंकि रिप्ले में देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि क्योंकि राउंड द विकेट से इन्होंने गेंदबाजी की थी और टप्पा खाने के बाद गेंद सीधी रही थी और पुल करने का प्रयास कर रहे थे। अल्ट्रा एज में ये कंफर्म हो चुका है कि गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं है। गेंद जाके पिचिंग, पिचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंपैक्ट इन लाइन है और गेंद भी आपको लग रहा है कि लेग स्टंप को जाके लग जाएगी। अब देखा जा रहा है इंपैक्ट और ये पिचिंग आउटसाइड लेग, जी हाँ, लेग स्टंप के बाहर ये गेंद टप्पा खाई है। दाएं हाथ की बल्लेबाज थी, इस वजह से आपको वुलवार्ट जो है वो बच जाएंगी। अगर थोड़ी भी अंदर गेंद टप्पा खाती, अंपायर्स कॉल भी होता तो भी आपको ये आउट हो जाती, लेकिन रिव्यू जो है Gujarat Giants के लिए बच जाएगा। और हेली मैथ्यूज जिनको सफलता मिल गई थी, ये आपको रिव्यू के बाद उनकी सफलता को जो है वो वापस ले लिया गया है। तो गुजरात ने तीन गेंदों में अभी खाता नहीं खोला है, जहां हेली मैथ्यूज की अगली गेंद राउंड द विकेट से सामने आपको वुलवार्ट तैयार नजर आ रही है इस ओवर की चौथी गेंद का सामना करने के लिए। राउंड द विकेट से लेग स्टंप पे जाके गेंद को सामने की तरफ शॉट मारा मिड ऑफ की दिशा में, जहां कप्तान खुद मौजूद थी हरमनप्रीत कौर, और हरमनप्रीत कौर ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को केवल फील्ड कर लिया और रन भागने का कोई मौका इस ओवर की चौथी गेंद के ऊपर नहीं मिलने वाला है। हेली मैथ्यूज की गेंद पर पांचवी गेंद के लिए तैयार हैं। दाएं हाथ से राउंड द विकेट से दाएं हाथ की वुलवार्ट के लिए लेग स्टंप की लाइन पर कदमों का इस्तेमाल, गेंद की पिच तक पहुंच के गेंद को ऑन साइड में मोड़ दिया। गेंद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, फील्डर उस तरफ मौजूद हैं। जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती, तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया। पैरों पर आती हुई गेंद थी, जहां कदमों का इस्तेमाल करके गेंद की पिच तक पहुंच के बल्लेबाज ने ऑन साइड में गेंद को मोड़ दिया था। अगली गेंद के लिए तैयार दाएं हाथ से राउंड द विकेट से हेली मैथ्यूज की अगली गेंद, और सामने स्ट्राइक के ऊपर पहली दफा जो है वो रहने वाली है बाएं हाथ की Beth Mooney इस ओवर की अंतिम गेंद के ऊपर। एक स्लिप लगाई जा रही है, स्लिप को हटा दिया गया है। कैचिंग पोजीशन पे एक शॉर्ट थर्ड मैन मौजूद है, एक बैकवर्ड पॉइंट मौजूद है 25 गज के घेरे में, और अब स्लिप्स को वापस लगा दिया है। तो Beth Mooney के लिए राउंड द विकेट से गेंदबाजी करेंगी एक स्लिप के साथ हेली मैथ्यूज, और यह इस ओवर की अंतिम गेंद आने जा रही है राउंड द विकेट से।
सामने बल्लेबाज तैयार हैं। राउंड द विकेट से एक स्लिप के साथ ऑफ स्टंप के बाहर, बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर विकेट कीपर यास्तिका भाटिया के हाथों में। यास्तिका भाटिया ने गेंद को पकड़ के सीधा स्टंप्स के ऊपर बिखेर दिया और ये लेग अंपायर ने, स्क्वायर लेग के अंपायर ने इस बार थर्ड अंपायर के पास जाने का फैसला किया और वो भी स्टंपिंग के लिए। हल्का सा गेंद टप्पा खाने के बाद टर्न हुई, Beth Mooney अपने पैरों को आगे लेकर आके खेलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गेंद जो है वो बल्ले के बाहरी किनारे को छोड़कर सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची थी और विकेट के पीछे विकेट कीपर ने इस गेंद को पकड़ के सीधा स्टंप्स बिखेर दिए हैं। तो ये आइए देखते हैं कि आउट है या नहीं है। बल्ले का बाहरी किनारा भी नहीं लगा है और ऐसा लग रहा है कि Beth Mooney का पैर भी क्रीज के अंदर नजर आ रहा है। टर्न होकर गेंद बाहर की तरफ निकल रही थी, बल्ले के बहुत ही पास से ये गुजरी है और पैर थोड़ा सा आगे आज जरूर आया था, लेकिन जब तक विकेट कीपर यास्तिका भाटिया गेंद को पकड़ के स्टंप्स भी खेल पाती तब तक इनका पैर अंदर आ गया था। इसी वजह से नॉट आउट का फैसला थर्ड अंपायर दे देंगे और इस नॉट आउट के फैसले के साथ Gujarat Giants की टीम का स्कोर है इस समय एक रन पहले ओवर की समाप्ति के बाद बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद एक और ओवर जो है वो इसी बीच समाप्त होता हुआ नजर आ रहा है। अगली गेंद नए ओवर की शुरुआत शबनम इस्माइल आ रही हैं, तेज गेंदबाज जिनके नाम 244 टी ट्वेंटी मैचेस के अंदर 248 टी ट्वेंटी विकेटें हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में इनका इकॉनमी रेट केवल साढ़े पांच का है, पांच दशमलव चार चार का। शबनम इस्माइल की पहली गेंद Wolvaardt नजर आ रही है स्ट्राइक के ऊपर पहली स्लिप के साथ, एक स्लिप के साथ यह शबनम इस्माइल के लिए ऑफ स्टंप के बाहर फुल लेंथ डिलीवरी, कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच बहुत बड़ा गैप मौजूद था और गेंद को सीधा पंच कर दिया डीप कवर बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। साजना गेंद के पीछे जरूर दौड़ी हैं, लेकिन जब तक इस गेंद को बाउंड्री रोप्स के ऊपर टकराती वापस जाकर थ्रो करने के लिए दौड़ी केवल। और ये चौके के साथ ही गुजरात के लिए पहला चौका आता हुआ, मिसफील्डिंग हो गई थी वहां और इस चौके के साथ गुजरात की टीम पांच रनों के ऊपर पहुंची बिना किसी विकेट के नुकसान पर एक दशमलव एक गेंद की समाप्ति पे। शबनम इस्माइल एक स्लिप के साथ दाएं हाथ की Wolvaardt Wolvaardt के लिए फाइन लेग बाउंड्री पे फील्डर मौजूद, पैरों पर डाली हुई है गुड लेंथ पे गेंद बिल्कुल तीनों स्टंप्स के सामने थी। सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को डिफेंड कर दिया है। गेंद बल्ले पर टकराती हुई सीधा मिड ऑफ के पास पहुंची, मिड ऑन की दिशा में, और बाकी का जो काम था वो मिड ऑन के फील्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया। रन लेने का इस ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी कोई मौका नहीं मिलने वाला है। स्कोर जो है वो इस समय पांच रन Gujarat Giants के लिए एक दशमलव तीन गेंदों की समाप्ति पर। और ये इस ओवर की अगली गेंद के लिए तैयार दाएं हाथ से ओवर द विकेट से शबनम इस्माइल की गुड लेंथ पर डाली हुई ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी और इस ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को अपने फ्रंट फुट पर आके सीधे बल्ले से गेंद को ड्राइव कर दिया और गेंद बल्ले पर टकरा के मिड ऑफ के पास पहुंच गई। बाकी का काम मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है।
अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार विशिंग अ वेरी माहिका गौर जो है वो Gujarat Giants में आई हैं। जी नहीं, अभी तक तो ये कंफर्म नहीं हुआ है। बाकी शबनम इस्माइल की ये गोल्डन पर डाली हुई ऑफ स्टंप के बाहर गेंद, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर जा रही थी और इस गेंद को देख के समझ के जाने दिया विकेट कीपर के दस्तानों में बल्लेबाज ने। रन लेने का कोई मौका इस चौथी गेंद पर भी नहीं मिलेगा। आखिरी की दो और गेंदें मौजूद हैं शबनम इस्माइल के पहले ओवर के अंदर। शबनम इस्माइल जो कि तेज गेंदबाज, पिछले मैच में बहुत अच्छा गेंदबाजी इन्होंने किया था। शुरुआत में ही दो तीन विकेटें जो आपको ये दिला देती हैं टीम को, और जब दो तीन विकेटें गिर जाती हैं शुरू के छः सात ओवरों में तो टीम जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ जाती है। अगली गेंद शबनम इस्माइल की ओवर द विकेट से शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी है, स्क्वायर कट कर दिया डी पॉइंट बाउंड्री की तरफ, गति का पूरा फायदा उठाया और ये चार रन मिलेंगे शबनम इस्माइल की इस गेंद के ऊपर। थोड़ा सा विड्थ दिया था outside the off stump, back foot पे इंतजार कर रहे थे इस गेंद का और जैसे ही देखा कि ऑफ स्टंप के बहुत बाहर ये गेंद है, पॉइंट के ऊपर से गेंद को ये स्क्वायर कट करके पूरे चार रन बटोर लिए और इन चार रनों के साथ ही Gujarat Giants की टीम एक दशमलव पांच गेंदों की समाप्ति पे नौ रनों के ऊपर पहुंची। नौ रनों के ऊपर कोई विकेट नहीं Gujarat Giants. शबनम इस्माइल की अंतिम गेंद दाएं हाथ से दौड़ना शुरू कर रही है, एक स्लिप के साथ फुलर लेंथ डिलीवरी स्टंप्स की लाइन पर आई, सामने की तरफ पुश किया, कवर की फील्डर मौजूद थी और जब तक इस गेंद को कवर की फील्डर आगे आके फील्ड करती, थ्रो करती, इन दोनों ही बल्लेबाजों ने दौड़कर ये एक रन पूरा करने की कोशिश जरूर की गई, लेकिन अंत में इनकार कर दिया वुलवार्ट ने। रन नहीं मिलेगा। इस ओवर की समाप्ति दो ओवर के बाद नौ रन Gujarat Giants बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद। गुजरात ने दो ओवरों में नौ रन बना लिए हैं फिलहाल बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद। और अभी शबनम इस्माइल के इस ओवर की समाप्ति के बाद नए ओवर की शुरुआत गेंदबाजी में, और गेंदबाजी करने के लिए आपको दूसरे छोर से हेली मैथ्यूज, जिन्होंने बहुत अच्छा ओवर डाला था अपना पहला, केवल ग्यारह रन दिए थे आपको हेली मैथ्यूज ने। वुलवार्ट और मूनी ने पिछले मैच में बहुत शानदार शुरुआत दिलाई थी Gujarat Giants को। आज वापस से उम्मीद होगी गुजरात को कि कुछ वैसा ही शुरुआत दिलाएंगे दोनों की दोनों। हेली मैथ्यूज के नए ओवर की शुरुआत मिड ऑफ, एक कवर, एक स्वीपर कवर, एक डीप कवर और एक पॉइंट के अलावा शॉर्ट थर्ड मैन, एक स्लिप भी मौजूद है। राउंड द विकेट से हेली मैथ्यूज की फ्लाइटेड डिलीवरी ऑफ स्टंप पर ड्राइव किया, गेंद पॉइंट बाउंड्री की तरफ, आउटफील्ड बहुत तेज है, साइका इशाक गेंद को रोक नहीं पाई और गेंद डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। फ्लाइट दी हुई गेंद थी बाएं हाथ की Beth Mooney को ऑफ स्टंप के बाहर, अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को ड्राइव कर दिया था और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल गई और ये पूरे चार रन प्राप्त कर लिए बल्लेबाज बाएं हाथ की मूनी ने।
Beth Mooney के बल्ले से ये इनका पहला चौका, खाता खोला Beth Mooney ने और अब Gujarat Giants पहुंची तेरह रनों के ऊपर, दो ओवर और एक गेंद की समाप्ति के ऊपर। Hayley Matthews round the wicket से दूसरी गेंद ऑफ स्टंप पर एक बार फिर ड्राइव किया, लेकिन इस बार कवर बाउंड्री के पास। उस तरफ मौजूद है नैट स्कीवर ब्रंट, और जब तक इस गेंद को नैट स्कीवर ब्रंट बाउंड्री के करीब से फील्ड करके थ्रो करती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन और भागकर पूरा कर लिया है। वहां एक और रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया। वहां पहली गेंद पे चौका, दूसरी गेंद पे सिंगल प्रेशर जो है वो गेंदबाज पर आ चुका है, क्योंकि पहली दो गेंदों के ऊपर छह रन आ चुके हैं और Wolvaardt ग्यारह गेंदों के ऊपर नौ रन बना के मौजूद। Hayley Matthews round the wicket से कदमों का इस्तेमाल, गेंद की पिच तक पहुंच नहीं पाए, लेकिन मिडॉन की बाईं तरफ से गेंद को उठाकर मारा, गेंद एक और चौके के लिए। कदमों का इस्तेमाल करके सामने की तरफ उठा के मारने का प्रयास था, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा वहां लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ निकल के चली गई है और ये पूरे चार रन्स मिल गए हैं बल्लेबाजों को। अठारह रनों के ऊपर पहुंची Gujarat Giants की टीम दो दशमलव तीन गेंदों की समाप्ति पर। अगली गेंद के लिए तैयार, आखिरी की तीन और गेंदें मौजूद हैं। पहली गेंद पर चौका, फिर फिर एक डॉट, फिर एक सिंगल, फिर एक चौका और ये अगली गेंद के लिए तैयार। राउंड द विकेट से लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई हेली मैथ्यूज की क्रीज के कोने से गेंद, लेकिन अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंदबाज की तरफ वापस इन्होंने ढकेल दिया है। हेली मैथ्यूज इस ओवर की पांचवी गेंद डालने के लिए तैयार है। पहले ओवर में केवल इन्होंने एक रन दिया था और इस दूसरे ओवर में ऑलरेडी ये नौ रन दे चुकी हैं। जहां अगली गेंद राउंड द विकेट से क्रीज के कोने से हेली मैथ्यूज चली, कदमों का इस्तेमाल, बड़ा शॉट मारने की कोशिश, गेंद की पिच तक पहुंची नहीं, लेकिन इस बार गेंद जाकर सीधा स्टंप्स पे टकरा जाएगी। गेंद को मिस कर गई और गेंद जाकर सीधा विकेटों के ऊपर टकरा गई है। अठारह रनों के ऊपर गुजरात ने यह पहला विकेट गंवा दिया हेली मैथ्यूज की गेंद पर। थोड़ा सा ऊपर गेंद जरूर डाला था, लेकिन कदमों का इस्तेमाल करने के बावजूद बल्लेबाज गेंद के पास पहुंच नहीं पाई और Wolvaardt तेरह रनों के ऊपर चौदह गेंदों का सामना करने के बाद अपनी विकेट गंवाकर वापस पवेलियन लौट रही हैं। तो ये एक बहुत बड़ी विकेट गई। पिछले मैच में बहुत अच्छा स्टार्ट दिया था गुजरात को, लेकिन आज केवल और केवल आपको तेरह रन बना के अपनी विकेट गंवाकर वापस लौट गई हैं। तो गुजरात ने अठारह रनों के ऊपर यह पहला विकेट गंवाया। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर फीबी लिचफील्ड तो आज नहीं उतर रही हैं, लेकिन आज नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर जिस खिलाड़ी को शामिल किया गया है वो अगर हम देखते हैं तो कप्तान ने लेकर आने का फैसला किया है दाएं हाथ की दयालान हेमलता को। तो दयालान हेमलता नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर इस मैच के अंदर बैटिंग करने के लिए उतरी हैं। बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं आपको हेमलता। ये आपको नंबर तीन की पोजीशन पे 122 मैचेस में एक हजार नौ सौ छियानवे रन बना चुकी हैं 105 के स्ट्राइक रेट के साथ। नौ अर्धशतक लगाए हैं हेमलता ने।
पिछले कुछ मैचेस से आपको वेदा कृष्णमूर्ति खेल रही थी नंबर तीन पर, लेकिन इस मैच में वेदा कृष्णमूर्ति को बाहर किया गया और उनकी जगह के ऊपर भारती फुलमाली को आज पहला मौका दिया गया टी ट्वेंटी डेब्यू करने का वुमेन्स प्रीमियर लीग में। खैर, गुजरात इस समय 18 रनों के ऊपर है, एक विकेट के नुकसान पर। और हेली मैथ्यूज की अंतिम गेंद, दाएँ हाथ की हेमलता को ये इस ओवर की अंतिम गेंद लेकर आने के लिए तैयार नजर आ रही हैं। राउंड द विकेट से हेली मैथ्यूज की गेंद लेग स्टंप की लाइन पर और गेंद बल्ले के इनसाइड एज पे लगी। बल्ले के इनसाइड एज पे लगने के बाद गेंद जाती हुई वहाँ फाइन लेग बाउंड्री की तरफ। एक रन लेने का प्रयास किया, लेकिन डायरेक्ट हिट स्टंप्स के ऊपर थ्रो कर दिया स्ट्राइकर एंड के ऊपर। और थर्ड अंपायर के पास नीचे के अंपायर एक बार चेक करने गए हैं कि कहीं रन आउट तो नहीं हो गई है। ऐसा लग रहा है कि बल्लेबाज बल्ले बल्ला जो क्रीज के अंदर आ चुका है। तो ये नॉट आउट का फैसला और इस नॉट आउट के फैसले के साथ Gujarat Giants 19 रनों के ऊपर पहुँचा एक विकेट के नुकसान पर। तीन ओवर की समाप्ति के बाद Gujarat Giants की टीम का स्कोर इस खेल में। तो ये तीसरे ओवर का खेल समाप्त होता हुआ, जिसमें एक बहुत ही इवेंटफुल ओवर रहा। केवल 10 रन दिए और 10 रन देके अहम चीज ये थी कि एक विकेट भी हेली मैथ्यूज ने आपको इस ओवर के अंदर निकाल कर दिया टीम के लिए। तो वीडियो को आप भी लाइक कीजिए अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो, और चैनल को जल्दी जल्दी कर दीजिएगा सब्सक्राइब अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। शबनम इस्माइल अपने दूसरे ओवर की शुरुआत के साथ पहली गेंद लेकर आ रही हैं। शबनम इस्माइल का पहला ओवर सात रनों का रहा था, आठ रनों का रहा था। Fuller length delivery leg stump की लाइन पर फ्लिक करने की कोशिश ऑफ स्टंप पर आके दाएँ हाथ की दयालान हेमलता कर रही थी, लेकिन पूरी तरीके से इस गेंद की लाइन को मिस कर गई और गेंद जाके सीधा इनके पैरों पर टकराई है। अंपायर ने वहाँ नॉट आउट का फैसला करार दिया क्योंकि गेंद डाउन द लेग, अतिरिक्त उछाल भी मिला था यहाँ पे शबनम इस्माइल को, इसी वजह से फील्डिंग की सजावट, एक फाइन लेग बाउंड्री, एक डीप थर्ड मैन बाउंड्री, एक स्लिप मौजूद है, बैकवर्ड पॉइंट पॉइंट, एक कवर, एक मिड ऑफ, एक मिड ऑन, एक शॉर्ट मिड विकेट के पास, short of length delivery outside the off stump, गति का फायदा उठाया शबनम इस्माइल की इस गेंद के ऊपर, लेकिन डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ खेल दिया है। जब तक इस गेंद को डीप थर्ड मैन बाउंड्री के फील्डर वहाँ बाउंड्री के करीब से फील्ड करके थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने भागते हुए दौड़कर ये एक और रन पूरा कर लिया है। एक और रन के साथ जो स्कोर है Gujarat Giants का वो है 20 रनों के ऊपर। 20 रनों के ऊपर एक विकेट, 3.2 गेंदों की समाप्ति के बाद Gujarat Giants. शबनम इस्माइल एक ओवर दो गेंदों में अब तक 9 रन दिए इन्होंने और 9 रन देके अब तक कोई भी सफलता शबनम इस्माइल हासिल नहीं कर पाई हैं। ओवर द विकेट से अगली गेंद लेकर आने के लिए तैयार हैं दाएँ हाथ के शबनम इस्माइल अपने दूसरे ओवर के अंदर। बाएँ हाथ की Beth Mooney ऑस्ट्रेलिया की विकेट कीपर खिलाड़ी, लेकिन ये शबनम इस्माइल की तीसरी गेंद आती हुई ओवर द विकेट से एक स्लिप के साथ fuller length delivery outside the off stump, लेकिन उस ऊपर की गेंद को बैकफुट पे जाके कट करने की कोशिश, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुँची वहाँ पॉइंट पर।
और बचा हुआ जो कार्य था वो पॉइंट के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है। तो रन इस गेंद के ऊपर इनको नहीं मिलेगा। जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए शबनम इस्माइल तैयार हैं और शबनम इस्माइल की इस ओवर की चौथी गेंद के ऊपर बल्लेबाज तैयार, एक स्लिप के साथ कदमों का इस्तेमाल। ये बहुत ही सुंदर शॉट, इनसाइड आउट शॉट लगा दिया गेंद का वह बाउंड्री की तरफ। फुल लेंथ डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप। कदमों का इस्तेमाल करके गेंद के पिच तक पहुंच के कवर और एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद को लॉफ्ट कर दिया था इन्होंने और गेंद बल्ले पर टकरा के डीप कवर बाउंड्री की तरफ निकल गई है पूरे चार रनों के लिए। बाएं हाथ की Beth Mooney ने नौ रनों के ऊपर इस दूसरे चौके के साथ पहुंच चुकी हैं। गुजरात पहुंची चौबीस रनों के ऊपर एक विकेट के नुकसान पर। बहुत ही सुंदर शॉट बाएं हाथ की Beth Mooney ने कदमों का इस्तेमाल करके लगाया था पिछली गेंद पर और अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं दाएं हाथ से Shabnim Ismail. Second last delivery और सामने जो है वो स्ट्राइक के ऊपर बाएं हाथ की बल्लेबाज Beth Mooney तैयार हैं। बाएं हाथ की Beth Mooney को एक और fuller length delivery, straight drive, गेंदबाज की बाईं तरफ से मिड ऑन और मिड ऑफ दोनों को छकाती हुई गेंद लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ। एक और चौके के लिए बाएं हाथ की बल्लेबाज के लिए फुल लेंथ डिलीवरी थी बिल्कुल ऊपर की तरफ, अपने फ्रंट फुट को लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके सामने की तरफ सीधा शॉट लगा दिया था। अगेन लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ निकल के चले गई और ये पूरे चार रन प्राप्त कर लिए बाएं हाथ की मूनी ने। मूनी के इस चौके के साथ स्कोर गुजरात का अट्ठाईस रनों के ऊपर पहुंचा एक विकेट के नुकसान पर। और अंतिम गेंद शबनम इस्माइल के इस दूसरे ओवर के अंदर और पारी के चौथे ओवर की अंतिम गेंद। इस्माइल की फुलर लेंथ डिलीवरी पैरों के पास अपने फ्रंट फुट पर आकर गेंद को ऑन साइड में मोड़ दिया। गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची स्क्वायर लेग पर। रन लेने का कोई मौका नहीं मिला इस अंतिम गेंद पर और ये ओवर की समाप्ति भी हो गई है। पैरों पर डाली हुई ये फुल लेंथ डिलीवरी थी, बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को ऑन साइड में गेंद को फ्लिक कर दिया था, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा मिड ऑन की दिशा में पहुंची और मिड ऑन के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वो ओवर की कर दी है समाप्ति। चार ओवर के बाद Gujarat Giants अट्ठाईस रनों के ऊपर एक विकेट के नुकसान के बाद चौथे ओवर की समाप्ति के बाद इस मुकाबले के अंदर Gujarat Giants की टीम के लिए गेंदबाजी में आपको दूसरे छोर से तब्दीली हो रही है। हेली मैथ्यूज जो कि दो ओवर डाल चुकी हैं, कप्तान ने अब हेली मैथ्यूज को हटा के बाएं हाथ की जो स्पिन गेंदबाज हैं और ये है साइका इशाक। साइका इशाक की पहली गेंद राउंड द विकेट से फ्लाइटेड डिलीवरी, पैरों पर आती हुई गेंद straight down the ground long on boundary की तरफ खेला, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड गई लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ। पहली गेंद पर सिंगल आया।
साइका इशाक जो कि मैथ्यूज की जगह गेंदबाजी करने उतरी हैं और ये राउंड द विकेट से अगली गेंद आ रही है और सामने बैटिंग क्रीज के ऊपर मौजूद दाएं हाथ की दयालान हेमलता। पहली गेंद के ऊपर इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन पूरा कर लिया है। एक शॉर्ट थर्ड मैन, एक बैकवर्ड पॉइंट, एक मिड ऑन, एक मिड ऑफ, एक कवर, एक बैकवर्ड पॉइंट। बाएं हाथ की बल्लेबाज को पैरों पर डाली हुई गेंद और वाइडिश लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ खेला, उस तरफ फील्डर मौजूद है एमिलिया कर। जब तक इस गेंद को एमिलिया कर डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के पास से फील्ड करके थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ कर भाग कर ये एक और रन पूरा कर लिया और एक और रन के साथ दिल्ली, अ, Gujarat Giants की टीम 30 रनों के ऊपर पहुंची एक विकेट के नुकसान पर। बाएं हाथ से एक और flighted delivery, inside out shot, cover और मिड ऑफ के बीच में से गेंद को ड्राइव कर दिया एक और चौके के लिए। फ्लाइट दी हुई गेंद थी दयालान हेमलता को ऑफ स्टंप के बाहर, अपने पैरों को आगे लेकर आके दयालान हेमलता ने कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से गेंद को ड्राइव कर दिया और ये पूरे 4 रन्स मिल गए हैं बल्लेबाज को। बहुत ही सुंदर शॉट और गेंद चौके के लिए। ये पहला चौका आपको हेमलता के बल्ले से और हेमलता पहुंची इस चौके के साथ ही 8 रनों के ऊपर। राउंड द विकेट से दाएं हाथ की बल्लेबाज हेमलता के लिए एक और फ्लाइटेड डिलीवरी, फुल टॉस बना लिया यहाँ। इस फुल टॉस गेंद के ऊपर सीधे बल्ले से स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेला, गेंद बल्ले पर टकरा के लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ पहुंची। ये एक रन इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ जो स्कोर है वो Gujarat Giants 39 रनों के ऊपर पहुंच चुकी है, जहां राउंड द विकेट से अगली गेंद लेकर आने के लिए तैयार। कदमों का इस्तेमाल, इनसाइड आउट शॉट, कवर और मिड ऑफ के ऊपर से एक और चौके के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर ये फ्लाइटेड डिलीवरी थी, कदमों का इस्तेमाल करके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को इनसाइड आउट शॉट, कवर और एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद को लॉफ्ट करके इन्होंने पूरे 4 रन बटोर लिए और इस शानदार चौके के साथ गुजरात पहुंची 39 रनों के ऊपर। 39 रनों के ऊपर एक विकेट Gujarat Giants की टीम का स्कोर। बाएं हाथ से ये साइका इशाक की फ्लाइटेड डिलीवरी पैरों के पास, सीधे बल्ले से गेंद को सामने की तरफ ड्राइव किया, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के बैक टू द बॉलर, गेंदबाज की बाईं तरफ गेंद पहुंची, लेकिन जब तक इस गेंद को वहां लॉन्ग ऑफ का फील्डर फील्ड करता, थ्रो करता, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर ये एक रन पूरा करके ओवर की समाप्ति कर दी है। 5 ओवर के खेल के बाद Gujarat Giants 39 रनों के ऊपर पहुंची एक विकेट के नुकसान पर और साइका इशाक का यह पहला ओवर जो था वो समाप्त हो चुका है। साइका इशाक के इस ओवर की समाप्ति के बाद 39 रनों के ऊपर पहुंच चुकी है Gujarat Giants की टीम एक विकेट के नुकसान पर। आने वाले बल्लेबाजों की तरफ एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants में, तो अगली बल्लेबाज आपको ऐश गार्डनर आएंगी।
ऐश गार्डनर के अलावा आपको फीबी लिचफील्ड आएंगे नंबर चार की पोजीशन पे। पांच के ऊपर ऐश गार्डनर, हेमलता को आज ऊपर उतार दिया गया है तो नंबर छह पे आपको भारती नजर आएंगी खेलती हुई, जहां दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट तेज गेंदबाज ओवर द विकेट से fuller length delivery leg stump की लाइन के ऊपर ये गुडलेंथ पर डाली हुई गेंद को फ्लिक कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर। पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे का कॉल किया था लेकिन डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पे फील्डर मौजूद और ये थ्रो आया स्टंप्स पे गेंद टकरा के दो फील्डरों को छकाते हुए चार रनों के लिए ओवर थ्रो के रूप में मिल जाएंगे चार रन। कुल मिला के इस गेंद पे पांच रन आएंगे, एक रन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर पूरे किए और जो स्टंप्स पे गेंद लगने के बाद बाउंड्री के बाहर पहुंची है वो एक और चौका मिलता हुआ, यानी कि कुल मिला के पांच रन इस ओवर की पहली ही गेंद के ऊपर मिल गए हैं बल्लेबाज बाएं हाथ की Beth Mooney को नहीं, दयालान हेमलता को, क्योंकि हेमलता ने यह सिंगल निकाला था इस वजह से। स्ट्राइक रोटेट जरूर हो जाएगी क्योंकि स्ट्राइक के ऊपर अब आपको आ चुकी हैं दयालान हेमलता। अठारह रन बनाकर खेल रही हैं इस समय, दस गेंदों का इन्होंने सामना किया अब तक इस मैच में और ये ओवर द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए नैट स्कीवर ब्रंट तैयार हैं। ये इनका पहला ही ओवर चल रहा है फिलहाल। बाएं हाथ की Beth Mooney 18 रनों के ऊपर पहुंची 10 गेंदों का सामना करने के बाद इस मैच में। पांच ओवर और एक गेंद में 44 रन दिए हैं और 44 रन देके आपको एक विकेट आपको Gujarat Giants की टीम ने जो इस मैच के अंदर निकाला है। अगली गेंद फुलर लेंथ डिलीवरी, कदमों का इस्तेमाल, गेंद की पिच तक पहुंच के सामने की तरफ गेंद को हवा में खड़ा कर दिया लॉन्ग ऑन बाउंड्री के ऊपर और ये पूरे छह रन मिल गए हैं। फुल लेंथ डिलीवरी थी, कदमों का इस्तेमाल करके गेंद की पिच तक पहुंच के मिड ऑन के ऊपर से गेंद को लॉफ्ट कर दिया था और ये लॉन्ग ऑन बाउंड्री के ऊपर पहुंची सीधा दर्शकों में छह रनों के लिए। तो कदमों का इस्तेमाल करके बहुत जबरदस्त शॉट मारा सामने की तरफ स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड और ये छह रनों के साथ ही अगली गेंद नैट स्कीवर ब्रंट की गुड लेंथ पर डाली हुई लेग स्टंप के ऊपर आती हुई गेंद फ्लिक कर दिया गेंद को, गेंद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, लेकिन स्क्वायर लेग के ऊपर फील्डर मौजूद, उन्होंने गेंद को फील्ड कर लिया, रन नहीं मिलेगा इस तीसरी गेंद के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट की तरफ से। अगली गेंद और आखिरी की दो गेंदें नैट स्कीवर ब्रंट मौजूद हैं और ये अंतिम की दो गेंदें इस पावर प्ले के अंदर Beth Mooney मौजूद नजर आ रही हैं इस समय 24 रनों के ऊपर। दाएं हाथ से दौड़ने के लिए तैयार नैट स्कीवर ब्रंट और नैट स्कीवर ब्रंट की अगर हम बात कर लेते हैं तो इस समय नैट स्कीवर ब्रंट अपना पहला ही ओवर डाल रही हैं, जहां दाएं हाथ की दयालान हेमलता को गेंद को ड्राइव कर दिया, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के डीप कवर बाउंड्री की तरफ पहुंची एक और रन के लिए।
फुल लेंथ डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप और इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर अपने बल्ले को आगे लेकर आके गेंद को इन्होंने ड्राइव किया। गेंद जाती हुई वहां कवर बाउंड्री की तरफ एक और रन के लिए। तो ये अगली गेंद और आखिरी गेंद है इस छठे ओवर के अंदर। स्ट्राइक के ऊपर जो मौजूद नजर आ रहे हैं बल्लेबाज वह है दाएं हाथ की दयालान हेमलता और ये दौड़ने के लिए तैयार हैं आपको नैट्स की व ब्रंट इस ओवर की अंतिम गेंद के लिए और दौड़ने के लिए तैयार हैं ओवर द विकेट से नैट्स की व ब्रंट दाएं हाथ की दयालान हेमलता के लिए दौड़ने के लिए तैयार इस ओवर की अंतिम गेंद के लिए। ओवर का छठा ओवर चल रहा है और इस छठे ओवर की अंतिम गेंद के लिए तैयार हैं। दौड़ना शुरू कर रही हैं, ऑफ स्टंप के बाहर डाली हुई है फुल लेंथ डिलीवरी और फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर बल्लेबाज ने गेंद को ड्राइव किया कवर बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद को वहां डीप कवर बाउंड्री का फील्डर फील्ड कर पाती, थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन पूरा कर लिया और छह ओवरों का खेल भी जो है वो इस मैच के अंदर समाप्त हो चुका है। तो छह ओवर के खेल की समाप्ति के बाद Gujarat Giants की टीम पहुंची बावन रनों के ऊपर, बावन रनों के ऊपर एक विकेट छह ओवर के खेल के बाद। अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है तो आइए मैं आप लोगों को इस मैच का पूरा हाल बता दूं कि अब तक इस मैच के अंदर क्या कुछ बीता है। आज टॉस को जीता गुजरात की टीम ने और गुजरात की टीम ने टॉस को जीतने के बाद पहले बैटिंग करने का फैसला किया और आज के मैच में जब सलामी बल्लेबाजी में Laura Wolvaardt तेरह रन बनाकर आउट हुई चौदह गेंदों के ऊपर, उनके साथ सलामी बल्लेबाजी के अंदर बाएं हाथ की Beth Mooney उतरी जिन्होंने 25 रन बनाए चौदह गेंदों का सामना करके, जिसमें चार चौके और एक छक्का भी मारा। और हेमलता ने आठ गेंदों के ऊपर चौदह रन बनाए और कोई भी रन मुफ्त में इस मैच के अंदर नहीं मिला है। फॉल ऑफ विकेट्स के अंदर अठारह रन और एक विकेट आपको पहली विकेट गिरी थी केवल। हेली मैथ्यूज ने दो ओवर में ग्यारह रन दिए और एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के बाद शबनम इस्माइल ने अपने दो में सत्रह रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। साइका इशाक ने एक ओवर में ग्यारह रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट्स की व ब्रंट ने एक ओवर में तेरह रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। अब अगर मैं बात कर लेता हूं दोस्तों आने वाले बल्लेबाजों के नाम के बारे में, तो आइए जरा एक नजर डाल लेते हैं आने वाले बल्लेबाजों पे कौन कौन सी बल्लेबाज इसके बाद बैटिंग करने के लिए जो है वो Gujarat Giants की टीम की तरफ से उतरेंगी। तो गुजरात के पास अगली बल्लेबाज के रूप में जो बैटिंग करने उतरेंगी उनका नाम है द बाएं हाथ की फियोबी लिचफील्ड। बहुत अच्छे फॉर्म में है दोस्तों फियोबी लिचफील्ड।
लिचफील्ड के बाद बैटिंग करने उतरेंगी नंबर चार की पांच की पोजीशन के ऊपर ऐश गार्डनर। बहुत जबरदस्त बल्लेबाज हैं, बहुत लंबे लंबे छक्के मारती हैं ऐश गार्डनर। ऐश गार्डनर के बाद आपको नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगी फूलमाली, भारती फूलमाली नंबर छह के ऊपर खेलेंगी। नंबर सात पे आज स्नेह राणा, जिनको चोट लगी थी और अब स्नेह राणा का कमबैक हो रहा है, फाइनली अंत में हो रहा है, लेकिन हो तो रहा है स्नेह राणा का कमबैक। कैथरीन ब्राइस नंबर आठ की पोजीशन पे, नंबर नौ के ऊपर तनुजा कंवर और नंबर दस की पोजीशन के ऊपर मेघना सिंह और नंबर ग्यारह के ऊपर हम देखेंगे तो आपको मोहम्मद शबनम शकील जो हैं वो नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगे खेलती हुई। तो ये तो अब आने वाले बल्लेबाजों का नाम नजर आ रहा है आपको Gujarat Giants की टीम के लिए, लेकिन इस समय दोनों के बीच 19 गेंदों के ऊपर चौंतीस रनों की पार्टनरशिप हो चुकी है। Ishaq replaced by Pooja Vastrakar. Pooja Vastrakar जो कि तेज गेंदबाज हैं वो आ रही हैं नए ओवर की शुरुआत करने के लिए और ये पूजा वस्त्राकर की तरफ से पहली गेंद 134 मैचेस में 80 विकेटें ले चुकी हैं पूजा वस्त्राकर। बहुत खतरनाक तेज गेंदबाज मानी जाती हैं पूजा। पूजा वस्त्राकर, आइए देखते हैं नए ओवर की शुरुआत। पहली गेंद दाएं हाथ की दयालान हेमलता के लिए, फुलर लेंथ डिलीवरी, पुल कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, फील्डर मौजूद है उस तरफ एक रन के लिए। पूजा वस्त्राकर के लिए यह शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी और बहुत आसानी के साथ गेंद को इन्होंने पुल कर दिया था, लेकिन डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ गेंद पहुंची थी। जब तक इस गेंद को वहां डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते, इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर ये एक रन पूरा कर लिया है। भाई कौन जीतेगा मैच को, ये तो आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। इस सवाल का जवाब मैं ढूंढता हूं फिर आपको बताऊंगा मैच के बाद, ठीक है। अगली गेंद पूजा वस्त्राकर की दूसरी गेंद आ रही है बाएं हाथ की Beth Mooney के लिए। मूनी इस समय 25 रनों के ऊपर 15 गेंदों का सामना करने के बाद दाएं हाथ से ऑफ स्टंप के बाहर डाली हुई, बहुत ज्यादा बाहर ये गेंद थी, टप्पा खाने के बाद बहुत ज्यादा बाहर जा रही थी और अंपायर ने इसी के साथ ये एक और वाइड गेंद का इशारा जो है वो करार दिया है। तो एक और वाइड गेंद के साथ जो स्कोर नजर आ रहा है आपको हम देखेंगे तो चौवन रनों के ऊपर पहुंचा और चौवन रनों के ऊपर आपको एक विकेट इस मैच में हो गई हैं। अगली गेंद पूजा वस्त्राकर, और पूजा वस्त्राकर की अगर हम बात करते हैं तो आपको इस मैच में अपना पहला ही ओवर डाल रही हैं।
और ओवर द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए दोबारा से तैयार और स्ट्राइक के ऊपर जो मौजूद हैं बल्लेबाजी में वो हैं आपको दाएं हाथ की हेमलता। हेमलता के लिए इस ओवर की अगली गेंद पूजा वस्त्राकर की तरफ से आउटसाइड द ऑफ स्टंप, ये फुल लेंथ डिलीवरी और इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर ड्राइव कर दिया, गेंद जाते हुए सीधा कवर के पास। रन लेने का दोनों बल्लेबाजों के पास एक रन लेने का मौका है। Who is contracted and who is not, I don't decide or discuss that both Ishan and Iyer are in the mix. Stay fit and force the selectors to pick no one in out of this in contention. अच्छा, अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं और सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर मौजूद जो है वो Beth Mooney है। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को स्क्वायर कट कर दिया, गेंद जाते हुए डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी outside the off stump, back foot पे जाके बल्ले के बीचों बीच लेके इस गेंद को इन्होंने स्क्वायर कट कर दिया है। अगेन डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल गई चार रनों के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर जा रही थी और इस बाहर जाती हुई गेंद के ऊपर बल्ले के बीचों बीच गेंद टकरा के डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल गई है और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर चार रन बटोर लिए, लेकिन अगली गेंद के ऊपर यह सिंगल लेने में कामयाब हो गई हैं। अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर की गेंद और इस गेंद को पुल कर दिया फाइन लेग बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया था लेकिन फाइन लेग बाउंड्री के पास फील्डर मौजूद हैं और एक रन इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर पूरा कर लिया है। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार पूजा वस्त्राकर और पूजा वस्त्राकर की अंतिम गेंद और इस अंतिम गेंद पर दयालान हेमलता ने कदमों का इस्तेमाल करके स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल दिया। गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। तो फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर कदमों का इस्तेमाल करके गेंद की पिच तक पहुंच के सामने की तरफ गेंद को उठाकर मारा गया शॉट लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ और यह ओवर समाप्त हो चुका है। सात के बाद पैंसठ रन Gujarat Giants एक विकेट के नुकसान पे। India's next test match on September third week against Bangladesh. अच्छा, तो भारत का अगला टेस्ट मैच जो होगा बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे हफ्ते में होगा। ये चौके के साथ ओवर जो है वो समाप्त होता हुआ और सात ओवरों के खेल के बाद Gujarat Giants की टीम जो है वो अगर हम देखेंगे तो आप लोगों को इस मुकाबले में पैंसठ रनों के ऊपर पहुंच चुकी है एक विकेट के नुकसान के बाद।
तो सात ओवरों का खेल समाप्त हो चुका है, जहाँ अगले ओवर की शुरुआत और सामने स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है वो बाएँ हाथ की Beth Mooney नजर आ रही हैं, जो कि इकतीस रनों के ऊपर आज आक्रामक बल्लेबाजी मूनी के द्वारा। और मूनी की अगर हम बात करते हैं तो बहुत जबरदस्त प्रदर्शन करने में कामयाब रही हैं मूनी। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार और ये सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर मौजूद बाएँ हाथ की Beth Mooney हेली मैथ्यूज की पहली गेंद के ऊपर बहुत ही सुंदर शॉट खेला, गेंद सीधा बाउंड्री रोप्स की तरफ चार रनों के लिए। हेली मैथ्यूज की गेंद थी, बैकफुट पे गई बाएँ हाथ की Beth Mooney और बल्ले के बीचों बीच लेते हुए इस गेंद को पुल कर दिया और गेंद स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ और ये चार रन्स भी इस गेंद के ऊपर बटोर लिए हैं इन्होंने। ये चौके के साथ अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं दाएँ हाथ से राउंड विकेट से हेली मैथ्यूज की गेंद, लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद थी, टप्पा खाने के बाद बैकफुट पर जाके गेंद को पंच किया, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुँची कवर की दिशा में और बाकी का काम जो था वो कवर के फील्डर ने गेंद को फील्ड करते हुए वहाँ वापस कर दिया। रन लेने का कोई मौका इस ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर इनको नहीं मिलने वाला है। तो उनहत्तर रनों के ऊपर एक विकेट, सात ओवर दो गेंदों पर। एक और फ्लाइटेड डिलीवरी, पैरों पर डाली हुई गेंद को स्वीप कर दिया है, गेंद जाते हुए डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ एक रन के लिए। तो पैरों पर आती हुई गेंद थी स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, इस गेंद को स्वीप करके इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन भागकर पूरा कर लिया है। तो स्कोर जो है वो आपको सत्तर रनों के ऊपर पहुँचा और सत्तर रनों के ऊपर एक विकेट आपको इस मैच में। ये अगली गेंद के लिए तैयार दाएँ हाथ से हेली मैथ्यूज की ये गेंद, सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर जो मौजूद हैं वो आपको दयालान हेमलता हैं। दयालान हेमलता के लिए अगली गेंद लेग स्टंप की लाइन पर टप्पा खाने के बाद गेंद टर्न होकर अंदर की तरफ आई, सीधे बल्ले से गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल दिया लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ एक और रन के लिए। एक और रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया। स्कोर इकहत्तर रनों के ऊपर पहुँची ये टीम, इकहत्तर रनों के ऊपर एक विकेट। आखिरी की दो गेंदें इस आठवें ओवर के अंदर मौजूद हैं और सामने स्ट्राइक के ऊपर बाएँ हाथ की मूनी नजर आ रही हैं जो कि छत्तीस रनों के ऊपर खेल रही हैं और मूनी ने यह बहुत ही सुंदर शॉट लगाया, गेंद बाउंड्री रोप्स की तरफ, एक और चौका, एक और शॉट गेंद थी तेज गति की ऑफ स्टंप के बाहर, आखिरी समय के ऊपर बल्ले के मुँह को खोलकर डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ खेल दिया है ये चार रनों के लिए।
तो शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप के बाहर और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के डीप बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री की तरफ खेल दिया है और ये चार रन्स मिल गए हैं बाएं हाथ के मूनी के लिए। मूनी के इस चौके के साथ ही गुजरात पहुंची पचहत्तर रनों के ऊपर इस मैच में। अगली गेंद के लिए तैयार और सामने जो है वह स्ट्राइक के ऊपर मौजूद हैं बल्लेबाजी में मूनी। लेग स्टंप की लाइन पर फ्लाइटेड डिलीवरी लेग स्टंप की लाइन के ऊपर बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को सामने की तरफ पुश किया और बचा हुआ जो कार्य था वो मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया है। अगली गेंद, आखिरी गेंद के ऊपर भी सिंगल लेके स्ट्राइक इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया है और जो स्कोर नजर आ रहा है वो है आपको छिहत्तर रनों के ऊपर। छिहत्तर रनों के ऊपर एक विकेट आठ ओवर की समाप्ति के बाद। तो एक और ओवर समाप्त होता हुआ और एक और ओवर के समाप्ति के साथ बारह और ओवरों का खेल इस मैच के अंदर मौजूद नजर आ रहा है। पहली पारी के अंदर अगले बारह और ओवरों में कितने रन ये टीम बनाएगी, चलिए देखते हैं, क्योंकि अमनजोत कौर दूसरे छोर से आती हुई नई तेज गेंदबाज। तो अमनजोत कौर जो कि तेज गेंदबाज हैं, पूजा वस्त्राकर की जगह के ऊपर आपको इनको शामिल किया गया है नए छोर से गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद इस नए ओवर की शुरुआत के ऊपर ओवर द विकेट से सामने आपको बाएं हाथ की Beth Mooney तैयार। मूनी के लिए ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को ये स्क्वायर कट कर दिया डी पॉइंट बाउंड्री की तरफ, चार रन। ऑफ स्टंप के बाहर गुड लेंथ पर डाली हुई, ऑफ स्टंप के बहुत ज्यादा बाहर ये गेंद थी और गेंद जाते हुए डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ ये चार रनों के लिए। फुल लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप के बाहर, अपने फ्रंट फुट को निकाल के बल्ले के बीचों बीच लेके ये स्क्वायर कट कर दिया इन्होंने और गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल गई है पूरे के पूरे चार शानदार रनों के लिए। और इन चार रनों के साथ अस्सी रनों के ऊपर Gujarat Giants की टीम पहुंची एक विकेट के नुकसान के बाद इस खेल में। अमनजोत कौर पहली ही गेंद के ऊपर चौका खा चुकी हैं। सामने आपको बैटिंग पे जो मौजूद हैं वो हैं आपको स्ट्राइक के ऊपर दाएं हाथ की हेमलता और उनके साथ Beth Mooney round the wicket से ऑफ स्टंप के बाहर फुलर लेंथ डिलीवरी, अपने फ्रंट फुट, फ्रंट फुट को निकाल के गेंद को ड्राइव कर दिया, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के जाती हुई कवर बाउंड्री की तरफ पहला रन पूरा करेंगी। जब तक इस गेंद को डीप कवर बाउंड्री के पास से फील्डर वहां फील्ड कर पाती, थ्रो कर पाती, तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक और रन पूरा कर लिया है। ये फुल लेंथ डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप, अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से इस गेंद को इन्होंने ड्राइव कर दिया था और गेंद बल्ले पर टकराती हुई कवर बाउंड्री की तरफ निकल गई थी और ये पूरे के पूरे चार रन तो नहीं लेकिन एक रन जरूर बटोर लिया है अगली गेंद पर।
अगली गेंद के लिए तैयार दाएं हाथ की अमनजोत कौर। सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर दयालान हेमलता मौजूद हैं। एक शॉर्ट फाइन लेग पे फील्डर मौजूद, एक शॉर्ट बैकवर्ड स्क्वायर लेग पे fuller length delivery outside the off stump, inside out shot मारने की कोशिश, लेकिन किनारे को छोड़कर गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में। हेमलता के गेंद बल्ले का किनारा छोड़कर विकेट कीपर के पास पहुंची। सबसे ज्यादा रन बनाने वाली बल्लेबाज मेग लैनिंग, छह मुकाबलों में दो सौ इकसठ रन। स्मृति मंधाना छह मैचेस में दो सौ तिरालीस रन। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर अभी हम आपको बताएंगे कौन मौजूद हैं, लेकिन दाएं हाथ से अमनजोत कौर की अगली गेंद, fuller length delivery off stump पर शफल करके ऑन साइड में मारने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले के किनारे को छोड़कर विकेट कीपर के पास पहुंची है और विकेट कीपर यास्तिका भाटिया ने गेंद को पकड़ के, और ये स्टंप्स बिखेरने वाली थी, लेकिन बल्ले के किनारे को छोड़कर गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची। अंतिम की दो गेंदें अमनजोत कौर के इस ओवर में। यास्तिका भाटिया विकेट के पीछे बिल्कुल स्टंप से चिपक के खड़ी हुई हैं। हेमलता चौदह गेंदे इक्कीस बना के, एक और गेंद इनसाइड आउट शॉट, कवर के ऊपर से लॉफ्टेड शॉट, आउटफील्ड बहुत तेज है, रोक पाना नामुमकिन और गेंद चली जाएगी लॉन्ग ऑफ और कवर बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। फुल लेंथ डिलीवरी थी outside the off stump, good length पर टप्पा खाने के बाद और अंदर की तरफ आ रही थी। हमने बल्ले के बीचों बीच लेते हुए गेंद को कवर और एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से उठाकर ये मार दिया शॉट को चार रनों के लिए और ये बहुत ही सुंदर शॉट। इस सुंदर से शॉट के साथ ही Gujarat Giants 85 रनों के ऊपर पहुंचा एक विकेट के नुकसान पर। सत्रह गेंदों में पचासी रनों की फिलहाल पार्टनरशिप, माफ, सत्रह गेंदों में छब्बीसवें दयालन हेमलता पहुंच चुकी हैं। अगली गेंद गुडलेन पर हेमलता के लिए। हेमलता ने पैरों के ऊपर आती हुई गेंद को फ्लिक कर दिया ऑन साइड में, straight down the ground, long on boundary की तरफ एक रन के लिए। एक रन के साथ नौ ओवरों का खेल भी समाप्त हो चुका है। गुजरात छियासी रनों के ऊपर पहुंचा एक विकेट के नुकसान पर नौ ओवरों की समाप्ति के बाद। अमनजोत कौर ने अपने पहले ओवर में केवल दस रन दिए और अमनजोत कौर ने दस रन देके कोई सफलता भी हासिल नहीं की है पहले ही ओवर में। लेकिन गुजरात क्या बैटिंग कर रहा है आज, नौ दशमलव पांच छह रन प्रति ओवर के हिसाब से इनका रन रेट रहा है। तो बहुत ही जबरदस्त रन रेट नजर आता है आपको Gujarat Giants की टीम के लिए, जहां अगली गेंद को लेकर एमिलिया कर आ रही हैं। तो स्पिन गेंदबाज को पहली दफा इस मैच में लगाया जा रहा है एमिलिया कर।
क्योंकि आज के दिन पहली दफा आपको गेंदबाजी करने के लिए उतर रही हैं इस मैच में। और ये एमेलिया कर की पहली गेंद के ऊपर बैट्समैन तैयार नजर आ रही हैं। दाएं हाथ से ओवर द विकेट से दयालान हेमलता ने ये इनसाइड आउट शॉट, गेंद को कवर और inside out shot extra cover के ऊपर से उठाकर लॉफ्टेड शॉट मार के चौका बटोर लिया है। फ्लाइट दी हुई गेंद थी ऑफ स्टंप पर, अपने पैरों को आगे की तरफ निकाला, बल्ले के बीचों बीच लिया इन्होंने और गेंद को देखते ही देखते ये इनसाइड आउट शॉट कवर के ऊपर से मार के चार रन बटोर लिए हैं। तो एमेलिया कर की पहली ही गेंद के ऊपर आया चौका और इस चौके के साथ ही यहाँ अगली गेंद एमेलिया कर की, ये गूगली थी, टर्न होती हुई गेंद अंदर की तरफ आई, अंदर आती हुई गेंद को सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को पुश किया और बचा हुआ कार्य जो था वो गेंदबाज ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को फील्ड कर लिया है। वहां एमेलिया कर की अगली गेंद दयालान हेमलता को, वापस से दयालान हेमलता ने गेंद को लॉफ्ट कर दिया और गेंद सीधा हवा में खड़ी हो गई है। गेंद लॉन्ग ऑफ के ऊपर छह रन। गजब की टाइमिंग, गजब का प्लेसमेंट, किसी के पास कोई मौका ही नहीं इस गेंद को रोक पाने का। कदमों का इस्तेमाल करके गेंद की पिच तक पहुंची थी बल्लेबाज और गेंद की पिच तक पहुंच के कवर और लॉन्ग ऑफ के ऊपर से उठाकर ये लॉफ्टेड शॉट मार दिया और गेंद देखते ही देखते वहां लॉन्ग ऑफ के ऊपर छक्के के लिए चली गई है। हेमलता जल्दी आपको इतना अच्छा बैटिंग कर नहीं रही थी इस पूरे सीजन में, लेकिन आज इनको प्रमोट किया गया और जब आप नीचे के बल्लेबाज को भी ऊपर प्रमोट करते हैं तो कॉन्फिडेंस आ जाता है। और आज दयालान हेमलता ने दिखाया कि वो खिलाड़ी खराब नहीं है, मौके की बस बात है, मौका अगर ऊपर मिलेगा तो अच्छा खेल सकती हैं। बाकी अगली गेंद के लिए तैयार, ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद बैकफुट पे गई, कट कर दिया गेंद को डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ, एक और चौका मिल जाएगा। ऑफ स्टंप के बाहर ये थोड़ी सी शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी outside the off stump, back foot पे जाके इस गेंद को बल्ले के बीचों बीच लेके कट कर दिया था, स्क्वायर कट, और गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा निकल गई डीप बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री की तरफ और ये पूरे चार रन भी इस गेंद के ऊपर बटोर लिए हैं। अगली गेंद के लिए तैयार एमिलिया कर, बहुत महंगा ओवर एमिलिया कर का, ये चौदह रनों का महंगा ओवर अब तक साबित रहा है आपको इस मुकाबले के अंदर, ये सबसे महंगा ओवर अभी तक का रहा है। दाएं हाथ से एमिलिया कर की फ्लाइटेड डिलीवरी लेग स्टंप की लाइन पर बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लिया, गेंद जाती हुई वहां <clears throat> स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड, लेकिन जब तक इस गेंद को वहां straight down the ground long on boundary का फील्डर फील्ड कर पाता, थ्रो कर पाता, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भाग कर ये एक रन और पूरा कर लिया है।
तो पैरों पर आती हुई गेंद थी, टप्पा खाने के बाद टर्न होकर गेंद अंदर आ रही थी और इस अंदर आती हुई गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल के बल्लेबाज ने सामने की तरफ खेल के लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ खेल के ये एक रन बटोरा था और इस एक रन के साथ ओवर भी समाप्त हो चुका है। तो इस ओवर की समाप्ति के साथ जो स्कोर नजर आ रहा है वो है इस समय 101 रन्स और 101 रनों के ऊपर आपको इस खेल के अंदर एकमात्र विकेट जो है वो 10 ओवरों के खेल की समाप्ति के बाद गया है। तो 10 ओवरों के बाद 101 रन, रन प्रति ओवर के हिसाब से बात करते हैं तो दस दशमलव एक शून्य रन प्रति ओवर के हिसाब से इस मैच के अंदर जो वो टीम बैटिंग कर रही है फिलहाल के लिए। अगली गेंद नए ओवर की शुरुआत शबनम इस्माइल आ रही हैं। तो शबनम इस्माइल जो कि तेज गेंदबाज हैं, इस दूसरे छोर से आती हुई अपने पहले गेंद को लेकर। शबनम इस्माइल भी बहुत ही खतरनाक तेज गेंदबाज हैं, इस टीम की सबसे सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों में से एक हैं आपको ये शबनम इस्माइल। दाएं हाथ से दौड़ने के लिए तैयार नजर आ रही हैं। इस ओवर की पहली गेंद को लेकर आएंगी, पैरों पर आती हुई गेंद को फ्लिक कर दिया, गेंद बल्ले पर टकरा के जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री का फील्डर वहां फील्ड कर पाते, थ्रो कर पाते, तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है। तो पैरों पर डाली हुई गेंद थी और पैरों पर डाली हुई इस गेंद को बल्लेबाज ने ऑन साइड में खेला और जब तक इस गेंद को वहां फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन पूरा कर लिया है। अगली गेंद दाएं हाथ की शबनम इस्माइल। एक बार फिर Gujarat Giants की टीम अपना धमाल दिखा रही है अपनी बल्लेबाजी के साथ। कदमों का इस्तेमाल किया, ये ऑफ स्टंप के बहुत बाहर गेंद डाल दी थी इनके लिए, लेकिन फिर भी इस गेंद के ऊपर शॉट को मारा इन्होंने। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकराने के बाद जाती हुई वहां डीप कवर बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप कवर बाउंड्री के पास से फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है। तो ये शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी, ऑफ स्टंप के बाहर थी ये गेंद टप्पा खाने के बाद, और इस गेंद के ऊपर बहुत आसानी के साथ बल्लेबाज ने ये स्क्वायर कट करके डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ खेल के एक रन इन दोनों बल्लेबाजों ने बटोर लिया है। शबनम इस्माइल दाएं हाथ से दौड़ने के लिए तैयार हैं। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी, अपर कट करने की कोशिश, लेकिन गेंद इतनी ज्यादा शॉर्ट थी नहीं कि ये अपर कट कर पाती और जैसे तैसे अपने बल्ले को इन्होंने केवल लगा भर दिया है। गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची है डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप थर्ड मैन बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाता तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर ये एक रन प्राप्त कर लिया है।
तो शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी के ऊपर डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन बटोर लिया, जहां अगली गेंद को लेकर आ रही हैं तेज गेंदबाज शबनम इस्माइल। राउंड द विकेट से लेग स्टंप की लाइन पर तेज गति की गेंद पैरों के पास आ रही थी और पैरों पर आती हुई गेंद को अपने कलाइयों के सहारे गेंद को मोड़ दिया। गेंद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया था और जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के आसानी के साथ यह दूसरा रन भी प्राप्त कर लिया है। बहुत ही अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट इन दोनों बल्लेबाजों के बीच, जहां केवल एक रन मिलना चाहिए था इन दोनों बल्लेबाजों को, वहां पर इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर आराम से ये दो रन पूरे कर लिए हैं। राउंड द विकेट से अगली गेंद सामने बाएं हाथ की मूनी, जो कि अपना अर्धशतक पूरा कर चुकी हैं। मूनी अपने अर्धशतक से, माफ कीजिएगा, एक रन दूर है मूनी इस समय अपने अर्धशतक से। राउंड द विकेट से दाएं हाथ की बाएं हाथ की बल्लेबाज को ये गेंदबाजी करने के लिए दौड़ी। फुलर लेंथ डिलीवरी उठा कर मारा गया शॉट गेंदबाज की बाईं तरफ से, गेंद जाती हुई वहां लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाता तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर ये एक रन पूरा कर लिया है। और इसी के साथ आपको बताते चले इनका अर्धशतक भी पूरा हो चुका है Beth Mooney का। Beth Mooney का यह शानदार प्रदर्शन बल्लेबाजी के साथ बरकरार है। पिछले मैच में भी अर्धशतक, इस मैच में भी अर्धशतक, तो धीरे धीरे अपने फॉर्म को अच्छे से तलाश रही हैं ये और अगली गेंद को ओवर द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए तैयार नजर आ रही है। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी, गति का फायदा उठा के शबनम इस्माइल के गेंद को गाइड कर दिया विकेट कीपर के बगल से डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ, चार रन। ऑफ स्टंप पर डाली हुई गेंद थी, आखिरी समय के ऊपर अपने बल्ले के मुंह को खोलकर गाइड कर दिया था इन्होंने और गेंद डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ निकल के चले गई और ये पूरे चार रन प्राप्त हो गए। दस रन कुल मिला के आपको इस ओवर के अंदर जो है वो आए हैं। लेकिन बहुत ही सुंदर शॉट, तेज गति की गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने आखिरी समय के ऊपर अपना बल्ला लगा के डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ खेल दिया था और डीप थर्ड वन बाउंड्री के फील्डर जब तक इस गेंद को बाउंड्री के करीब से फील्ड करके थ्रो करती तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर आराम से जो है वो चार रन बटोर लिए थे, क्योंकि गेंद सीमा रेखा के बाहर निकल गई थी इस वजह से। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार। और गेंदबाजी में अगर हम देखते हैं पूजा वस्त्राकर वापस आ रही हैं अपने अगले ओवर की शुरुआत करने के लिए। और पूजा वस्त्राकर की हम बात कर रहे थे, तो पूजा वस्त्राकर आपको ये अपना दूसरा ओवर डालने आ रही हैं। तो पूजा वस्त्राकर की ये पहली गेंद आ रही है और पूजा वस्त्राकर की ये पहली गेंद के ऊपर बाएं हाथ की Beth Mooney को ओवर द विकेट से और ये गेंद को स्कूप कर दिया फाइन लेग बाउंड्री के ऊपर दर्शकों में छह रनों के लिए। लेग स्टंप की लाइन पर तेज गेंद थी पैरों के पास और अपने फ्रंट फुट को निकाल के गेंद को स्कूप कर दिया बल्लेबाज ने और गेंद बल्ले पर टकरा के फाइन लेग बाउंड्री के ऊपर से गेंद उड़ती हुई निकल के चले गई और ये गेंद जाके गिरी है सीधा दर्शकों में छह रनों के लिए। गजब का स्कूप शॉट मारा आपने, पूरे ताकत का इस्तेमाल तो नहीं किया लेकिन गति के ताकत का जरूर इस्तेमाल किया। गेंद को थर्ड मैन बाउंड्री के ऊपर उठा कर मार के ये छह रन बटोर लिए इन्होंने। जहां पूजा वस्त्राकर की अगली गेंद आ रही है सामने आपको बैटिंग क्रीज के ऊपर बाएं हाथ की Beth Mooney के लिए ओवर द विकेट से ऑफ स्टंप के बाहर डाली हुई है फुल लेंथ डिलीवरी। टप्पा खाने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकली, अपने फ्रंट फुट पर आकर गेंद को सीधे बल्ले से स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल दिया इन्होंने। पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया था लेकिन जब तक इस गेंद को डीप पॉइंट बाउंड्री के करीब से फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाती, एक रन पूरा करने के साथ इन दोनों ने मिलकर सौ रनों की जो पार्टनरशिप थी वो इसी बीच पूरी कर ली है इस खेल में। <clears throat> सौ रनों की पार्टनरशिप इन दोनों के बीच यहां हो चुकी है। क्या बल्लेबाजी की है इन दोनों ने मिलकर, बहुत जबरदस्त क्रिकेट खेलकर जो है वो दिखाई है इस मैच में। जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं ओवर द विकेट से लेग स्टंप की लाइन पर पैरों के पास ये गेंद थी और पैरों पर आती हुई इस गेंद को बल्लेबाज ने अपने कलाइयों के सहारे गेंद को ऑन साइड में मोड़ दिया। गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ और एक रन और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागते हुए जो वो पूरा कर लिया है। 119 रनों के ऊपर यह टीम पहुंची और 119 रनों के ऊपर फिलहाल के लिए अगर हम देखते हैं तो आपको एकमात्र विकेट अपने अर्धशतक से तीन रन दूर है, दो रन। अगली गेंद Beth Mooney को पूजा वस्त्राकर की एक और गेंद के ऊपर एक और छक्का पहुंचा दिया है। बहुत ही खराब गेंदबाजी पूजा वस्त्राकर की तरफ से और मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों की तरफ से ये छक्के पे छक्के आ रहे हैं। एक सौ इक्कीसवां छक्का इस कंपटीशन का आता हुआ मूनी के लिए लेग स्टंप की लाइन के ऊपर गेंद थी। गोल्डन पर टप्पा खाने के बाद ऑफ स्टंप पर शफल करके बल्लेबाज इस गेंद को स्कूप कर देंगे फाइन लेग बाउंड्री के ऊपर से और गेंद सीधा पहुंच गई दर्शक दीर्घाओं में एक और छक्के के लिए। ये दूसरा छक्का इस ओवर का आता हुआ। और अभी हम गेंदबाजी की बात ही कर रहे थे कि इतनी खराब गेंदबाजी होगी तो काम कैसे चलेगा, क्योंकि दो छक्के इस ओवर में पड़ चुके हैं।
लेकिन शॉट जो लगाया इन्होंने वो उससे भी जबरदस्त था। तारीफ तो भाई शॉट की करनी पड़ेगी क्योंकि वो गति का इस्तेमाल कर रही हैं। लेग स्टंप की लाइन पर गेंद लेग स्टंप के बाहर गई Beth Mooney, इस गेंद को पुल कर दिया मूनी ने, गेंद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को वहां डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ से फील्ड करके थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भाग कर ये एक रन और पूरा कर लिया है। दो छक्के आ गए हैं। दो छक्के आने के बाद जो स्कोर है वो इस समय 127 रनों के ऊपर यह टीम पहुंच चुकी है और ये अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार है पूजा वस्त्राकर। अंतिम गेंद दाएं हाथ की हेमलता को गोल्डन पर डाली हुई गेंद, टप्पा खाने के बाद बिल्कुल सीधा शॉट लगाया बल्लेबाज ने। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ पहुंची। जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑफ का फील्डर फील्ड कर पाती, थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन पूरा कर लिया और ये ओवर भी जो है वो हम देखेंगे तो समाप्त हो चुका है। तो 121 रनों के ऊपर यह टीम पहुंची, 127 रनों के ऊपर एक विकेट के नुकसान पर 12वें ओवर का जो खेल था वो इसी बीच समाप्त हो चुका है। पूजा वस्त्राकर ने इस ओवर में 16 रन दिए। जी हां, 16 रन। कल दोस्तों Delhi Capitals और बैंगलोर की टीमें आमने सामने होंगी। एक तरफ स्मृति मंधाना होंगी और दूसरी तरफ आपको स्मृति मंधाना के सामने होने वाली है मेग लैनिंग की टीम, जहां गेंदबाजी में अगले ओवर की शुरुआत और अगले ओवर की शुरुआत करने के लिए दाएं हाथ के तेज गेंदबाज नैट स्कीवर ब्रंट जो है वो वापस आ रही हैं। तो पहली गेंद नैट स्कीवर ब्रंट की तरफ से, सामने आपको बैटिंग क्रीज के पास दाएं हाथ की दयालान हेमलता जो है वो बैटिंग क्रीज के ऊपर मौजूद नजर आ रही हैं। हेमलता अपने अर्धशतक के बहुत करीब नजर आ रही हैं। अर्धशतक इनका पूरा होता हुआ पैरों पर डाली हुई गेंद को फ्लिक कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर और ये सिंगल के साथ ही इनका अर्धशतक पूरा। टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर दयालान हेमलता ने इस वुमेन्स प्रीमियर लीग में अपना अर्धशतक फाइनली ऊपर बैटिंग करके पूरा किया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में ये इनका दसवां अर्धशतक पूरा होता हुआ। पैरों पर डाली हुई फुल लेंथ डिलीवरी थी और इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर बल्लेबाज ने ऑन साइड में गेंद को फ्लिक करके इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन बटोर कर पूरा करके 128 पे गुजरात को पहुंचा दिया, लेकिन ये खुद आपको 50 रनों के ऊपर पहुंच चुकी हैं। Nat Sciver Brunt round the wicket से fuller length delivery, straight drive, गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ, पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑन बाउंड्री के फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भाग कर ये एक और रन पूरा कर लिया है।
भाई कल कौन जीत, कल कौन खेलेगा? बैंगलोर और दिल्ली का मुकाबला है भाई कल। बैंगलोर और दिल्ली आमने सामने होंगी कल इसी ग्राउंड के ऊपर। दिल्ली कल यूपी के खिलाफ हार गई, जीता हुआ मुकाबला आपको दिल्ली की टीम जो है वो कल के दिन हार गई थी। दिल्ली की टीम लग रहा था यूपी के खिलाफ कि कल मैच जीत जाएगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। फुल टॉस गेंद स्क्वायर के ऊपर फ्लैट छक्का, गजब की ये हिट मारी बल्लेबाज ने। पैरों पर डाली हुई ये गेंद थी, अपने फ्रंट फुट को निकाल के गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर से लॉन्च कर दिया और दयालान हेमलता ने गेंद को पहुंचाया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर। इस लो फुल टॉस के ऊपर छह रन। नैट्स की व ब्रंट अपना तीसरी गेंद के ऊपर यह पहला छक्का खा गई हैं। स्कोर Gujarat Giants का 136 रन। अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर full length delivery, almost yorker थी, लेकिन लो फुल टॉस बना लिया लंबे स्ट्राइड के साथ दाएं हाथ की हेमलता ने। हेमलता ने गेंद को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर एक रन पूरा कर लिया है। फास्टेस्ट 50 किरण प्रभु नवगिरे ने बनाए थे 25 गेंदों के ऊपर मुंबई के खिलाफ। और उसके बाद सबसे तेज आपको हम देखेंगे तो Beth Mooney नंबर दो पे मौजूद हैं। राउंड द विकेट से पैरों पर आती हुई गेंद ऑन साइड में गेंद को फ्लिक करने की कोशिश, बल्ले पे गेंद लगी फाइन लेग बाउंड्री की तरफ, उस तरफ फील्डर मौजूद है। जब तक इस गेंद को अमनजोत कौर, माफ कीजिएगा Humaira Kazi fine leg boundary की तरफ जाके अपनी बाईं तरफ ड्राइव लगा के गेंद को फील्ड करती, थ्रो करती, ये इन दोनों बल्लेबाजों ने लेग बाई के रूप में ये दो रन पूरे कर लिए हैं। तो नैट्स की व ब्रंट की पैरों पर डाली हुई गेंद को फ्लिक करके इन दोनों बल्लेबाजों ने दो रन बटोर लिए हैं। भाई आप थकते नहीं हो? थकते हैं भाई। <laughs> डीप कवर बाउंड्री की तरफ खेला, रन आउट नहीं होंगी। थर्ड अंपायर के पास जरूर गई हैं, लेकिन चेक किया जा रहा है कि आपको ये रन आउट है या नहीं है। डीप कवर बाउंड्री की तरफ इस शॉट को खेला था बल्लेबाज ने, गेंद बाउंड्री रोप्स की तरफ पहुंची। जब तक इस गेंद को बाउंड्री के पास से फील्डर इस गेंद को फील्ड करके थ्रो करती विकेट कीपर की तरफ, तब तक बल्लेबाज ऐसा लग रहा है कि क्रीज के अंदर पहुंच चुकी हैं। तो ये नॉट आउट का फैसला आ जाएगा क्योंकि बहुत लेट थ्रो किया वहां पे बाउंड्री के करीब से फील्डर ने। अगर थोड़ा सा और जल्दी थ्रो आ जाता तो हो सकता था कि आपको यहां विकेट मिल जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर ये दो रन पूरे करके ये ओवर समाप्त कर दिया है। अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है तो वीडियो को आप लोग भी फटाफट लाइक कर दीजिएगा, लाइक करने के बाद सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बटन को जरूर दबा दीजिएगा। आइए जान लेते हैं कि इसके बाद कौन-कौन से बैटिंग जो है वो बल्लेबाजी में मौजूद नजर आ रहे हैं।
दोस्तों, आने वाले बल्लेबाजों के ऊपर अगर हम एक नजर डाल लेते हैं Gujarat Giants की टीम में, तो अगली बल्लेबाज जो आएंगी Gujarat Giants की टीम की तरफ से दाएं हाथ की एशली गार्डनर खेलेंगी। इसके बाद बैटिंग करने आने वाली हैं एशली गार्डनर। एशली गार्डनर के बाद आपको बैटिंग करने के लिए उतरेंगे दाएं हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ऑलरेडी खेल रही हैं। फियोबी लिचफील्ड आएंगे बैटिंग में। फियोबी लिचफील्ड के बाद आपको फूलमाली भारती जो है वो नंबर छह की पोजीशन पे खेलेंगी। फूलमाली भारती के बाद आपको नंबर सात की पोजीशन पे स्नेह राणा खेलने वाली हैं। नंबर आठ की पोजीशन पे कैथरीन ब्राइस नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर नौ की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की तनुजा कंवर नजर आएंगी खेलती हुई। नंबर दस की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगे मेघना सिंह और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर नजर आएंगे मोहम्मद शबनम शकील। मुंबई की टीम एक बार मैं आप लोगों को फटाफट दिखा दूं तो मुंबई की टीम में यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज ओपनिंग करेंगी। तीन पर आपको नजर आएंगे खेलती हुई नैट स्कीवर ब्रंट। चार नंबर पे हरमनप्रीत कौर, पांच नंबर पे एमिलिया कर, नंबर छह के ऊपर पूजा वस्त्राकर, सात नंबर पे अमनजोत कौर, नंबर आठ के ऊपर एस साजना, नौ पे शबनम इस्माइल, नंबर दस के ऊपर आपको हुमैरा काजी और नंबर ग्यारह पे साइका इशाक। तो ये है आप लोगों को दोनों ही टीमों की आने वाले बल्लेबाजों की सूची और ये इस मैच के अंदर दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन नजर आ रही है। नैट स्कीवर ब्रंट का पिछला ओवर बहुत महंगा साबित हुआ, लेकिन उस महंगे ओवर की समाप्ति के बाद अब पारी का चौदहवां ओवर जो है वो शुरू होने जा रहा है। देखते हैं आपको इस ओवर में कौन आ रहा है गेंदबाजी करने के लिए, क्योंकि मुंबई के पास जो ऑप्शंस हैं गेंदबाजी में वो अगर मैं आपको बताऊं तो हेली मैथ्यूज का एक ओवर, शबनम इस्माइल का एक ओवर, साइका इशाक के तीन ओवर्स, नैट स्कीवर ब्रंट के दो ओवर, पूजा वस्त्राकर का दो ओवर, एमेलिया कर का केवल कप्तान ने एक ही ओवर का इस्तेमाल किया। मुझे लगता है कि एमेलिया कर को कप्तान इस्तेमाल में लेकर आ सकती हैं, क्योंकि एमेलिया कर एक बहुत अच्छी ऑप्शन साबित हो सकती हैं यहाँ मुंबई इंडियंस की टीम के लिए। देखते हैं कप्तान उनका इस्तेमाल करेंगी भी या नहीं करने वाली हैं। हो सकता है कि कप्तान ना करें क्योंकि पहले ओवर में थोड़ी ज्यादा मार खा गई हैं गेंदबाजी में, इसी वजह से। बाकी एस साजना, तो एस साजना, सजीवन साजना इनका पूरा नाम है और सजीवन साजना की पहली गेंद आ रही है दाएं हाथ से, राउंड द विकेट से क्लीन बोल्ड कर दिया है Beth Mooney को।
अभी हम बात ही कर रहे थे कि साजना को लेकर आना चाहिए और साजना ने पहली ही गेंद के ऊपर बाएं हाथ की Beth Mooney को राउंड द विकेट से तेज गति की गेंद डाली। बैकफुट पे गई मूनी और बैकफुट पे जाके मूनी ने इस गेंद को पुल करने की कोशिश की, लेकिन गेंद जाकर सीधा स्टंप्स के ऊपर टकरा गई है और Beth Mooney छियासठ रन बना के पैंसठ गेंदों का सामना करने के बाद अपनी विकेट गंवाकर वापस पवेलियन लौट रही हैं। बोल्ड हो गई हैं आपको Beth Mooney इस मैच में छियासठ रनों के ऊपर 35 गेंदों का सामना करके। लेकिन अगली बल्लेबाज नंबर चार की पोजीशन के ऊपर एक बाएं हाथ की बल्लेबाज के आउट होने के बाद एक बाएं हाथ की और बल्लेबाज फियोबी लिचफील्ड जो हैं वह आ सकती हैं बैटिंग में, ऐसा लग रहा है। जी हाँ, फियोबी लिचफील्ड को कप्तान ने उतारा है नंबर चार की पोजीशन के ऊपर और देखते हैं फियोबी लिचफील्ड का कैसा रहता है प्रदर्शन इस मुकाबले में। फियोबी लिचफील्ड के लिए एस साजना की गेंद लेग स्टंप की लाइन पर पैरों पर आती हुई गेंद अपने कलाइयों का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया। गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल के दोनों बल्लेबाजों ने एक रन पूरा कर लिया। 121 रनों की जो पार्टनरशिप थी बासठ गेंदों के ऊपर वो समाप्त हुई इस मैच में। तो आप लोग भी एक बार फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपने लाइक नहीं किया है तो। लाइक करने के बाद सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए नोटिफिकेशन के बटन को, क्योंकि अगली गेंद साजना की तरफ से दाएं हाथ से हेमलता को short of length delivery pull कर दिया स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। चार रन दयालान हेमलता के बल्ले से आता हुआ बहुत ही सुंदर पुल शॉट साजना के इस सुंदर से गेंद के ऊपर उतना ही सुंदर शॉट लगाया दयालान हेमलता ने। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी, बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लिया और गेंद को पुल करके स्क्वायर लेग और डीप मिड विकेट बाउंड्री के बीच में से गेंद को खेल दिया चार रनों के लिए। पहला शतक क्या आएगा दयालन हेमलता का? साजना की गेंद कट कर दिया डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ, हेमलता का एक और चौका। छोटी गेंद थी ऑफ स्टंप पर, दयालान हेमलता बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लिया दयालान हेमलता ने और गेंद को बैकवर्ड पॉइंट और पॉइंट के बीच में से ये स्क्वायर कट कर दिया है डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ और ये चार रन बटोर लिए। पहले दो गेंदों में दो चौके। ओवर द विकेट से ये गेंद flighted delivery inside out shot cover के पास कैच छूट गया वहां पे। जब तक इस गेंद के ऊपर फील्ड करती डीप कवर बाउंड्री के पास है, इन दोनों बल्लेबाजों ने दूसरा रन पूरा करने की कोशिश की लेकिन पूरा करने में कामयाब नहीं हो पाई। फ्लाइटेड डिलीवरी थी साजना की, इनसाइड आउट शॉट मारने का प्रयत्न किया गया, लेकिन हरमनप्रीत कौर गेंद के पीछे भाग रही थी, गेंद उनके थोड़ी आगे गिर गई और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन पूरा कर लिया। गुजरात डेढ़ सौ रनों के ऊपर। साजना की गेंद फियोबी लिचफील्ड के लिए ऑफ स्टंप के बाहर बैकफुट पे गई, पंच किया गेंद को कवर के पास हरमनप्रीत कौर के पास। हरमनप्रीत कौर ने अपनी बाईं तरफ जाके गेंद को फील्ड कर लिया। ओवर समाप्त। चौदह के बाद 150 Gujarat Giants run rate दस दशमलव सात एक रन प्रति ओवर के हिसाब से चलता हुआ इस मुकाबले में। बहुत ही जबरदस्त रन रेट चल रहा है आपको इस खेल के अंदर, और अगर इसी हिसाब से आपको इस मैच के अंदर रन्स रहेंगे तो उम्मीद तो है कि आपको 200 के पार पहुंच जाएगी ये टीम। और दयालान हेमलता से दोस्तों हमें तो पूरी उम्मीद है कि आज अपना पहला शतक और वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये पहला शतक पूरा हो सकता है अगर दयालान हेमलता टिक जाएं तो। बस यही है कि दयालान हेमलता अंत तक खेल जाएं तभी जाके कुछ पॉसिबल है। साइका इशाक अपने दूसरे ओवर की शुरुआत करने के लिए आ रही हैं। साइका इशाक का ये दूसरा ओवर शुरू होने जा रहा है। राउंड द विकेट से बाएं हाथ की बल्लेबाज फियोबी लिचफील्ड के लिए फ्लाइटेड डिलीवरी लेग स्टंप की लाइन पर पैरों पर आती हुई गेंद थी। पैरों पर आती हुई गेंद को अपने फ्रंट फुट पर आके सीधे बल्ले से गेंद को सामने की तरफ खेल दिया है बल्लेबाज ने। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ पहुंची और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन और जो वह पूरा कर लिया है। इस गेंद के ऊपर इन दोनों बल्लेबाजों ने सिंगल जो है वह रोटेट कर लिया है। गुजरात एक सौ इक्यावन रनों के ऊपर पहुंचा और ये अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार साइका इशाक। सामने दाएं हाथ की हेमलता को एक और फ्लाइटेड डिलीवरी लेग स्टंप की लाइन पर टर्न होती हुई गेंद अंदर की तरफ आई और गेंद को सीधे बल्ले से स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेलकर एक रन इन दोनों बल्लेबाजों ने बटोर कर पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। इस मैच को छोड़ के ज्यादा मैचेस अब इस सीजन में नहीं बचे हुए हैं, लेकिन अगली गेंद को हवा में लॉफ्ट कर दिया फियोबी लिचफील्ड ने, पीछे फील्डर मौजूद और ये एक और विकेट मिलती हुई साइका इशाक को। फ्लाइटेड डिलीवरी थी, लंबा शॉट मारने की कोशिश बल्लेबाज फियोबी लिचफील्ड के बल्ले से, लेकिन गेंद बल्ले पे जिस तरीके का ये संपर्क चाहती थी उस तरीके का हुआ नहीं और जो कवर की दिशा में हरमनप्रीत कौर कप्तान खड़ी थी, हरमनप्रीत कौर ने कोई गलती नहीं की कप्तान ने और एक शानदार कैच पकड़ के साइका इशाक ने यह पहली विकेट निकाल दी है फियोबी लिचफील्ड की।
तो ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद के ऊपर इनसाइड आउट शॉट मारने का प्रयत्न किया गया, लेकिन कवर की दिशा में एकमात्र फील्डर मौजूद थी और कवर के फील्डर ने वहां कोई गलती नहीं की। एक बहुत ही आसान सा कैच पकड़ के इस खिलाड़ी को जो है वो कर दिया है चलता। तो एक सौ बावन रनों के ऊपर यह तीसरी विकेट गिरती हुई Gujarat Giants की टीम के लिए मुंबई इंडियंस के खिलाफ। MI versus GG, Mumbai Indians बनाम Gujarat Giants, मैच नंबर 16 और एशली गार्डनर नंबर 5 की पोजीशन के ऊपर आ गई हैं Gujarat Giants की टीम की तरफ से बल्लेबाजी करने के लिए। ऐश गार्डनर बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं, लंबे लंबे शॉट मारना पसंद करती हैं गार्डनर। बाएं हाथ से आई इस आ, इस साइका इशाक की गेंद और शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी को सीधे बल्ले से बैकफुट पे जाके straight down the ground long off boundary की तरफ खेल दिया एक रन के लिए। और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है। Gujarat Giants versus Mumbai Indians, GG versus MI, और ये मुकाबला मुंबई इंडियंस और Gujarat Giants के बीच चल रहा है। आपको कहाँ गुजरात के आ, दिल्ली के फिरोज शाह कोटला या Arun Jaitley Stadium हम कह सकते हैं, Arun Jaitley Stadium के अंदर, जहां अगली गेंद साइका इशाक की और हेमलता ने इस गेंद को पैरों पर आती हुई गेंद को स्वीप कर दिया। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ गई एक और रन के लिए। <clears throat> अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं और ये अंतिम गेंद बाएं हाथ की दाएं हाथ की ऐश गार्डनर के लिए। Full length delivery leg stump के ऊपर टप्पा खाई, टर्न हुई, गेंद अंदर की तरफ आई, सीधे बल्ले से गेंद को सामने की तरफ वापस पुश किया है इन्होंने और रन लेने का कोई भी मौका इस गेंद के ऊपर इनको नहीं मिलेगा। एक और ओवर जो है वो समाप्त हो चुका है। यहाँ एक और ओवर की समाप्ति के साथ स्कोर होता हुआ है एक सौ चौवन रन। एक सौ चौवन रनों के ऊपर आपको तीन विकेटें पंद्रह ओवरों की समाप्ति के बाद इस खेल में। एक और ओवर की समाप्ति पर Gujarat Giants एक सौ चौवन रनों के ऊपर तीन विकेटों के नुकसान के बाद, जहां गेंदबाजी करने के लिए आप लोगों को दूसरे छोर से देखते हैं किसका इस्तेमाल करती हैं। कप्तान हरमनप्रीत कौर के पास बहुत ऑप्शंस है। अभी एमेलिया कर के भी बहुत सारे ऑप्शंस पड़े हुए हैं। एमिलिया कर के पास गेंदबाजी के अंदर हम देखेंगे तो तीन ओवर्स बचा हुआ है, लेकिन नए ओवर की शुरुआत आपको करेंगी एस साजना, जिन्होंने अभी अभी बहुत अच्छा ओवर कंप्लीट किया था। पहली गेंद तेज गेंदबाज पूजा वस्त्राकर, पहली गेंद short of length delivery outside the off stump Pooja Vastrakar के लिए, पूजा वस्त्राकर की ये गेंद ऑफ स्टंप के बाहर शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी के ऊपर स्क्वायर कट करने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर सीधा विकेट कीपर के दस्ताने में पहुंची। बाकी का काम विकेट के पीछे विकेट कीपर ने इस गेंद को वहां फील्ड कर लिया है।
अगली गेंद के लिए तैयार दाएं हाथ से पूजा वस्त्राकर, कदमों का इस्तेमाल, स्क्वायर कट, पॉइंट के ऊपर से लॉफ्ट कर दिया डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर दाएं हाथ की दयालान हेमलता कदमों का इस्तेमाल करके इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिश कर रही थी पहले, लेकिन जैसे ही देखा कि गेंदू बिल्कुल ऊपर की तरफ है, वैसे ही कदमों का इस्तेमाल करके पॉइंट के ऊपर से गेंद को इन्होंने लॉन्च कर दिया और गेंद डीप पॉइंट बाउंड्री के बाहर निकल के चली गई है और ये पूरे चार रन्स भी इस गेंद के ऊपर प्राप्त हो गए हैं। पूजा वस्त्राकर की गेंद सामने की तरफ उठाकर मारा गया शॉट, बल्ले पे गेंद टकराने के बाद लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ जाती हुई और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन मात्र पूरा कर लिया है। तो शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी के ऊपर कदमों का इस्तेमाल करके सामने की तरफ सीधा शॉट मार के इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन पूरा कर लिया है और एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट किया। सामने ऐश गार्डनर, पूजा वस्त्राकर की गेंद स्टंप्स के ऊपर और ये क्लीन बोल्ड, डंडों को उखाड़ दिया है पूजा वस्त्राकर ने एशली गार्डनर का। एशली गार्डनर उधर बोल्ड आउट हो जाएंगी। फुल लेंथ डिलीवरी थी पूजा वस्त्राकर की तरफ से, सामने की तरफ खेलने का प्रयास, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच उधर कोई संपर्क नहीं हुआ और गेंद जाकर सीधा विकेटों के ऊपर टकरा गई है और यहाँ क्लीन बोल्ड हम जैसे कहते हैं वो क्लीन बोल्ड आउट हो गई हैं आपको यहाँ ऐश गार्डनर। तो ऐश गार्डनर एक रन बनाकर आउट होकर वापस पवेलियन की जो राह है वो नाप चुकी हैं। एक सौ उनसठ रनों के ऊपर चौथा विकेट Gujarat Giants की टीम के लिए इस मैच के अंदर गिरता हुआ और Gujarat Giants की टीम इस समय चौथा विकेट इस मैच के अंदर गंवाती हुई नजर आ रही है। बहुत बड़ी विकेट गई आपको वहां पूजा वस्त्राकर की इस चौथी गेंद के ऊपर दाएं हाथ की एशली गार्डनर बोल्ड आउट हो गई हैं। अंत की दो गेंदें और मौजूद हैं। सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर नई बल्लेबाज भारती फूलमाली आ रही हैं। नाम तो बड़ा जबरदस्त है भारती फूलमाली। तो फूलमाली बैटिंग करने के लिए उतर गई हैं और फूलमाली आपको नंबर छह की पोजीशन के ऊपर 67 मैचेस इक्यानवे का स्ट्राइक रेट इनका है और अच्छी बल्लेबाज आपको भारती फूलमाली मानी जाती हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में डोमेस्टिक मैचेस में तो अच्छा प्रदर्शन करती हैं। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार बाएं हाथ से पूजा वस्त्राकर की outside the off stump full length delivery, run out का बहुत अच्छा मौका, लेकिन गवा दिया है वहां रन आउट करने का मौका। फूलमाली ने गेंद को हल्के हाथों से खेल के बैकवर्ड पॉइंट की तरफ खेला था, लेकिन बैकवर्ड पॉइंट के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया। रन लेने का कोई भी मौका इस गेंद के ऊपर नहीं मिलने वाला है।
अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं दाएं हाथ से पूजा वस्त्राकर की ये अंतिम गेंद और इस अंतिम गेंद के लिए दोबारा से तैयार ऑफ स्टंप के बाहर ये गुड लेंथ पर डाली हुई गेंद, टप्पा खाने के बाद गेंद एंगल बनाती हुई और बाहर जा रही थी और जब तक इस गेंद को डीप थर्ड वन बाउंड्री के फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन पूरा कर लिया। यह ओवर जो है वह समाप्त हो चुका है और 16 ओवरों के खेल की समाप्ति के बाद Gujarat Giants की टीम 160 रन, 160 रनों के ऊपर आपको बता दें कि चार विकेटें जो हैं इस मैच में ऑलरेडी हो चुकी हैं। तो एक और विकेट आपको यहां पर इस मुकाबले के अंदर गया और छह रन आपको पारी के सोलहवें ओवर के अंदर से आए हैं। अगली गेंद, अगली गेंद पूजा वस्त्राकर के तीसरे ओवर की समाप्ति के बाद नए ओवर की शुरुआत। तो नए ओवर की शुरुआत और गेंदबाजी में आपको बताते चलें कि कप्तान जो है यहां से किसको लेकर आ रही हैं उसके बारे में बताएंगे, लेकिन अगर इसी हिसाब से 10 रन प्रति ओवर के हिसाब से 200 बनेंगे, 12 रन प्रति ओवर के हिसाब से 208 बनेंगे और 14 रन प्रति ओवर के हिसाब से 214 रन बनेंगे। तो नए ओवर की शुरुआत और नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद fuller length delivery outside the off stump, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर की तरफ जा रही थी, गेंद बल्ले पर टकरा के डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ पहुंची और जब तक इस गेंद को डीप पॉइंट बाउंड्री का फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाते, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन पूरा कर लिया है। तो एक रन के साथ 161 रन, चार विकेटों के नुकसान के बाद Gujarat Giants की टीम 16 ओवर और एक गेंद की समाप्ति जो है वो ऑलरेडी हो चुकी है इस मैच में। अगली गेंद शबनम इस्माइल की, शबनम इस्माइल की इस ओवर की दूसरी गेंद आ रही है ओवर the wicket से। सामने आपको दयालान हेमलता तैयार लेग स्टंप की लाइन पर, लेग स्टंप के बाहर जाके बल्लेबाज ने इनसाइड आउट शॉट, हेमलता ने गेंद को उठाकर मार दिया डीप कवर बाउंड्री की तरफ और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। तो एक रन के साथ ही जो स्कोर नजर आ रहा है यहाँ एक सौ बासठ रन और एक सौ बासठ रनों के ऊपर आपको चार विकेटें हो गई हैं इस मुकाबले में।
अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार, धीमी गति की गेंद, स्क्वायर कट किया बैकवर्ड पॉइंट पर एक रन के लिए। तो ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर की इस गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने बैकवर्ड पॉइंट की दिशा में खेला था और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन पूरा कर लिया और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। तो स्कोर नजर आ रहा है एक सौ तिरसठ रन, एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर आपको पांच विकेटें हो गई हैं। अगली गेंद शबनम इस्माइल की, दयालन हेमलता बड़ा शॉट मारने गई लेकिन गेंद बल्ले पर लगी और गेंद सीधा फील्डर के हाथों में गिरती हुई ये पांचवी विकेट Gujarat Giants की टीम की। दयालान हेमलता जो कि इस बार ऑफ स्टंप के बाहर फुल लेंथ डिलीवरी तो नहीं थी, गुड लेंथ पर टप्पा खाने के बाद गेंद बाहर जा रही थी शबनम इस्माइल की और अपने फ्रंट फुट को निकाल के बल्ले के बीचों बीच लेके इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिश, लेकिन गेंद सीधा कवर के हाथों में पहुंच गई और बाकी का काम वहां कवर के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके एक आसान सा कैच पकड़ के अमनजोत कौर ने दयालान हेमलता को कर दिया है चलता। इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिश, लेकिन फील्डर ने वहां कोई गलती नहीं की थी। एक आसान सा कैच पकड़ के Gujarat Giants एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर अपनी पांचवी विकेट इस मैच में गंवा चुकी है। अगली बल्लेबाज आ रही है नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर, सात की पोजीशन पे Gujarat Giants की टीम की तरफ से। आइए जरा देखते हैं कप्तान जो है वो किसका इस्तेमाल करने जा रही हैं इस छोर से। लेकिन तब तक आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को आप लोग भी एक बार फटाफट लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के बाद जल्दी से कर दीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि शबनम इस्माइल की ये पांचवी गेंद आ रही है। Full length delivery off stump के बाहर, टप्पा खाने के बाद गेंद बिल्कुल अंदर की तरफ आई दाएं हाथ की कैथरीन ब्राइस को, और कैथरीन ब्राइस ने इस गेंद को सीधे बल्ले से सामने की तरफ ड्राइव किया मिड ऑफ की दिशा में। रन लेने का मौका नहीं मिलेगा, ओवर की समाप्ति हो चुकी है। सत्रह ओवर के बाद Gujarat Giants की टीम एक सौ तिरसठ रन पांच विकेटों के नुकसान पर। शबनम इस्माइल की अंतिम गेंद थी full length delivery leg stump की लाइन पर सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को पुश किया, वापस गेंदबाज के पास, और यह सत्रहवें ओवर का खेल भी समाप्त हो चुका है। इस अंतिम गेंद पर नहीं मिला रन और यह ओवर समाप्त हो गया है। सत्रह के बाद एक सौ तिरसठ रन पांच विकेटों के नुकसान पर Gujarat Giants, और यह सत्रहवें ओवर का जो खेल था वो भी इसी बीच हम देख पा रहे हैं यहां समाप्त हो चुका है।
शबनम इस्माइल ने अपने चार ओवर की गेंदबाजी कर दी है समाप्त और चार ओवर के स्पेल में पंद्रह रन देके आपको इस मैच के अंदर एक सफलता इन्होंने केवल निकाली है। जहाँ दूसरे छोर से गेंदबाजी में जारी रखने वाली है गेंदबाजी बाएँ हाथ की साइका इशाक। राउंड द विकेट से लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद पैरों के पास स्वीप कर दिया फूल माली ने गेंद डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करेंगी, दूसरे रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को बाउंड्री के पास से फील्डर वहाँ फील्ड कर पाती, थ्रो कर पाती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर आराम से दो रन पूरे कर लिए हैं। पैरों पर आती हुई गेंद को बहुत आसानी के साथ डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने दो रन बटोरे। जहाँ अगली गेंद को लेकर साइका इशाक आ रही हैं। छोटी गेंद थी दाएँ हाथ की फूलमाली के लिए, लेग स्टंप पे जाके इस गेंद को इन्होंने कट किया, गेंद गई सीधा डीप कवर बाउंड्री के पास एक रन के लिए और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन जो है वो और पूरा कर लिया है। एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक रोटेट कर लिया है, जहाँ साइका इशाक राउंड द विकेट से अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार नजर आ रही हैं। लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद, लेग स्टंप पर आती हुई गेंद को स्वीप कर दिया, गेंद जाती हुई मिड विकेट बाउंड्री की तरफ और इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है। तो पैरों पर आती हुई इस गेंद को बल्लेबाज ने बहुत आसानी के साथ डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेला था और जब तक इस गेंद को वहाँ बाउंड्री के पास से फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाता, इन दोनों बल्लेबाजों ने दो रन और पूरे कर लिए। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार Saika Ishaque round the wicket से लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद और लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद को बल्लेबाज ने बहुत आसानी के साथ गेंद को खेल दिया। लेग स्टंप के बाहर हटके कवर की तरफ खेलने की कोशिश, बल्ले का बाहरी किनारा लेकर गेंद जाती हुई शॉर्ट थर्ड मैन पर, लेकिन शॉर्ट थर्ड मैन के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहाँ वापस कर दिया है। लेग स्टंप के ऊपर गेंदबाजी हो रही है, ये अंतिम गेंद बाएँ हाथ से साइका इशाक की लेग स्टंप के ऊपर आ रही थी, टप्पा खाने के बाद टर्न होकर, लेकिन जैसे तैसे इस गेंद को बल्लेबाज ने स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल दिया है। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकराई और बीचों बीच गेंद टकराने के बाद लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ पहुँची है। जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑन का फील्डर वहाँ फील्ड करके थ्रो कर पाते हैं, इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर ये एक रन और पूरा कर लिया है। तो एक सौ उनहत्तर रनों के ऊपर पाँच विकेटें इस मुकाबले में और इस ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर जो है वो एक सौ उनहत्तर रनों के ऊपर पाँच विकेटें इस खेल में।
आप लोग भी एक बार फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के बाद चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और दबाइए नोटिफिकेशन के बटन को अगर आपने नहीं दबाया तो। साइका इशाक की गेंद ओवर की समाप्ति के बाद नए ओवर की शुरुआत पूजा वस्त्राकर की short of length delivery off stump पर कदमों का इस्तेमाल करके इस गेंद को इन्होंने ये स्क्वायर कट कर दिया। गेंद चली गई डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। कदमों का इस्तेमाल करते हुए बल्लेबाज ने इस गेंद के ऊपर हल्का सा लेग स्टंप पर भी गई, अपने लिए जगह बनाई और कैथरीन ब्राइस ने इस गेंद के ऊपर ये स्क्वायर कट करके डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ चार रन बटोर लिए। कैथरीन ब्राइस खुद पहुंची सात रनों के ऊपर, सात गेंदों का सामना किया है और फूलमाली, भारती फूलमाली सात गेंदों पर सात बनाकर खेल रही हैं। कदमों का इस्तेमाल अगली गेंद के ऊपर ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद के ऊपर कवर की दिशा में खेला। जब तक इस गेंद के ऊपर कवर की फील्डर फील्ड करती, थ्रो करती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन पूरा कर लिया और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागते हुए आराम से ये एक रन जो है वो पूरा करके स्ट्राइक इन दोनों बल्लेबाजों ने वहां रोटेट कर ली है। पहली गेंद के ऊपर चौका, दूसरी गेंद के ऊपर सिंगल, तीसरी गेंद पर कोई रन नहीं। जहां पूजा वस्त्राकर की short of length delivery outside the off stump, ये स्क्वायर कट करने का प्रयास, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची और बाकी का काम विकेट के पीछे विकेट कीपर ने गेंद को फील्ड कर लिया है। पूजा वस्त्राकर की अंतिम की तीन और गेंदें मौजूद है। कल इसी ग्राउंड के ऊपर सत्रहवां मुकाबला खेला जाएगा RCB बनाम दिल्ली का। दाएं हाथ से पूजा वस्त्राकर की गेंद को उठाकर मारने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लगने के बाद डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ निकल गई है और ये चार रन्स मिल जाने चाहिए, लेकिन इस समय बाउंड्री के ऊपर साइका इशाक ने चौका बचाने की कोशिश की और साइका इशाक के हाथों को छूती हुई गेंद ऐसा लग रहा है कि डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ निकल गई है। देखते हैं रिप्ले में, तो इन्होंने चौका बचाया, गेंद उनके पैरों पर लगी, ये चौका है भाई, चौका तो आंख बंद करके देना पड़ेगा। साइका इशाक को पता था कि चौका है, उसके बावजूद उन्होंने इस गेंद को थ्रो किया क्योंकि वो सोच रही थी कम से कम थोड़ी बहुत शाबाशी तो मिलेगी। लेकिन अगली गेंद चौका मिल गया है और इस चौके के साथ फूलमाली ने अपना इस मैच के अंदर ये पहला चौका लगाया। फूलमाली आज खेल रही हैं बैटिंग में वेदा कृष्णमूर्ति की जगह, तो वेदा कृष्णमूर्ति को टीम से कर दिया गया है बाहर। वेदा कृष्णमूर्ति से बड़ी उम्मीदें थी इस टीम को कि अच्छा प्रदर्शन करेंगी, लेकिन भारती फूलमाली आज अच्छा बैटिंग कर रही हैं। जहां पूजा वस्त्राकर की शॉर्ट गेंद पुल किया, गेंद हवा में कोई ताकत नहीं है, लेकिन गेंद जाती हुई शॉर्ट मिड विकेट के पास एस साजना की तरफ, और जब तक इस गेंद को एस साजना फील्ड करती, थ्रो करती, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भाग कर ये एक रन प्राप्त कर लिया है। इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक भी यहां पर हम देखेंगे तो रोटेट कर लिया वहां।
और ये अगली गेंद के लिए तैयार हैं। पुल किया मिड विकेट की दिशा में, लेकिन मिड विकेट के फील्डर ने गेंद को ये डायरेक्ट हिट मार दिया है स्टंप्स के ऊपर। शॉट मिड विकेट के पास एकमात्र फील्डर मौजूद थी और ये एक रन चुराना चाहती थी बल्लेबाज, और इसी के साथ थर्ड अंपायर के पास जरूर गए हैं चेक करने के लिए कि कहीं ये आपको आउट है या नहीं है, तो थर्ड अंपायर भी इशारा करेंगे कि ये आउट है क्योंकि बल्ला जो है वो अंदर नहीं आ पाया है। और गुजरात जो कि एक समय पे लग रहा था कि 200 के पार पहुंच जाएगी, 12 रन प्रति ओवर के हिसाब से चल रही थी बैटिंग एक समय पे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि गुजरात 190 भी नहीं पहुंच पाएगा, बहुत दूर रह गई हैं। शॉर्ट मिड विकेट के पास एस साजना थी और साजना ने यह डायरेक्ट हिट मार के दूसरी खिलाड़ी जो मौजूद ही खेल रही थी भारती फूलमाली के साथ Kathryn Bryce, Kathryn Bryce run out होकर वापस पवेलियन की राह जो है वो नाप गई हैं। नई बल्लेबाज जो बैटिंग करने के लिए उतर रही हैं वो अगर हम देखते हैं तो दाएं हाथ की स्नेह राणा, अंतिम ओवर पारी का, और इस अंतिम ओवर की शुरुआत के ऊपर अगर हम देखते हैं तो गेंदबाजी में आ रही है साइका इशाक, बाएं हाथ की स्पिन गेंदबाज दाएं हाथ की स्नेह राणा के लिए राउंड द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए तैयार। लेग स्टंप की लाइन पर पैरों पर आती हुई गेंद ऑन साइड में गेंद को मोड़ा, गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ एक रन के लिए। तो एक रन के साथ गुजरात पहुंची 180 पे 6 विकेटें, 19 ओवर और एक गेंद की समाप्ति पर। अभी भी 5 गेंदें मौजूद हैं और अगली 5 और गेंदों के ऊपर सामने नजर आ रही हैं फूलमाली। फूलमाली फूलमाली खेल रही हैं 12 रनों के ऊपर, 10 गेंदों का सामना किया है फूलमाली ने। साइका इशाक की ओवर द विकेट से गेंद लेग स्टंप की लाइन पर कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंची, गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल दिया इन्होंने लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ एक रन के लिए। Gujarat Giants एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर पहुंची 6 विकेटों के नुकसान पर 19.2 गेंदों की समाप्ति पर, जहां साइका इशाक अगली गेंद लेकर आ रही हैं। सामने स्नेह राणा ने पहली गेंद को हवा में खड़ा कर दिया, कदमों का इस्तेमाल करके बहुत ऊंची गेंद चली गई, लेकिन लॉन्ग ऑन और मिड विकेट बाउंड्री के पास मौजूद थी अमनजोत कौर, और अमनजोत कौर ने वहां कोई गलती नहीं की है। डीप मिड विकेट के पास और एक शानदार कैच पकड़ के इस खिलाड़ी को भी चलता कर दिया है। Gujarat Giants इस खेल में गवाता हुआ ये सातवां विकेट। स्नेह राणा बड़ा शॉट मारने की कोशिश में अपनी विकेट गंवाकर वापस पवेलियन चली गई हैं।
यश राणा जी हमारे साथ जुड़े हैं, बहुत स्वागत है। डेस्पसीतो मलान जी जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है। प्रवीण गेमिंग जी जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है। बैट एंड बॉल ऑफिशियल जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है। पुलकी जैन जी जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है। अनुज जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। और अभी तीन और गेंदे, नई बल्लेबाज बाएं हाथ की तनुजा कंवर आ रही है। तब तक आप लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने के बाद चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन के बटन को भी दोस्तों जल्दी जल्दी दबा दीजिए कमेंट बॉक्स में, और अपना अपना नाम कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए जो जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और लाइक कर रहे हैं। अगली गेंद साइका इशाक। आता है अजय कुमार जी, लेकिन अच्छा लगता है यार थोड़ा रुक के बोलने में एक अलग ही मजा है। मिड विकेट, मिड विकेट बोलने में क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो एक अलग सा वो आता है। मिड विकेट बाउंड्री, देखते हैं अंदर से कितना जोर लग रहा है, है कि नहीं। अगली गेंद बाएं हाथ से तनुजा कंवर को लेग स्टंप की लाइन पर एक जोरदार अपील एलबीडब्ल्यू की, लेकिन नॉट आउट का फैसला दे दिया गया है। मोहम्मद शाहबाज आलम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पैरों पर आती हुई गेंद को ऑन साइड में खेलने की कोशिश और कप्तान ने यहां पर रिव्यू ले लिया है। प्रेमा कटियारी, कट, कटारिया जी जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है भाई। तुमको कमेंट्री करने आता है यार, तुम नया नया आया है क्या? हाँ भाई मोहम्मद असगर जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, नया नया ही आए हैं आप, माने तो हर काम में आदमी नया ही होता है, कितना भी पुराने हो जाए तो भी। पैरों पर आती हुई गेंद को सामने की तरफ शॉट मारने की कोशिश कर रही थी, गेंद जाकर सीधे पैरों पर टकराई थी। और देखते हैं आपको साइका इशाक की तेज गेंद लेग स्टंप को मिस कर जाएगी ये गेंद। पिचिंग इन लाइन है, इंपैक्ट आपको आउटसाइड लेग और गेंद भी लेग स्टंप को मिस कर रही है, तो I think this will be given as a not out. अच्छा है, मेरे को अच्छा लगता है, बहुत धन्यवाद आपका कोच गाद शरीफ जी, बहुत शुक्रिया। कैसी है वो? बहुत बढ़िया है भाई। नॉट आउट है ये, क्योंकि गेंद लेग स्टंप को भी मिस कर रही है और अगर वहां पांचवी स्टंप होती तो भी गेंद मिस कर जाती, पांच अगर स्टंप्स होते तो भी आपको ये गेंद स्टंप्स पे नहीं टकराती, लेकिन कप्तान ने रिव्यू लेकर समय बर्बाद करने का फैसला किया है। वैसे इनिंग्स टाइमर में आपको बता दूं कि ये थोड़ा धीमी गति से गेंदबाजी हुई है, पेनल्टी कटता है आपको यहां पे। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार, वीडियो को लाइक कीजिए। दो गेंदें और मौजूद। ये अंपायर और देर करते हैं यार, महिलाओं के अंपायर जो होते हैं वो और ज्यादा देर करते हैं, एक तो इतना समय लगा देते हैं ये लोग, क्या क्या कहा जाए आप लोगों को। आ, शिवा ब्लॉगर जी बहुत स्वागत है, रूपा चौहान जी स्वागत है, भावा भवान सिंह जी बहुत स्वागत है, सृजन घिमरी जिन्हें सब्सक्राइब कर लिया है बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इसके अलावा सुमित्रा जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, बहुत स्वागत है आपका भी। पंकज जी बहुत स्वागत है, भूपेंद्र उपाध्याय जी बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए लेग बाई के रूप में एक रन मिल चुका है।
डीप आखिरी गेंद आती हुई और इस अंतिम की दो गेंदें मौजूद हैं, आखिरी गेंद नहीं है, दो और गेंदें मौजूद हैं। फूलमाली तेरह रन बनाकर खेल रही हैं ग्यारह गेंदों के ऊपर। फूलमाली के लिए पांचवी गेंद, साइका इशाक की ओवर द विकेट से और कदमों का इस्तेमाल करके एक flat batted shot long off के ऊपर जबरदस्त छक्का। फ्लाइट नहीं दी थी, लेकिन उसके बावजूद फूल माली ने अपने कलाइयों का रिस्ट वर्क दिखाया। दो कदम आगे बढ़कर आई और गेंद को लॉन्ग ऑफ और कवर के ऊपर से ये इनसाइड आउट शॉट, बस सबसे मुश्किल भरा शॉट मारा भारती फूलमाली ने। और फूलमाली के शानदार छक्के से एक सौ अट्ठासी पे गुजरात पहुंच चुकी है सात विकेटों के नुकसान पर। अंतिम गेंद बाएं हाथ से साइका इशाक, एक और फ्लाइटेड डिलीवरी, यॉर्कर थी almost middle stump off stump के ऊपर, सामने की तरफ खेला शॉट को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करने के बाद गेंद आ गया था साइका इशाक के हाथ में, लेकिन साइका इशाक गेंद को रोक नहीं पाई अपने हाथों में और इसी वजह से इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। अगर गेंद को पकड़ के स्टंप्स में मार देती साइका इशाक तो रन आउट हो जाती, लेकिन ऐसा होगा नहीं। और अब 20 ओवरों की समाप्ति पे Gujarat Giants ने 190 रन बना लिए सात विकेट के नुकसान पर। और अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया तो आप लोगों को बताते चलें कि आपको इस मैच के अंदर टॉस को जीता था Gujarat Giants की टीम ने, और Gujarat Giants की टीम ने टॉस को जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए आपको Gujarat Giants ने बनाए थे 190 रन और 190 रनों के ऊपर सात विकेटें गंवाई, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन बनाए चौदह गेंदों का सामना करने के बाद तीन चौके मारे। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney. Beth Mooney ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ केवल छियासठ रन बनाए, गेंदों में केवल 35 गेंदों का इन्होंने सामना करके दिखाया इस मुकाबले के अंदर, लेकिन बहुत जबरदस्त बल्लेबाजी इनकी तरफ से। इसके बाद आपको बैटिंग करने के लिए जो उतरी उनका नाम था आपको नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दयालान हेमलता। क्या बैटिंग की आज हेमलता ने, अपनी बल्लेबाजी के साथ दिखाया कमाल। हेमलता ने चौहत्तर रन बनाए चालीस गेंदों के ऊपर, नौ चौके और दो छक्के भी मारे हेमलता ने। हेमलता के बाद आपको बैटिंग करने के लिए फियोबी लिचफील्ड ने तीन रन बनाए, चार गेंदों का सामना करने के बाद आपको इस मुकाबले के अंदर। फिर आपको बैटिंग करने के लिए आई बल्लेबाजी में एशली गार्डनर, और एशली गार्डनर ने आपको इस मैच के अंदर हम देखेंगे तो एक रन की पारी खेली और एक रन आपको इन्होंने बनाए तीन गेंदों का सामना करने के बाद। भारती फूलमाली ने तेरह गेंदों के ऊपर इक्कीस रन बनाए, नाबाद रही कैथरीन ब्राइस ने सात रन बनाए इस मैच में आठ गेंदों का सामना करने के बाद। स्नेह राणा ने दो गेंदों के ऊपर एक बनाए, तनुजा कंवर ने शून्य बनाया, चार रन मुफ्त में मिले और तीन लेग बाई और एक वाइड के रूप में। ऑल ऑफ विकेट्स के अंदर 18 रन पे पहला विकेट, एक सौ उनतालीस रन पे दूसरा विकेट, एक सौ बावन पे तीसरा विकेट, एक उनसठ पे चौथा विकेट, एक पे पांचवा विकेट, एक सौ उनासी पे छठा विकेट, एक सौ इक्यासी पे सातवां विकेट। गेंदबाजी में मैथ्यूज ने तीन ओवर में 22 देके एक विकेट निकाला। शबनम इस्माइल ने चार में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक ने चार में इकतीस देके दो विकेट्स निकाले। नैट स्कीवर ब्रंट ने दो में तेईस देके कोई विकेट नहीं निकाला। पूजा वस्त्राकर ने चार में पैंतालीस देके एक विकेट निकाला। अमनजोत कौर ने एक में दस देके कोई विकेट नहीं। एमिलिया कर ने एक में पंद्रह देके कोई विकेट नहीं। साजना ने एक में ग्यारह देके एक विकेट। पावर प्ले में बावन बने और 20 ओवरों की समाप्ति पे 190 बने। अब बारी है मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों की और दोनों ही सलामी बल्लेबाज इस समय खेलने के लिए उतर रही हैं। यास्तिका भाटिया और यास्तिका भाटिया के साथ हेली मैथ्यूज जो है वो उतर रही हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले के अंदर बल्लेबाजी करने के लिए जो उतरेंगी वो है आप लोगों को यहां पर नैट स्कीवर ब्रंट। बहुत अच्छी खिलाड़ी है नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे आपको दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर एमिलिया कर नजर आएंगी खेलती हुई। एमिलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर नजर आएंगी। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर अमनजोत कौर खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन के ऊपर एस साजना खेलेंगी। नंबर नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम इस्माइल खेलेंगी। नंबर दस की पोजीशन के ऊपर आज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से जो बल्लेबाजी करने उतरेंगी, यॉर्कर थी almost middle stump off stump के ऊपर, सामने की तरफ खेला शॉट को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करने के बाद गेंद आ गया था साइका इशाक के हाथ में, लेकिन साइका इशाक गेंद को रोक नहीं पाई अपने हाथों में और इसी वजह से इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। अगर गेंद को पकड़ के स्टंप्स में मार देती साइका इशाक तो रन आउट हो जाती, लेकिन ऐसा होगा नहीं। और अब 20 ओवरों की समाप्ति पे Gujarat Giants ने 190 रन बना लिए सात विकेट के नुकसान पर। और अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया तो आप लोगों को बताते चलें कि आपको इस मैच के अंदर टॉस को जीता था Gujarat Giants की टीम ने, और Gujarat Giants की टीम ने टॉस को जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए आपको Gujarat Giants ने बनाए थे 190 रन और 190 रनों के ऊपर सात विकेटें गंवाई, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन बनाए चौदह गेंदों का सामना करने के बाद तीन चौके मारे। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney. Beth Mooney ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ केवल छियासठ रन बनाए, गेंदों में केवल 35 गेंदों का इन्होंने सामना करके दिखाया इस मुकाबले के अंदर, लेकिन बहुत जबरदस्त बल्लेबाजी इनकी तरफ से। इसके बाद आपको बैटिंग करने के लिए जो उतरी उनका नाम था आपको नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दयालान हेमलता। क्या बैटिंग की आज हेमलता ने, अपनी बल्लेबाजी के साथ दिखाया कमाल। हेमलता ने चौहत्तर रन बनाए चालीस गेंदों के ऊपर, नौ चौके और दो छक्के भी मारे हेमलता ने।
हेमलता के बाद आपको बैटिंग करने के लिए फियोबी लिचफील्ड ने तीन रन बनाए, चार गेंदों का सामना करने के बाद आपको इस मुकाबले के अंदर। फिर आपको बैटिंग करने के लिए आई बल्लेबाजी में एशली गार्डनर, और एशली गार्डनर ने आपको इस मैच के अंदर हम देखेंगे तो एक रन की पारी खेली और एक रन आपको इन्होंने बनाए तीन गेंदों का सामना करने के बाद। भारती फूलमाली ने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, नाबाद रही कैथरीन ब्राइस ने सात रन बनाए इस मैच में आठ गेंदों का सामना करने के बाद। स्नेह राणा ने दो गेंदों के ऊपर एक बनाए, तनुजा कंवर ने शून्य बनाया, चार रन मुफ्त में मिले और तीन लेग बाई और एक वाइड के रूप में। ऑल ऑफ विकेट्स के अंदर 18 रन पे पहला विकेट, एक सौ उनतालीस रन पे दूसरा विकेट, एक सौ बावन पे तीसरा विकेट, एक सौ उनसठ पे चौथा विकेट, एक सौ तिरसठ पे पांचवा विकेट, एक सौ उनासी पे छठा विकेट, एक सौ इक्यासी पे सातवां विकेट। गेंदबाजी में मैथ्यूज ने तीन ओवर में 22 देके एक विकेट निकाला। शबनम इस्माइल ने चार में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक ने चार में इकतीस देके दो विकेट्स निकाले। नैट स्कीवर ब्रंट ने दो में तेईस देके कोई विकेट नहीं निकाला। पूजा वस्त्राकर ने चार में पैंतालीस देके एक विकेट निकाला। अमनजोत कौर ने एक में दस देके कोई विकेट नहीं। एमिलिया कर ने एक में पंद्रह देके कोई विकेट नहीं। साजना ने एक में ग्यारह देके एक विकेट। पावर प्ले में बावन बने और 20 ओवरों की समाप्ति पे 190 बने। अब बारी है मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों की और दोनों ही सलामी बल्लेबाज इस समय खेलने के लिए उतर रही हैं। यास्तिका भाटिया और यास्तिका भाटिया के साथ हेली मैथ्यूज जो है वो उतर रही हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले के अंदर बल्लेबाजी करने के लिए जो उतरेंगी वो है आप लोगों को यहां पर नैट स्कीवर ब्रंट। बहुत अच्छी खिलाड़ी है नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे आपको दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर एमिलिया कर नजर आएंगी खेलती हुई। एमिलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर नजर आएंगी। नंबर सात की पोजीशन के ऊपर अमनजोत कौर खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन के ऊपर एस साजना खेलेंगी। यॉर्कर थी almost middle stump off stump के ऊपर सामने की तरफ खेला शॉट को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करने के बाद गेंद आ गया था साइका इशाक के हाथ में, लेकिन साइका इशाक गेंद को रोक नहीं पाई अपने हाथों में और इसी वजह से इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। अगर गेंद को पकड़ के स्टंप्स में मार देती साइका इशाक तो रन आउट हो जाती, लेकिन ऐसा होगा नहीं। और अब 20 ओवरों की समाप्ति पे Gujarat Giants ने 190 रन बना लिए सात विकेट के नुकसान पर। और अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया तो आप लोगों को बताते चलें कि आपको इस मैच के अंदर टॉस को जीता था Gujarat Giants की टीम ने, और Gujarat Giants की टीम ने टॉस को जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए आपको Gujarat Giants ने बनाए थे 190 रन्स और 190 रनों के ऊपर सात विकेटें गंवाई, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन्स बनाए चौदह गेंदों का सामना करने के बाद तीन चौके मारे। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney. Beth Mooney ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ केवल छियासठ रन बनाए, गेंदों में केवल 35 गेंदों का इन्होंने सामना करके दिखाया इस मुकाबले के अंदर, लेकिन बहुत जबरदस्त बल्लेबाजी इनकी तरफ से। इसके बाद आपको बैटिंग करने के लिए जो उतरी उनका नाम था आपको नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दयालान हेमलता। क्या बैटिंग की आज हेमलता ने, अपनी बल्लेबाजी के साथ दिखाया कमाल। हेमलता ने चौहत्तर रन बनाए चालीस गेंदों के ऊपर, नौ चौके और दो छक्के भी मारे हेमलता ने। हेमलता के बाद आपको बैटिंग करने के लिए फियोबी लिचफील्ड ने तीन रन बनाए, चार गेंदों का सामना करने के बाद आपको इस मुकाबले के अंदर। फिर आपको बैटिंग करने के लिए आई बल्लेबाजी में एशली गार्डनर, और एशली गार्डनर ने आपको इस मैच के अंदर हम देखेंगे तो एक रन की पारी खेली और एक रन आपको इन्होंने बनाए तीन गेंदों का सामना करने के बाद। भारती फूलमाली ने तेरह गेंदों के ऊपर इक्कीस रन बनाए, नाबाद रही। कैथरीन ब्राइस ने सात रन बनाए इस मैच में आठ गेंदों का सामना करने के बाद। स्नेह राणा ने दो गेंदों के ऊपर एक बनाए, तनुजा कंवर ने शून्य बनाया, चार रन मुफ्त में मिले और तीन लेग बाई और एक वाइड के रूप में। ऑल ऑफ विकेट्स के अंदर 18 रन पे पहला विकेट, एक सौ उनतालीस रन पे दूसरा विकेट, एक सौ बावन पे तीसरा विकेट, एक सौ उनसठ पे चौथा विकेट, एक सौ तिरसठ पे पांचवा विकेट, एक सौ उनासी पे छठा विकेट, एक सौ इक्यासी पे सातवां विकेट। गेंदबाजी में मैथ्यूज ने तीन ओवर में बाईस देके एक विकेट निकाला। शबनम इस्माइल ने चार में तीस रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक ने चार में इकतीस देके दो विकेट्स निकाले। नैट स्कीवर ब्रंट ने दो में तेईस देके कोई विकेट नहीं निकाला। पूजा वस्त्राकर ने चार में पैंतालीस देके एक विकेट निकाला। अमनजोत कौर ने एक में दस देके कोई विकेट नहीं। एमिलिया कर ने एक में पंद्रह देके कोई विकेट नहीं। साजना ने एक में ग्यारह देके एक विकेट। पावर प्ले में बावन बने और बीस ओवरों की समाप्ति पे एक सौ नब्बे बने। अब बारी है मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों की और दोनों ही सलामी बल्लेबाज इस समय खेलने के लिए उतर रही हैं। यास्तिका भाटिया और यास्तिका भाटिया के साथ हेली मैथ्यूज जो है वो उतर रही हैं। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले के अंदर बल्लेबाजी करने के लिए जो उतरेंगी वो है आप लोगों को यहां पर नैट स्कीवर ब्रंट। बहुत अच्छी खिलाड़ी है नैट स्कीवर ब्रंट। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद नंबर चार की पोजीशन पे आपको दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर। नंबर पांच की पोजीशन के ऊपर एमिलिया कर नजर आएंगी खेलती हुई। एमिलिया कर के बाद नंबर छह की पोजीशन के ऊपर दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर नजर आएंगी।
नंबर सात की पोजीशन के ऊपर अमनजोत कौर खेलेंगी। नंबर आठ की पोजीशन के ऊपर एस साजना खेलेंगी। यॉर्कर थी almost middle stump off stump के ऊपर, सामने की तरफ खेला शॉट को लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा करने के बाद गेंद आ गया था साइका इशाक के हाथ में, लेकिन साइका इशाक गेंद को रोक नहीं पाई अपने हाथों में और इसी वजह से इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। अगर गेंद को पकड़ के स्टंप्स में मार देती साइका इशाक तो रन आउट हो जाती, लेकिन ऐसा होगा नहीं। और अब 20 ओवरों की समाप्ति पे Gujarat Giants ने 190 रन बना लिए सात विकेट के नुकसान पर। और अगर आपने हमें अभी अभी ज्वाइन किया तो आप लोगों को बताते चलें कि आपको इस मैच के अंदर टॉस को जीता था Gujarat Giants की टीम ने, और Gujarat Giants की टीम ने टॉस को जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए आपको Gujarat Giants ने बनाए थे 190 रन और 190 रनों के ऊपर सात विकेटें गंवाई, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन बनाए चौदह गेंदों का सामना करने के बाद तीन चौके मारे। Laura Wolvaardt के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney. Beth Mooney ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ केवल छियासठ रन बनाए, गेंदों में केवल 35 गेंदों का इन्होंने सामना करके दिखाया इस मुकाबले के अंदर, लेकिन बहुत जबरदस्त बल्लेबाजी इनकी तरफ से। इसके बाद आपको बैटिंग करने के लिए जो उतरी उनका नाम था आपको नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर दयालान हेमलता। क्या बैटिंग की आज हेमलता ने, अपनी बल्लेबाजी के साथ दिखाया कमाल। हेमलता ने चौहत्तर रन बनाए चालीस गेंदों के ऊपर, नौ चौके और दो छक्के भी मारे हेमलता ने। हेमलता के बाद आपको बैटिंग करने के लिए फियोबी लिचफील्ड ने तीन रन बनाए, चार गेंदों का सामना करने के बाद आपको इस मुकाबले के अंदर। फिर आपको बैटिंग करने के लिए आई बल्लेबाजी में एशली गार्डनर, और एशली गार्डनर ने आपको इस मैच के अंदर हम देखेंगे तो एक रन की पारी खेली और एक रन आपको इन्होंने बनाए तीन गेंदों का सामना करने के बाद। भारती फूल माली ने। चलिए दोस्तों, तो वुमेन्स प्रीमियर लीग, वुमेन्स पैसा लीग शुरू हो रहा है। अरे वाह, ये तो पैसा लीग भी हो सकता है भाई, वुमेन्स पैसा लीग, वुमेन्स प्रीमियर लीग शुरू होने जा रहा है आपको यहाँ। और वुमेन्स प्रीमियर लीग के इस मुकाबले में दोनों ही सलामी बल्लेबाज मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से उतर रही हैं हेली मैथ्यूज, और हेली मैथ्यूज के साथ सलामी बल्लेबाजी में जो उतरी हैं आपको मुंबई इंडियंस की टीम में, वो अगर मैं देख पा रहा हूं तो ये बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया हैं। तो दाएं और बाएं हाथ का जो कॉम्बिनेशन है इस टीम के लिए वो इस समय बने रहने वाला है। Welcome back for the run chase, it is gonna be an interesting run chase. चलिए देखते हैं एशली गार्डनर जो कि गेंदबाजी की शुरुआत करेंगी मुंबई इंडियंस के खिलाफ Gujarat Giants की टीम के लिए।
और इस मैच की पहली गेंद लेकर आ रही हैं दाएं हाथ से स्पिन गेंदबाज ऐश गार्डनर। सामने बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया। एक तो ये ये रुक जा रहा है यार, पता नहीं क्यों मैच ही रुक जा रहा है रह रहे के बीच में। तो पहली गेंद आपको एशली गार्डनर की तरफ से और यास्तिका भाटिया बैटिंग क्रीज के ऊपर मौजूद नजर आ रही हैं। और ये एक स्लिप नहीं है, short third man, backward point, mid on mid off और एशली गार्डनर की ये गेंद राउंड द विकेट से विकेट कीपर चूकी, बल्लेबाज चूकी और ये चौका मिला। गार्डनर की ये थोड़ी सी शॉर्ट गेंद थी। गार्डनर की इस गेंद के ऊपर बैकफुट पे जाकर पुल मारने की कोशिश बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया के द्वारा, लेकिन यास्तिका भाटिया के गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं। बल्ले के बिल्कुल बगल से विकेट कीपर के हाथों को छूती हुई ये गेंद निकल गई है डीप थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर, बाई के रूप में चौका मिलता हुआ। पैरों पर आती हुई गेंद यास्तिका भाटिया ने स्वीप कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, उस तरफ फील्डर मौजूद हैं। और जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के फील्डर फील्ड करके थ्रो करती, इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन भागकर पूरा कर लिया है। पैरों पर आती हुई गेंद थी और पैरों पर आती हुई गेंद को बल्लेबाज ने बहुत आसानी के साथ गेंद को स्वीप करके डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेलकर एक रन बटोर लिया। हरमनप्रीत कौर तैयार हो रही हैं पैड्स पहनकर, इसके बाद बैटिंग करने के लिए उतरेंगी आपको इस मैच में। ये अगली गेंद आती हुई ऐश गार्डनर की, सामने आपको दाएं हाथ की हेली मैथ्यूज तैयार हैं, जिन्होंने अब तक कोई भी रन जो है वो नहीं बनाया है। एशली गार्डनर की गेंद ओवर द विकेट से दाएं हाथ की बल्लेबाज हेली मैथ्यूज बैटिंग क्रीज के ऊपर नजर आ रही थी। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, बैकफुट पर जाके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को पंच किया मिड ऑफ की दिशा में। बचा हुआ कार्य मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया है। 116 गेंदों में 186 और रन चाहिए मुंबई इंडियंस को। और ये फ्लाइटेड डिलीवरी ऑफ स्टंप के बाहर थी, बैकफुट पे गई, कट करने की कोशिश, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची बैकवर्ड पॉइंट पर और बाकी का काम जो था वो बैकवर्ड पॉइंट के फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया है। रन लेने का कोई मौका इस ओवर की पांचवी गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। एशली गार्डनर की अंतिम गेंद आ रही है और सामने आपको हेली मैथ्यूज तैयार हैं। फ्लाइटेड डिलीवरी टर्न होकर स्टंप्स की लाइन पर आ गई। हेली मैथ्यूज ने अंतिम क्षणों के ऊपर अपने बल्ले को लगाया और गेंद बल्ले पर टकराने के बाद वापस गेंदबाज की तरफ लौट गई है। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं ये गेंदबाज। दाएं हाथ से फ्लाइटेड डिलीवरी, लेकिन आगे की गेंद के ऊपर बैकफुट पे जाके ये कट मारने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़ती हुई गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची और बाकी का काम विकेट के पीछे विकेट कीपर ने इस गेंद को फील्ड कर लिया है।
तो रन नहीं मिलेगा और ओवर भी समाप्त हो चुका है। पहले ओवर के बाद मुंबई पांच रन बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद ऐश गार्डनर का ये जो ओवर था वो इसी बीच समाप्त हो चुका है। तो ऐश गार्डनर के इस ओवर की समाप्ति के बाद अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं गेंदबाज। Gujarat Giants की टीम की तरफ से हो सकता है कि कप्तान अगर चाहें तो मेघना सिंह का इस्तेमाल कर सकती हैं इस दूसरे वाले छोर से। अभी इंतजार किया जा रहा है, देखा जा रहा है कि कप्तान जो है किसको लेकर आते हैं। दाएं हाथ से ओवर द विकेट से कैथरीन ब्राइस की शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी को पुल कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी कैथरीन ब्राइस की बाएं हाथ की बल्लेबाज के लिए और बाएं हाथ की बल्लेबाज ने इस गेंद के ऊपर ऑफ स्टंप पर शफल करके इस गेंद को बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल दिया और ये पूरे चार रन भी इस गेंद के ऊपर बटोर लिए हैं। बहुत ही सुंदर शॉट मारा चार रनों के लिए और बाएं हाथ की बल्लेबाज तैयार हैं Yastika Bhatia. Over the wicket से यास्तिका भाटिया को कैथरीन ब्राइस की short of length delivery, flat batted shot square leg के ऊपर छक्का। कैथरीन ब्राइस की ये धीमी गति की शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी। बैकफुट पे गेंद का इंतजार कर रही थी बल्लेबाज, गेंद बल्ले के बीचों बीच लेके इन्होंने इस गेंद को पुल कर दिया और गेंद बल्ले पर कनेक्ट होने के बाद डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर से गेंद जाके गिरती हुई दर्शक दीर्घाओं में ये छह रन प्राप्त हो गए हैं इस दूसरी गेंद के ऊपर बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया को। अगली गेंद के लिए तैयार नजर आ रही हैं बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया। यास्तिका भाटिया ने 12 रन बना लिए हैं अब तक 15 गेंदों का सामना करने के बाद। ये फुल लेंथ डिलीवरी थी लेग स्टंप की लाइन के ऊपर, सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को पंच किया, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ पहुंची। जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑफ का फील्डर बाउंड्री के करीब से फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाता, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर ये एक रन पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। स्कोर 16 रनों के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम पहुंची। 16 रनों के ऊपर कोई विकेट नहीं, एक दशमलव तीन गेंदों की समाप्ति पर, जहां पर अगली गेंद के लिए तैयार नजर आ रही हैं हेली मैथ्यूज गेंदबाजी को लेकर आने के लिए। ओवर द विकेट से ये ये कैथरीन ब्राइस की फुलर लेंथ डिलीवरी, ड्राइव करने की कोशिश, लॉफ्टेड शॉट, लेकिन बल्ले का किनारा छोड़कर गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई है।
फुल लेंथ डिलीवरी थी, इनसाइड आउट शॉट मारने का प्रयत्न किया बल्लेबाज ने, लेकिन गेंद बल्ले के इनसाइड एज पे लगी और इनसाइड एज पे लगने के बाद गेंद जाके सीधा पैरों पर लगी और पैरों पर लगने के बाद गेंद स्टंप्स के बहुत करीब गई थी। आहा भर भरी विकेट कीपर ने, लेकिन कोई फायदा नहीं। जहां अगली गेंद पैरों के पास गुड लेंथ पर डाली हुई गेंद को फ्लिक कर दिया बल्लेबाज ने। गेंद बल्ले के बीचों बीच टकराने के बाद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। पहले रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री का फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाएगा, इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर ये एक रन लेने की कोशिश की, लेकिन लेने में कामयाब नहीं हो पाएंगे और ये ओवर जो है वो समाप्त हो गया है। और इस ओवर की समाप्ति के साथ जो स्कोर नजर आ रहा है वो अगर हम देखते हैं तो मुंबई इंडियंस की टीम का 16 रनों के ऊपर कोई भी विकेट अब तक नहीं गया है और दूसरे ओवर की समाप्ति भी हो चुकी है मुंबई इंडियंस की टीम के लिए। यहां से 175 और रनों की जरूरत ये मैच जीतने के लिए चाहिए। क्या 175 रन और ये टीम बनाने में कामयाब हो पाएगी? कैथरीन ब्राइस का ये पहला ओवर जो है वो समाप्त होता हुआ। कैथरीन ब्राइस के इस ओवर की समाप्ति के बाद नए ओवर की शुरुआत कप्तान जो है वो स्पिन गेंदबाज को हो सकता है, जी नहीं तेज गेंदबाज को लेकर आ रही हैं, तनुजा कंवर को लेकर आ रही हैं। स्पिन गेंदबाज ही जारी रखेंगे इस छोर से गेंदबाजी को। तनुजा कंवर पहले ओवर के अंदर ऐश गार्डनर, दूसरे ओवर के अंदर आपको तनुजा कंवर आ गई हैं। नए ओवर की शुरुआत बाएं हाथ से तनुजा कंवर की गेंद, सामना करने के लिए बल्लेबाज तैयार हैं राउंड द विकेट से यास्तिका भाटिया के लिए। यह फ्लाइट डिलीवरी थी, बैट और पैड को लेकर आके गेंद को नीचे गेंदबाज की तरफ डिफेंड किया और बचा हुआ जो कार्य था वो गेंदबाज ने गेंद को फील्ड कर लिया है। अगली गेंद तैयार, ये तनुजा कंवर की तरफ से, सामने यास्तिका भाटिया नजर आ रही हैं। पैरों पर आती हुई गेंद यास्तिका भाटिया के लिए और पैरों पर आती हुई गेंद को अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को डिफेंड किया। Back to the bowler. Yastika Bhatia ने पिछले ओवर में बड़े बड़े शॉट्स लगाए थे, लेकिन इस ओवर की शुरुआत की पहले तीन गेंदें खेल चुकी हैं और पहली तीन गेंदों के ऊपर कोई भी रन जो है वो नहीं आया है अब तक। बाएं हाथ से तनुजा कंवर दौड़ने के लिए तैयार, ऑफ स्टंप के बाहर इस गेंद के ऊपर डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ गाइड करने का प्रयास, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई। अंतिम गेंद, अंतिम की दो गेंदें और सामने जो है वो स्ट्राइक के ऊपर मौजूद हैं यास्तिका भाटिया, जो कि 12 रनों के ऊपर खेल रही हैं। 9 गेंदों का सामना करने के बाद एक चौका और एक छक्का अब तक लगाने में कामयाब हो गई है। बाएं हाथ से तनुजा कंवर की ओवर द विकेट से फ्लाइटेड डिलीवरी, कदमों का इस्तेमाल, कवर और मिड ऑफ के बीच में से 4 रन।
फ्लाइटेड डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप, कदमों का इस्तेमाल करके कवर और मिड ऑफ के बीच में से इस गेंद को ड्राइव कर दिया। बहुत ही सुंदर शॉट और गेंद देखते ही देखते वहां कवर बाउंड्री की तरफ निकल गई है चार रनों के लिए। और इस चौके के साथ स्कोर 21 रनों के ऊपर पहुंची मुंबई इंडियंस की टीम, जहां अगली गेंद के लिए तैयार लेग स्टंप की लाइन पर टप्पा खाने के बाद टर्न होती हुई गेंद और अंदर की तरफ आई। अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को सामने की तरफ खेला। गेंद गई मिड ऑन की दिशा में। जब तक इस गेंद को मिड ऑन के फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाते हैं, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर एक रन पूरा कर लिया है। तो ओवर जो है वो समाप्त हो चुका है और तीन ओवरों की समाप्ति के बाद 21 रन बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद। एक और ओवर जो है वह समाप्त होता हुआ तीन ओवर की गेंदबाजी में मुंबई इंडियंस ने 21 रन बना लिए हैं। 21 रन बना के कोई विकेट मुंबई इंडियंस की टीम ने इस मैच के अंदर नहीं गंवाई है। अगली गेंद तैयार नए ओवर की शुरुआत पर तनुजा कंवर का यह ओवर समाप्त होने के बाद गेंदबाजी में नए ओवर की शुरुआत करने के लिए Kathryn Bryce round the wicket से fuller length delivery off stump पर ड्राइव किया डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ, लेकिन इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद के ऊपर ड्राइव करके डीप कवर बाउंड्री की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन बटोर कर जो है वो पूरा कर लिया है। और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो यहां पर कर लिया है रोटेट। 22 रनों के ऊपर पहुंची मुंबई इंडियंस बिना किसी विकेट के नुकसान पर। कैथरीन ब्राइस की राउंड द विकेट से, ओवर द विकेट से, short of length delivery off stump पर बैकफुट पे गए, पंच किया, गेंद जाती हुई बल्ले पर टकरा के मिड ऑफ की दिशा में और बाकी का कार्य मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है। ये full length delivery off stump के बाहर थी और अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को इन्होंने ड्राइव किया था मिड ऑफ के पास। अगली गेंद, तीन गेंदें और मौजूद। कैथरीन ब्राइस की दाएं हाथ की बल्लेबाज मैथ्यूज फुलर लेंथ डिलीवरी को इनसाइड आउट शॉट कवर के ऊपर से लॉन्च कर देंगी चार रनों के लिए। फुल लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप पर, अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को कवर के ऊपर से इस गेंद को लॉफ्ट करके चार रन बटोर लिया है। बहुत ही सुंदर शॉट कवर बाउंड्री के ऊपर से खेलकर चार रनों के लिए।
तो इस चौके के साथ अगली गेंद ओवर द विकेट से कैथरीन ब्राइस की और ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को मिड ऑफ की तरफ ड्राइव कर दिया। रन लेने के लिए, रन लेने का कोई मौका नहीं मिलने वाला है। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार नजर आ रहे हैं। ओवर द विकेट से ऑफ स्टंप के बाहर हेली मैथ्यूज ने एक और सुंदर शॉट, एक और चौका, दूसरा चौका, आठ रनों के ऊपर पहुंच चुकी हैं देखते ही देखते। फुल लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप पर, अपने पैरों को आगे की तरफ लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को ड्राइव कर दिया। कवर और मिड ऑफ के बीच में से बहुत बड़ा गैप था और गेंद निकल गई सीधा डीप कवर बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर बहुत सुंदर शॉट, एक और स्क्वायर कट इस बार, और ये गेंद जाती हुई डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ एक और चौके के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर डाली हुई गेंद थी और इस गेंद को बहुत आसानी के साथ ये स्क्वायर कट कर दिया और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकराते हुए गेंद डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल गई। तो तीन गेंदों के ऊपर तीन लगातार बाउंड्रीज जो हैं वो यहाँ पे आ चुकी हैं और तीन लगातार बाउंड्रीज के साथ ही ये ओवर भी समाप्त कर दिया है। ये ओवर की समाप्ति करने के साथ मुंबई इंडियंस चौंतीस रनों के ऊपर पहुंचा और बिना किसी विकेट के नुकसान के बाद चार ओवर के खेल की समाप्ति के बाद इस मैच में तो एक और ओवर जो है वो समाप्त होता हुआ और एक और ओवर के समाप्ति के साथ यहां पर चौंतीस रन मुंबई इंडियंस की टीम ने इस खेल में बना लिए हैं। जीतने के लिए छियानवे गेंदों में एक सौ संतानवे रनों की और जरूरत है। गेंदबाजी में पहली दफा तेज गेंदबाज आ रही हैं मेघना सिंह। तो मेघना सिंह जो कि तेज गेंदबाज हैं, नए ओवर की शुरुआत। तो Fuller length delivery leg stump की लाइन के ऊपर पैरों पर आती हुई गेंद ऑन साइड में गेंद को मोड़ दिया इन्होंने, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के सीधा पहुंची वहां स्क्वायर लेग की दिशा में। बाकी का काम वहां स्क्वायर लेग के फील्डर ने गेंद को फील्ड किया, वापस किया। रन लेने का कोई मौका इस गेंद के ऊपर नहीं मिलने वाला है। मेघना सिंह की अगली गेंद आ रही है, दौड़ने के लिए तैयार मेघना ओवर द विकेट से गेंदबाजी कर रही हैं, बाएं हाथ की बल्लेबाज। यहां यास्तिका भाटिया को फुल टॉस गेंद ड्राइव कर दिया कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से चार रनों के लिए। फुलर लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप पर, अपने पैरों को आगे लेकर आके कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से इस गेंद को ड्राइव किया था और यास्तिका भाटिया के द्वारा बहुत ही सुंदर शॉट चार रनों के लिए।
इस चौके के साथ मुंबई 38 रनों के ऊपर पहुँच चुकी है इस मुकाबले में। अगली गेंद लेग स्टंप के बाहर, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर जा रही थी। अंपायर ने यह वाइड गेंद का इशारा किया और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागते हुए दौड़कर यह एक रन पूरा कर लिया है। लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी और अंपायर ने जो है ये वाइड बॉल का इशारा भी करार दिया और इस वाइड बॉल के इशारे के साथ 40 रनों के ऊपर मुंबई पहुँच चुकी है इस खेल में और अब तक कोई भी विकेट मुंबई इंडियंस की टीम ने नहीं गंवाया है। अगली गेंद मेघना सिंह की, रिक्वायर्ड रेट 9.64 रन प्रति ओवर के हिसाब से, करंट रन रेट 9.2 रन प्रति ओवर के हिसाब से। शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी है, स्क्वायर कट करने का प्रयास, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुँची बैकवर्ड पॉइंट पर। रन लेने का कोई मौका इस गेंद के ऊपर नहीं मिल पाएगा। एक और डॉट बॉल, एक और डॉट गेंद के साथ 40 रनों के ऊपर मुंबई इंडियंस 4 ओवर और 3 गेंदों की समाप्ति पर दौड़ने के लिए तैयार हो रही हैं ओवर द विकेट से गेंदबाज। सामने यास्तिका भाटिया को ऑफ स्टंप के बाहर थोड़ी सी गेंद हवा में तैरती हुई बाहर निकली, ड्राइव करने का प्रयास किया, लेकिन इस बार गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़ती हुई गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्ताने में और बाकी का विकेट के पीछे विकेट कीपर ने इस गेंद को फील्ड कर लिया है वहाँ। अगली गेंद और आखिरी की दो गेंदें और इस ओवर में मौजूद हैं मेघना सिंह के। मेघना सिंह की अगली गेंद लेग स्टंप के ऊपर आ रही थी, पैरों के पास ऑन साइड में गेंद को खेलकर डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ ढकेल कर एक रन और पूरा कर लिया है। इस एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोनों बल्लेबाजों ने वहाँ रोटेट कर लिया और अब ये अंतिम गेंद लेकर आने के लिए गेंदबाज तैयार हैं। और गेंदबाजी के अंदर अगर हम देखते हैं तो मेघना सिंह ने 5 गेंदें फेंक कर अब तक आपको कुल मिला के 7 रन दिए हैं मेघना ने, और मेघना ने अब तक कोई भी सफलता भी हासिल नहीं की है इस मैच में। अगली गेंद मेघना सिंह के इस ओवर की अंतिम गेंद को लेकर आने के लिए तैयार। ओवर द विकेट से गेंदबाजी कर रही हैं बाएँ हाथ की यास्तिका भाटिया के लिए। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं स्ट्राइक के ऊपर यास्तिका भाटिया, और ये आता हुआ भाटिया के बल्ले से बहुत ही सुंदर शॉट, 4 run, straight drive, fuller length delivery थी मेघना सिंह की तरफ से। अपने फ्रंट फुट को निकाल के यास्तिका भाटिया ने सीधा शॉट लगा दिया और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के सीधा लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ निकल गई है एक और चौके के लिए।
इस फुल लेंथ डिलीवरी के ऊपर स्ट्रेट ड्राइव खेलकर बल्लेबाज ने वहां लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ खेलकर ये चार रन्स बटोर लिए और इन चार रनों के साथ ओवर जो है वो हम देखेंगे तो समाप्त हो चुका है। पांच ओवर की समाप्ति के बाद 45 रन मुंबई इंडियंस की टीम और 45 रनों के ऊपर आपको इस मैच के अंदर कोई भी विकेट जो है वो अब तक नहीं गई है। तो ओवर समाप्त होता हुआ और इस ओवर की समाप्ति के साथ अगला ओवर शुरू करने के लिए गेंदबाज तैयार हैं ऐश गार्डनर। और ऐश गार्डनर स्पिन गेंदबाज ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को पंच किया हेली मैथ्यूज ने। गेंद बल्ले पर टकरा के कवर की दिशा में पहुंची और बाकी का काम वहां कवर के फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया है। एक और फ्लाइट डिलीवरी, ये slog sweep deep square leg boundary की तरफ, एक टप्पा दो टप्पा और ये गेंद सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। फ्लाइटेड डिलीवरी थी ऑफ स्टंप के बाहर, शफल करके ऑफ स्टंप पर आके बल्लेबाज ने बहुत आसानी के साथ गेंद को ये स्वीप कर दिया और गेंद बल्ले पर टकराती हुई सीधा डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ निकल गई है और ये चार रन्स भी मिल गए हैं बल्लेबाज हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज को। तो हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज के बल्ले से आता हुआ ये इनका चौथा चौका, लेकिन रन बॉल पारी अब तक हम देखेंगे तो आपको इन्होंने केवल और केवल खेली है। और ये दाएं हाथ से एशली गार्डनर की गेंद ओवर द विकेट से फ्लाइटेड डिलीवरी बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लिया, गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल देंगी जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑन बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो करते एक रन और पूरा कर लिया है। तो एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। 50 की पार्टनरशिप हो चुकी है दोनों के बीच। पांच ओवर तीन गेंदों के ऊपर मुंबई इंडियंस 50 रनों के ऊपर इस मैच के अंदर आपको हम देखेंगे तो कोई विकेट नहीं। जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं राउंड द विकेट से Ash Gardner, flighted delivery middle leg stump की लाइन पर अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को डिफेंड किया और गेंद बल्ले पर टकराने के बाद वापस गेंदबाज की तरफ पहुंच गई है। तो बचा हुआ कार्य जो था वह गेंदबाज ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को फील्ड कर लिया है। वहां अगली गेंद के ऊपर एक और फ्लाइटेड डिलीवरी ऑफ स्टंप के बाहर थी और इस ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को सामने की तरफ सीधा शॉट मार के गेंदबाज की तरफ वापस इन्होंने पुश किया, रन लेने का कोई मौका नहीं। अंतिम गेंद के ऊपर भी कोई रन नहीं मिलेगा और यह आखिरी गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने अपने पैरों को सामने निकालकर गेंद को लॉन्ग ऑन बाउंड्री के ऊपर मारने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई है।
एक और ओवर जो है वो समाप्त होता हुआ और छह ओवरों के खेल की समाप्ति के बाद जो स्कोर नजर आ रहा है आपको इस मैच में वो 50 रन हो चुके हैं और 50 रनों के ऊपर कोई विकेट नहीं। अगर आपने हमें अभी भी ज्वाइन किया है तो आप लोगों को बता दे चलें कि अब तक आपको पहले छह ओवर में मुंबई इंडियंस की टीम एक सौ इक्यानवे रनों का पीछा करते हुए 50 रन बना चुकी है, जिसमें आपको केवल एक भी विकेट अब तक मुंबई इंडियंस की टीम की नहीं गई है। 141 रन और चाहिए चौरासी गेंदों के ऊपर। बल्लेबाजी कर रही हैं यास्तिका भाटिया 18 गेंदों के ऊपर 26 रन बनाकर, और उनके साथ दूसरे छोर के ऊपर जो बल्लेबाज बैटिंग कर रही हैं वो अगर हम देखते हैं तो आपको बल्लेबाजी में हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज नजर आ रही हैं। हेली मैथ्यूज ने आपको 18 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाया है। आने वाले बल्लेबाजों की बात करेंगे तो आने वाले बल्लेबाजों में हरमनप्रीत कौर आपको नंबर चार की पोजीशन पे खेलेंगी, लेकिन नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर आपको नजर आएंगी नैट स्कीवर ब्रंट, दाएं हाथ की बल्लेबाज, ऑलराउंडर खिलाड़ी। फिर आती हैं आपको नंबर पांच की पोजीशन पे एमेलिया कर। एमेलिया कर के बाद बल्लेबाजी करने आएंगी दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के बाद बल्लेबाजी में आएंगी अमनजोत कौर। अमनजोत कौर नंबर सात की पोजीशन पे खेलेंगी। अमनजोत कौर के बाद नंबर आठ की पोजीशन के ऊपर एस साजना बल्लेबाजी करने उतरेंगी। एस साजना के बाद बल्लेबाजी के लिए उतरेंगी नंबर नौ की पोजीशन पे दाएं हाथ की शबनम इस्माइल। शबनम इस्माइल के बाद नंबर दस की पोजीशन के ऊपर हुमैरा काजी नजर आएंगी खेलती हुई, और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर साइका इशाक जो हैं वो बैटिंग करने के लिए उतरेंगी। एश गार्डनर ने आज अपने दो ओवरों के अंदर गेंदबाजी में केवल छह रन दिए और छह रन देके एश गार्डनर को कोई भी विकेट आपको इस मैच के अंदर नहीं मिली है। गेंदबाजी में तब्दीली और अब गेंदबाजी करने के लिए इस छोर से अगर हम देखते हैं तो आपको तेज गेंदबाज या तनुजा कंवर, इन दोनों में से किसी एक को कप्तान लगा सकती हैं। बाकी के गेंदबाजों का इस्तेमाल करने का ये बहुत सही समय है। मुंबई ने अच्छी चीज ये की है कि शुरुआत के पावर प्ले में विकेट नहीं गंवाई है और 50 रन बना भी लिए हैं। अभी मैं कह ही रहा था कि स्पिन गेंदबाज तनुजा कंवर आ सकती हैं और कप्तान ने तनुजा कंवर को ही गेंद गेंदबाजी जो है वो थमा दी है। पहली गेंद लेके Tanuja Kanwar round the wicket से दाएं हाथ की बल्लेबाज के लिए पहली गेंद आती हुई और बल्लेबाज हेली क्रिस्टीन मैथ्यूज ने अपने फ्रंट फुट पर आके सीधे बल्ले से गेंद को पुश किया, बैक टू द बॉलर।
पहली गेंद पर कोई रन लेने का मौका नहीं मिला है। अगली गेंद लेकर तैयार हैं बाएं हाथ की तनुजा कंवर। सामने आपको दाएं हाथ की हेली मैथ्यूज नजर आ रही हैं। लेग स्टंप की लाइन पर तनुजा कंवर की क्रीज के कोने से स्टंप्स के ऊपर डाली हुई गेंद थी। बैट और पैड लेकर आके गेंद को सामने की तरफ डिफेंड किया हेली मैथ्यूज ने। रन लेने का कोई मौका इस दूसरी गेंद पर भी नहीं मिलने वाला है। पहली गेंद पर कोई रन नहीं, दूसरी गेंद पर कोई रन नहीं, लेकिन अगली गेंद को हवा में लॉफ्ट कर दिया बल्लेबाज ने, फील्डर पीछे मौजूद और ये गिरती हुई मुंबई की 50 रनों के ऊपर पहली विकेट। बड़ा शॉट मारने की कोशिश कर रही थी ये, लेकिन बड़ा शॉट लगा नहीं क्योंकि वहां फील्डर मौजूद थी और हेली मैथ्यूज गेंद को कनेक्ट नहीं कर पाई थी बल्ले पर, और जो बाउंड्री के ऊपर फील्डर थी उन्होंने कोई गलती नहीं की और हेली मैथ्यूज को 18 रनों के ऊपर चलता कर दिया। 21 गेंदों का सामना करने के बाद आपको इस मैच में मुंबई ने 50 रनों के ऊपर यह पहला विकेट गंवाया। आउट होने वाली खिलाड़ी हेली मैथ्यूज वापस जा रही हैं पवेलियन की तरफ। और मुंबई 50 रन के ऊपर एक विकेट आपको इस मैच के अंदर गिर चुका है। 50 रनों के ऊपर ये एक विकेट आपको इस टीम ने गंवाया है यहां इस मैच में। नंबर 3 की पोजीशन के ऊपर एक और खतरनाक बल्लेबाज है नैट स्कीवर ब्रंट, देखिए बैटिंग बहुत अच्छा करती हैं नैट स्कीवर ब्रंट। तो नैट स्कीवर ब्रंट जो हैं वो आपको नंबर 3 की पोजीशन के ऊपर बैटिंग करने उतरी हैं इस मैच में। और नैट स्कीवर ब्रंट ऑलराउंडर बल्लेबाज हैं, तो बड़े बड़े शॉट्स आपको नैट स्कीवर ब्रंट को पहली ही गेंद से मारने पड़ेंगे। यहां अगर आप डिफेंसिव बल्लेबाजी करने हैं वाले हैं तो को, कुछ नहीं होने वाला है इस मैच में। यहां से आपको आक्रामक क्रिकेट जो है वो खेल कर दिखानी पड़ेगी। और ये नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद आती हुई ओवर द विकेट से सामना करने के लिए बल्लेबाज तैयार हैं दाएं हाथ की Nat Sciver Brunt. Round the wicket से तनुजा कंवर की ये चौथी गेंद लेग स्टंप की लाइन पर तीनों स्टंप्स के ऊपर ये गेंद थी और नैट स्कीवर ब्रंट ने अपने फ्रंट फुट पर आकर सीधे बल्ले से गेंद को पुश किया और गेंद वापस गेंदबाज की तरफ लौट गई। रन भागने का कोई मौका इस चौथी गेंद पे इनको नहीं मिलेगा। तो अगली गेंद के लिए तैयार हैं, सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर मौजूद हैं दाएं हाथ की नैट स्कीवर ब्रंट अपने पहले रन के लिए पैरों पर आती हुई गेंद स्वीप कर देंगी बहुत आसानी के साथ और गेंद जो है वो पहुंचती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर ये एक रन जो है वो और पूरा कर लिया है वहां। और डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल के एक रन बटोर के स्कोर जो है वो इस समय इक्यावन रनों के ऊपर पहुंचा इस मैच में। मुंबई इंडियंस की टीम के लिए छह ओवर और पांच गेंदों की समाप्ति पर। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं तनुजा कंवर।
राउंड द विकेट से दाएँ हाथ के बल्लेबाज स्ट्राइक के ऊपर, बाएँ हाथ की यास्तिका भाटिया। और यास्तिका भाटिया का आता हुआ ये एक और बड़ा शॉट, गेंद वहाँ पैरों पर लगी और पैरों पर लगने के बाद ऐसा लग रहा है कि गेंद फाइन लेग बाउंड्री की तरफ निकल गई है। लेग बाई के रूप में ये चौका मिलता हुआ, लेग बाई के रूप में ये चौका मिलेगा। गेंद पैरों पर टकरा के फाइन लेग बाउंड्री की तरफ निकल गई है और इन चार रनों के साथ ही जो स्कोर नजर आ रहा है मुंबई इंडियंस का 55 रन्स और एक विकेट के नुकसान के बाद सत, सात ओवरों की समाप्ति पर जीतने के लिए 78 गेंदों के ऊपर यानी कि तेरह तेरह ओवरों में इस मैच में अभी भी 136 रनों की और जरूरत है। अगला ओवर शुरू करने के लिए गेंदबाजी में तनुजा कंवर ने हमने दो ओवरों में केवल छह रन दिए हैं और एक सफलता भी अभी भी हासिल की थी। बहुत जबरदस्त गेंदबाजी आपको इन्होंने करके दिखाई थी। मोहम्मद शबनम शकील आ रही हैं जो कि बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं। मोहम्मद शबनम शकील बहुत ही जबरदस्त खिलाड़ी शबनम शकील हैं। पहली गेंद शकील की, आज ये अपना दूसरा मैच खेल रही हैं सीजन का। शकील के लिए full length delivery outside the off stump, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर की तरफ जा रही थी। अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को ड्राइव कर दिया है और गेंद जो है वो सीधा बल्ले पर टकरा के कवर बाउंड्री की तरफ पहुँची। जब तक इस गेंद को डीप कवर बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के ये एक रन और पूरा कर लिया है। अगली गेंद मोहम्मद शबनम शकील या शबनम मोहम्मद शकील कह सकते हैं। शकील के लिए इस ओवर की दूसरी गेंद आती हुई नैट्स की व ब्रंट की तरफ से। नैट्स की व ब्रंट ने दो रन बनाए हैं। अभी अभी बैटिंग करने ही आपको उतरी हैं। और एक बड़ी पारी खेलने की जरूरत है आपको इस खिलाड़ी को, जहाँ दाएँ हाथ से लेग लेग स्टंप की लाइन पर नैट्स की व ब्रंट के लिए फुल लेंथ डिलीवरी थी शबनम शकील की। पैरों पर आती हुई गेंद को फ्लिक कर दिया, गेंद जाती हुई डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर एक रन के लिए। तो पैरों पर डाली हुई ये गेंद थी और अपने फ्रंट फुट को लेकर आके गेंद को फ्लिक करके डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेलकर इन दोनों ही बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर ये एक रन और पूरा कर लिया है। वहां एक और रन के साथ स्कोर होता हुआ बढ़कर संतावन रन्स और संतावन रनों के ऊपर आपको दो विकेट। अगली गेंद शकील की गेंद बल्ले का किनारा और नैट्स की वह ब्रंट आउट हो गई है। इसी बीच ये दूसरी विकेट गिरती हुई दूसरे लगातार ओवर में पिछले ओवर में तनुजा कंवर ने चलता किया था, इस ओवर के अंदर शबनम शकील की गेंद के ऊपर आउट हो गई हैं और ये दूसरी विकेट आपको मुंबई इंडियंस की टीम ने पांच सात ओवर्स और तीन गेंदों की समाप्ति के बाद संतावन रनों के ऊपर दूसरा विकेट मुंबई इंडियंस की टीम इस मैच के अंदर जो है वो गवाता हुआ नजर आ रहा है। और धीरे धीरे मुंबई की जो उम्मीदें थीं, जो पावर प्ले के अंदर लग रहा था कि बहुत आगे जाएगी मुंबई, धीरे धीरे दोस्तों वो उम्मीदें कम होती जा रही हैं, क्योंकि मुंबई इंडियंस संतावन रनों के ऊपर यह दूसरा विकेट गंवा चुका है और इस दूसरे विकेट के गंवाने के साथ ही संतावन रनों के ऊपर इस समय दो विकेटें गई हुई हैं इस मैच में इस टीम के लिए। नई बल्लेबाज जो आ रही हैं नंबर चार की पोजीशन पे हरमनप्रीत कौर, बहुत ही कमाल की बल्लेबाज हैं। आज इनके पास मौका है टीम के लिए कुछ अच्छा प्रदर्शन करके दिखाने का। हरमनप्रीत कौर बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं, बैटिंग बहुत अच्छा करती हैं, गेंदबाजी बहुत अच्छा करती हैं, ये सारी चीज़ें अच्छा कर लेती हैं आपको हरमनप्रीत कौर। आज मौका है कप्तान हरमनप्रीत कौर के पास एक बड़ी पारी खेलकर अपनी टीम के लिए एक बड़ा स्कोर बनाने का। क्या अपनी टीम को मैच जिता पाएंगी? अगर हरमनप्रीत कौर ने यहां से इस मैच के अंदर जीत दिला दी तो मुंबई इंडियंस की टीम यहां पर आपको पॉइंट्स टेबल में नंबर एक पर भी आ जाएगी दस अंकों के साथ और इस सीजन के अंदर आपको क्वालिफाई भी कर जाएगी। गुजरात भी कंपटीशन से बाहर हो जाएगा। फुल एंड डिलीवरी दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर के लिए और हरमनप्रीत कौर ने गेंद को ड्राइव किया, गेंद जाती हुई वहां लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ एक रन के लिए। एक रन के साथ मुंबई इंडियंस की टीम अंठावन रनों के ऊपर पहुंचा दो विकेटों के नुकसान पर। सात ओवर और चार गेंदों की समाप्ति जो वो ऑलरेडी हो चुकी है शबनम शकील की गेंदबाजी पर। शबनम शकील हैं ये और शबनम शकील की अगर हम बात करेंगे बहुत अच्छी गेंदबाज आपको शबनम शकील, लेकिन शबनम शकील की अगली गेंद के ऊपर बहुत ही खराब गेंद और बल्लेबाज ने इस गेंद के ऊपर सही नतीजा दिखाया चार रनों के लिए यास्तिका भाटिया ने। शबनम शकील की गेंद लगभग 103 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से डाली गई थी। यास्तिका भाटिया क्रीज पे मौजूद थी और इस गेंद को फ्लिक करके चार रन बटोर लिए हैं इन्होंने और इन चार रनों के साथ ही यास्तिका भाटिया इकतीस पे पहुंची इस चौके के साथ ही, जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं बल्लेबाज। लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद अपने पैरों को आगे लेकर आके सीधे बल्ले से इस बार स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेला, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंचती हुई फील्डर के पास और बाकी का काम वहां फील्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है।
जो फील्डर मौजूद थी वहां पे, उन्होंने इस गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया। रन लेने का कोई भी मौका इस गेंद के ऊपर जो है वो नहीं मिलने वाला है। एक रन लेने का मौका था अंतिम गेंद के ऊपर और इस एक रन के साथ ही जो स्कोर नजर आ रहा है इस टीम का वो है तिरसठ रन्स और तिरसठ रनों के ऊपर आपको दो विकेटें मुंबई इंडियंस की टीम आठ ओवरों के खेल की समाप्ति पर। अगली गेंद लेकर तैयार है नए ओवर की शुरुआत पर और सामने आपको बैटिंग क्रीज के ऊपर जो मौजूद नजर आ रही हैं बल्लेबाजी में, वो अगर हम देखते हैं तो यास्तिका भाटिया मेघना सिंह के नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर थी, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर जा रही थी, गेंद को ड्राइव कर दिया कवर और मिड ऑफ के बीच में से चार रनों के लिए। फुल लेंथ डिलीवरी थी ऑफ स्टंप पर, अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को कवर और मिड ऑफ के बीच में से बहुत ही सुंदर ड्राइव कर दिया और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के कवर बाउंड्री के बाहर और ये चार रन इस गेंद के ऊपर प्राप्त हो गए हैं। तो ये बहुत ही सुंदर शॉट के साथ चौका इन्होंने बटोर लिया, जहां अगली गेंद मेघना सिंह की तरफ से आती हुई राउंड द विकेट से मेघना सिंह की अगली गेंद बाएं हाथ की बल्लेबाज यास्तिका भाटिया के लिए। यास्तिका भाटिया ने अपने फ्रंट फुट पर आके सीधे बल्ले से गेंद को ड्राइव किया, गेंद बल्ले पर टकरा के जाती हुई वहां लॉन्ग ऑफ की दिशा में एक रन के लिए। पहली गेंद पे चौका, दूसरी गेंद पे सिंगल, दो गेंदों में पांच रन आ चुके हैं और पांच रन आने के साथ ही स्कोर जो है वो अड़सठ रनों के ऊपर पहुंच चुका है मुंबई इंडियंस के लिए। मेघना सिंह की हमने आपको हरमनप्रीत कौर मौजूद हैं। मेघना का ये दूसरा ओवर चल रहा है। मेघना ने एक ओवर दो गेंदों में सोलह रन दिए हैं आपको आज के दिन के अंदर और सोलह रन देके आपको इस मैच के अंदर मेघना सिंह को कोई सफलता जो वो नहीं मिली है। अगली गेंद दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर के लिए फील्डिंग में थोड़ा सा बदलाव, विकेट कीपर स्टंप से बिल्कुल चिपक के खड़ी हो रही हैं। गेंद जाती हुई वहां डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर और इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ हरमनप्रीत कौर ने खेला, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के पास है फील्डर वहां फील्ड कर पाती, थ्रो कर पाती, एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया है। मुंबई इस सिंगल के साथ उनहत्तर रनों के ऊपर पहुंचा दो विकेटों के नुकसान पर। उनहत्तर रनों के ऊपर मुंबई की टीम उनहत्तर रनों के ऊपर दो विकेटों पर पहुंची। छह ओवर्स और तीन गेंदों की समाप्ति के बाद आखिरी के ग्यारह और ओवरों का खेल रह गया है इस मैच के अंदर बाकी। मैच जीतने के लिए चाहिए आपको इस मैच में केवल 122 रन, अड़सठ गेंदों का और सामना करना बाकी है इस मैच में।
अगली गेंद मेघना सिंह की full length delivery over the wicket से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी यास्तिका भाटिया को, और मेघना सिंह की इस गेंद को देखा यास्तिका भाटिया ने गेंद को सामने की तरफ पुश किया, गेंद बल्ले पर टकरा के मिड ऑफ के पास पहुंची है। अभी दोस्तों Gujarat Giants की टीम बहुत खतरनाक बल्लेबाजी कर रही थी इस मैच में। गुजरात की टीम 10-12 का पहाड़ा पड़ रही थी आपको शुरू के 8-9 ओवरों में, 12 ओवरों तक, यहां तक कि शुरू के 14-15 ओवरों तक तो ऐसा लग रहा था कि गुजरात आज के दिन जो है वो 200, 210, 220 बना लेगी। लेकिन दयालान हेमलता जैसे ही आउट हुई और उनके साथ Beth Mooney जो खेल रही थी वो आउट हुई, उसके बाद तो दोस्तों विकेटें गिरना शुरू ऐसी हुई कि 200 तक भी नहीं पहुंच पाई गुजरात। लेकिन अंत में भारती फूलमाली ने एक शानदार पारी खेलकर टीम को 190 तक पहुंचाया है। अगली गेंद मेघना सिंह की तरफ से, दाएं हाथ से दौड़ना शुरू कर रही हैं मेघना। सामने आपको बैटिंग क्रीज के ऊपर तैयार नजर आ रही हैं हरमनप्रीत कौर। ये ओवर की अंतिम गेंद है और इस अंतिम गेंद के ऊपर फुल लेंथ डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप। टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर जा रही थी और इस बाहर जाती हुई गेंद को बल्लेबाज ने अपने फ्रंट फुट पर आकर सीधे बल्ले से गेंद को ड्राइव किया, मिड ऑफ के ऊपर रन लेने का कोई मौका नहीं। एक और ओवर जो है वो समाप्त हो गया है। तो इधर एक और ओवर समाप्त होता हुआ और एक और ओवर की समाप्ति के साथ जो स्कोर है वो 70 रनों के ऊपर पहुंचा मुंबई इंडियंस की टीम। 70 रनों के ऊपर दो विकेट आपको इस मैच के अंदर पहुंच चुका है। जीतने के लिए 121 रनों की जरूरत है आपको इस मैच में, जो कि बहुत मुश्किल नजर आ रहा है कि आपको इतने सारे रन्स जो हैं वो बनते हुए हमें नजर आएंगे। मुझे तो नहीं लगता कि आपको इतने सारे रन्स जो हैं वो आज के दिन बनने वाले हैं। वैसे बहुत रनों की जरूरत है। स्नेह राणा आ गई हैं, चलिए स्नेह राणा बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी हैं और वो स्नेह राणा जो हैं नए ओवर की शुरुआत के साथ पहली गेंद लेकर चली राउंड द विकेट से ऑफ स्टंप के बाहर और बैकफुट पे जाकर सीधे बल्ले से गेंद को सामने की तरफ पुश किया। रन लेने का पहली गेंद के ऊपर कोई मौका नहीं मिलने वाला है। स्नेह राणा बहुत दिनों से टीम से बाहर चल रही थी, लेकिन आज खेलने का मौका मिलता हुआ और इस मौके का पूरा फायदा जरूर उठाने की कोशिश। जहां अगली गेंद के लिए तैयार लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को ऑन साइड में ढकेल देंगी। गेंद जाती हुई वहां लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ, पहले रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को वहां लॉन्ग ऑफ बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते हैं तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भाग कर ये एक रन और पूरा कर लिया है वहां।
तो एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है और स्कोर मुंबई इंडियंस की टीम का हो चुका है बढ़कर इकहत्तर रन्स और इकहत्तर रनों के ऊपर आपको दो विकेटें गई हुई हैं। रनों की तेज गति से लगाने की कोशिश, लेकिन लग नहीं पा रहा है कि दोस्तों आपको यहाँ पे हो पाने वाला है मुंबई इंडियंस से आज के दिन, क्योंकि हरमनप्रीत कौर चार गेंदों के ऊपर दो बनाकर खेल रही हैं और ना उनके साथ जो दूसरी बल्लेबाज है वो रन्स बना पा रही हैं। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर की तरफ जा रही थी और इस बाहर जाती हुई गेंद को बल्लेबाज हरमनप्रीत कौर ने अपने पैरों को आगे की तरफ लेकर आके गेंद को सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को केवल पुश किया और बचा हुआ कार्य मिड ऑफ के फील्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है। अगली गेंद स्नेह राणा की तरफ से आती हुई और स्नेह राणा इस समय बैटिंग क्रीज के ऊपर तैयार नजर आ रही हैं। इस बीच अगली गेंद स्नेह राणा की हरमनप्रीत कौर कप्तान के लिए। कप्तान ने इस गेंद को सामने की दिशा में ढकेल दिया, गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ पहुंच गई है, लेकिन जब तक इस गेंद को लॉन्ग ऑन बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ कर भाग कर यह एक रन और पूरा कर लिया है। तो एक रन के साथ ही स्कोर 72 रनों के ऊपर पहुंचा। अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर छोटी गेंद थी यास्तिका भाटिया को, बैकफुट पे गई, बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ खेल दिया चार रनों के लिए। बहुत ही सुंदर शॉट लगाया था इस गेंद पर, अपने बल्ले के बीचों बीच लेते हुए गेंद को डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ यास्तिका भाटिया ने इस गेंद को खेल दिया था और गेंद देखते ही देखते वहां डीप पॉइंट बाउंड्री की तरफ निकल के चली गई है और ये पूरे चार रन इस गेंद के ऊपर प्राप्त हो गए हैं बल्लेबाज के लिए। एक और चौका और इस चौके के साथ ही 10 ओवरों का जो खेल था वो समाप्त। 115 और रनों की जरूरत इस मुकाबले के अंदर ये मैच जीतने के लिए चाहिए। 60 और गेंदें रह गई हैं। अंतिम जो गेंद थी स्नेह राणा की, कदमों का इस्तेमाल करके कवर और मिड ऑफ के बीच में से गेंद को बल्लेबाज ने जो वो ड्राइव किया था, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के डीप कवर बाउंड्री की तरफ निकल के चली गई और गेंद देखते ही देखते वो चार रनों के लिए पहुंच गई है। एक और चौका मिला, ओवर की समाप्ति हो गई है वहां और इस ओवर की समाप्ति के बाद गेंदबाजी में अगर हम देखते हैं तो आपको स्नेह राणा अपना पहला ओवर समाप्त कर चुकी हैं, जिसमें केवल और केवल छह रन दिए। अच्छी गेंदबाजी इन्होंने करके दिखाई और अगली ओवर की शुरुआत करने के लिए गेंदबाजी में तब्दीली हो रही है। नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद और इस नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने कोई भी रन जो है वो नहीं बटोरा है। गेंद अच्छी थी और इस अच्छी गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने बैट और पैड को लेकर आके नीचे की तरफ गेंद को डिफेंड किया है। गेंद मिड ऑफ के पास पहुंची और बाकी का काम जो था वो मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया है। दिल्ली बनाम RCB का कल मुकाबला है। ये गेंदबाज शबनम शकील आई हैं, तेज गेंदबाज इस छोर से। शबनम शकील की ये ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद गाइड करने की कोशिश, गुड लेंथ पर टप्पा खाने के बाद डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ खेलने का प्रयास कर रही थी बल्लेबाज, लेकिन इस गेंद के ऊपर बल्ले का बाहरी किनारा छोड़ती हुई गेंद सीधा विकेट कीपर के दस्ताने में पहुंच गई। बचा हुआ कार्य विकेट के पीछे विकेट कीपर ने इस गेंद को फील्ड कर लिया है। वहां काम नहीं होने वाला है भाई, ऐसे तो सिंगल डबल सिंगल डबल से कुछ नहीं होगा। यहां जरूरत है किसी चीज की तो वो चौके और छक्कों की जरूरत। अगली गेंद ऑफ स्टंप पर, short of length delivery outside the off stump, गेंद को डीप थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ खेलने का प्रयास, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची शॉर्ट थर्ड मैन की दिशा में। रन लेने का कोई मौका इस गेंद के ऊपर नहीं मिलने वाला। एक और डॉट गेंद, अंतिम की तीन और गेंदें इस ओवर में मौजूद हैं। सामने आपको स्ट्राइक के ऊपर हरमनप्रीत कौर मौजूद। हरमनप्रीत कौर इस समय तीन रन्स बना के आठ गेंदों के ऊपर बहुत ही डिफेंसिव बल्लेबाजी, डिफेंसिव मोड में चली गई हैं आपको हरमनप्रीत कौर। किसी को याद दिलाना पड़ेगा हरमनप्रीत कौर को कि वो टी ट्वेंटी खेल रही हैं। Full length delivery outside the off stump और यह आता हुआ चौका। शबनम शकील की ये गेंद थी और शबनम शकील की इस गेंद के ऊपर बहुत ही सुंदर शॉट लगाया बल्लेबाज ने और ये पूरे चार रन्स भी बटोर लिए हैं। और इस चौके के साथ ही स्कोर होता हुआ बढ़कर 80 रन्स मुंबई इंडियंस दो विकेटों के नुकसान के बाद। शबनम शकील की ये गेंद 112 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से गेंद डाली गई थी शबनम शकील की तरफ से और बल्लेबाज हरमनप्रीत कौर ने पॉइंट और कवर के बीच जो बहुत बड़ा गैप था उस दोनों फील्डरों के बीच में से खेलकर चार रन्स बटोर लिए हैं। तो इस चौके के साथ ही स्कोर हो गया है बढ़कर आपको 80 रन्स। अगली गेंद ये full length delivery off stump के बाहर थी। टप्पा खाने के बाद गेंद एंगल बनाती हुई अंदर की तरफ आई। सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को पुश करके गेंद को वापस गेंदबाज की तरफ इन्होंने ढकेल दिया और जो बचा हुआ कार्य था वो गेंदबाज ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को फील्ड कर लिया है। रन लेने का कोई मौका इस ओवर की पांचवी गेंद के ऊपर इनको नहीं मिलने वाला है।
आखिरी की <clears throat> आखिरी की एक और गेंद मौजूद है और इस अंतिम गेंद के ऊपर शबनम शकील, मोहम्मद शबनम शकील इस समय गेंदबाजी कर रही हैं। शकील की ये अंतिम गेंद के ऊपर हरमनप्रीत कौर स्ट्राइक के ऊपर मौजूद हैं और हरमनप्रीत कौर ने इस अंतिम गेंद के ऊपर एक और सिंगल जो है वो निकाल लिया है। तो एक और रन के साथ ये ओवर जो है वो समाप्त होता हुआ और इस ओवर की समाप्ति के साथ 11 ओवरों का खेल भी यहाँ पर हम देख पा रहे हैं समाप्त हो चुका है। 11 ओवरों के खेल की समाप्ति पर मुंबई इंडियंस इक्यासी रन बिना किस दो विकेटों के नुकसान पर। ये जो अंतिम गेंद थी वो 101 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से शकील की ऑफ स्टंप के बाहर फ्रंट फुट पर आके गेंद को ड्राइव किया कवर बाउंड्री की तरफ। जब तक इस गेंद को डीप कवर बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते हैं, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक रन और पूरा कर लिया है। एक और रन के साथ जो स्कोर है इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया है। तो एक और ओवर जो है वह समाप्त होता भाई 11 के बाद इक्यासी रन। यहां से ये मुकाबला जीतने के लिए लगभग लगभग 106 रनों की और जरूरत, 110 रनों की और जरूरत। नए ओवर की शुरुआत, पहली गेंद और ये पहली ही गेंद के ऊपर स्नेह राणा का हरमनप्रीत कौर ने चौके के लिए खेल दिया है। स्नेह राणा पहले ओवर में केवल छह रन देकर बच गई थी, लेकिन ये दूसरे ओवर के अंदर नहीं बचेंगी। पहली ही गेंद थी और इस पहली ही गेंद के ऊपर ताकतवर शॉट लगा के हरमनप्रीत कौर ने चार रनों के लिए खेल दिया है। हरमनप्रीत कौर के बल्ले से यह आता हुआ उनका दूसरा चौका और वो भी रिवर्स स्वीप करके इन्होंने चौका मारा था। लेग स्टंप की लाइन की गेंद के ऊपर रिवर्स स्वीप करके चार रन बटोरे। इस बीच अगली गेंद पैरों पर आती हुई स्वीप कर देंगे गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। पहला रन पूरा किया, दूसरे रन का कॉल किया है, लेकिन जब तक इस गेंद को डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो करते हैं, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ के भागकर यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। पैरों के पास ये गेंद थी, अपने फ्रंट फुट को निकाल के स्वीप करके डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर आराम से दो रन पूरे कर लिए हैं और इन दो रनों के साथ अगली गेंद स्नेह राणा की पैरों के पास आ रही थी, अपनी टप्पा खाने के बाद गेंद अंदर की तरफ आ रही थी, बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को सामने की तरफ डिफेंड कर दिया है और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के गेंदबाज के पास रन लेने का कोई मौका नहीं मिलने वाला है। तीन गेंदें स्नेह राणा के इस ओवर के अंदर और मौजूद हैं और स्नेह राणा की एक और फ्लाइटेड डिलीवरी ऑफ स्टंप पर रिवर्स स्वीप मारने की कोशिश, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची विकेट कीपर की तरफ और बाकी का काम विकेट कीपर ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को फील्ड कर लिया और ये ओवर जो है वो हम देखेंगे तो चौथी गेंद के ऊपर रन लेने का मौका नहीं मिला है। अभी भी आपको दो और गेंदें मौजूद हैं।
और अंतिम की दो और गेंदों के ऊपर बैटिंग क्रीज के ऊपर जो मौजूद हैं वो हरमनप्रीत कौर। और हरमनप्रीत कौर ने इस ओवर की अगली गेंद के ऊपर यह सिंगल पूरा कर लिया है। अच्छी गेंद थी, टप्पा खाने के बाद टर्न होती हुई गेंद अंदर आ रही थी और इस गेंद को सीधा शॉट लगा के लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ गैप था, वहां पे गैप के अंदर खेल के एक रन बटोर लिया है। इस एक रन के साथ स्कोर होता हुआ अट्ठासी रन दो विकेटों के नुकसान पर। अट्ठासी रनों के ऊपर दो विकेटें गई हैं मुंबई इंडियंस। आखिरी गेंद स्नेह राणा के दूसरे ओवर के अंदर पहली गेंद पर चौका खाने के बावजूद इन्होंने केवल अभी तक आपको सात रन दिए हैं। अगली गेंद के लिए तैयार और ये इस ओवर की अंतिम गेंद है। बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया खेल रही हैं। यास्तिका भाटिया की अगर हम बात करते हैं तो आपको अब तक आपको तिरालीस रन बनाकर यह अंतिम गेंद पर एक और चौका यास्तिका भाटिया के बल्ले से। ये इनका आठवां चौका आया है। एक छक्का भी इस खिलाड़ी ने अब तक लगाया है इस मुकाबले में। दाएं हाथ से स्नेह राणा के दूसरे ओवर की अंतिम गेंद, जो कि राउंड द विकेट से गेंदबाजी कर रही थी बाएं हाथ की बल्लेबाज यास्तिका भाटिया को, और यास्तिका भाटिया ने बैकफुट पे खड़े रह के गेंद का इंतजार किया और जैसे ही देखा कि गेंद रिलीज हो गई, कदमों का इस्तेमाल करते हुए गेंदबाज की बाईं तरफ से उठाकर मार के लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ खेल दिया चार रनों के लिए। बहुत सुंदर शॉट, कदमों का इस्तेमाल करके स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेलकर चौका बटोरा इन्होंने। ओवर समाप्त बारह के बाद बानवे रनों के ऊपर पहुंची मुंबई, जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं बाएं हाथ से तनुजा कंवर। तनुजा कंवर के नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद लेग स्टंप की लाइन पर थी। टप्पा खाने के बाद गेंद टर्न होती हुई अंदर की तरफ आई। सीधे बल्ले से गेंद को स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेल देंगे। जब तक इस गेंद को वहां लॉन्ग ऑन बाउंड्री का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती, तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भाग कर ये एक रन और पूरा कर लिया है। तनुजा कंवर जो कि राउंड द विकेट से गेंदबाजी कर रही हैं इस समय इस छोर से, गेंदबाजी आपको बहुत अच्छी कर रही हैं इस समय इस मुकाबले के अंदर हम देखेंगे तो 93 रनों के ऊपर पहुंची है टीम दो विकेटों के नुकसान के बाद। अगली गेंद, अगली गेंद के लिए तैयार तनुजा कंवर राउंड द विकेट से पैरों के पास आती हुई गेंद को सामने की तरफ खेल दिया और गेंद को गेंदबाज की तरफ ढकेल के वापस फिलहाल फील्ड कर लिया गया है और रन जो है वो इस गेंद के ऊपर नहीं मिलने वाला है। एक और डॉट डिलीवरी।
स्कोर जो है वो 95 रनों के ऊपर पहुंचा इस खेल में। और अगली गेंद शॉर्ट थी, बैकफुट पे गई, इस गेंद को पुल कर दिया इन्होंने, गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची है लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ और ये गेंद एक टप्पा खाने के बाद चार रनों के लिए तो नहीं, लेकिन एक रन के लिए जरूर मिल गई है। इस एक रन के साथ मुंबई 95 पे पहुंचा। यास्तिका भाटिया जो कि रन बॉल पारी खेल रही है, इस बीच तनुजा कंवर की गेंद अपील की जाती हुई और ये विकेट मिल गई है, लेकिन बल्लेबाज ने यहां बिना किसी समय गवाए रिव्यू का फैसला जो है वो कर लिया है। तनुजा कंवर की गेंद थी यास्तिका भाटिया को। यास्तिका भाटिया ने इस गेंद के ऊपर कट करने की कोशिश की, ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को, और गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई है। लेकिन रिव्यू जो है वो बल्लेबाज ने यहां ले लिया है। आइए देखते हैं कि आपको ये गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर विकेट कीपर के दस्तानों में गया है या बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में गया है। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया के लिए। ये स्क्वायर कट करने का प्रयास कर रही थी बैकफुट पे जाके भाटिया, लेकिन गेंद टर्न होती हुई बाहर निकली। अल्ट्रा एज अगर हम देखते हैं तो गेंद और बल्ले के बीच कोई भी संपर्क नहीं हुआ है और जो ये अंपायर का आउट का डिसीजन था वो डिसीजन तब्दील करना पड़ेगा, रिव्यू रिटेन हो जाएगा क्योंकि बल्ले का किनारा छोड़कर गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची है और ये नॉट आउट का फैसला सुना दिया गया है। 95 रन्स मुंबई इंडियंस दो विकेटों के नुकसान के बाद इस मैच में 44 गेंदों में छियानवे रनों की जरूरत, जहां बाएं हाथ से तनुजा कंवर की अंतिम की दो गेंदें मौजूद हैं और ये अगली गेंद के ऊपर एक और रन लेने में कामयाब हो गई और तनुजा कंवर की इस गेंद के ऊपर सिंगल लेके स्ट्राइक जो है वो इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया है। गेंद अच्छी थी तनुजा कंवर की तरफ से। सामने आपको बाएं हाथ की बल्लेबाज यास्तिका भाटिया थी। यास्तिका भाटिया ने ऑफ स्टंप पर आके इस गेंद को स्कूप किया था और गेंद सीधा शॉर्ट फाइन लेग के पास पहुंची। शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वहां वापस कर दिया और इन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर दौड़कर ये एक रन जो है वो पूरा कर लिया है। और 96 रनों के ऊपर इस मैच के अंदर मुंबई इंडियंस की टीम पहुंची, दो विकेटें। बाएं हाथ से गेंदबाजी करने के लिए तैयार हैं तनुजा कंवर।
और एक और फ्लाइट डिलीवरी के ऊपर ऑफ स्टंप के बाहर आती हुई गेंद टप्पा खाने के बाद टर्न होकर सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को पुश कर दिया। रन लेने का मौका आखिरी गेंद के ऊपर एक रन का, और एक रन के साथ तेरहवें ओवर का जो खेल था वो समाप्त हो चुका है। तो तेरह ओवरों के खेल की समाप्ति पर आपको मुंबई इंडियंस की टीम जो है 97 रनों के ऊपर पहुंची और 97 रनों के ऊपर आपको दो विकेटें हो गई हैं इस मैच में। आने वाले बल्लेबाजों के ऊपर एक नजर डाल लेते हैं कि कौन-कौन सी बल्लेबाज जो हैं वो इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगी, लेकिन उसके पहले अभी तक मुंबई इंडियंस की टीम ने क्या कुछ किया है बैटिंग में उसके ऊपर भी एक नजर डाल लेते हैं। मुंबई एक सौ इक्यानवे रनों का पीछा करने उतरी। यास्तिका भाटिया अभी नाबाद हैं, उनचास रनों के ऊपर चौंतीस गेंदों का सामना करके आठ चौका और एक छक्का भाटिया ने लगाया है। हेली मैथ्यूज ने अठारह रन बनाए हैं इक्कीस गेंदों का सामना करके। नैट स्कीवर ब्रंट दो रन बनाकर आउट हुई चार गेंदों के ऊपर। हरमनप्रीत कौर रन बॉल रन बॉल पारी अठारह रन बना के उन्नीस गेंदों में खेल रही हैं और दस रन अब तक मुफ्त में मिले हैं, जिसमें चार बाई, दो वाइड और चार लेग बाई के रूप में। फॉल ऑफ विकेट्स में पचास पे पहला विकेट गिरा, संतावन पे दूसरा विकेट गिरा। आशली गार्डनर ने दो ओवर में छह रन देके कोई विकेट नहीं। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में चौबीस देके कोई विकेट नहीं। तनुजा कंवर ने तीन ओवर में ग्यारह रन देके एक विकेट निकाला है। मेघना सिंह ने दो ओवर में अठारह रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। सबनम शबनम मोहम्मद शकील ने इस मैच के अंदर दो ओवर में तेरह रन देके एक विकेट निकाला और स्नेह राणा ने अपने दो में सत्रह रन देके कोई विकेट नहीं। पावर प्ले में पचास रन बने। अब आने वाले बल्लेबाजों के ऊपर एक नजर डालते हैं दोस्तों। तो आने वाले बल्लेबाजों में जो मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से अगली बल्लेबाज होंगी वो होंगी आपको एमेलिया कर, जो कि दाएं हाथ की बल्लेबाज हैं, बहुत अच्छे फॉर्म में भी हैं एमेलिया कर। एमेलिया कर के बाद आपको अगली बल्लेबाज नंबर छह की पोजीशन के ऊपर जो आएंगी बैटिंग करने के लिए वो है दाएं हाथ की पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के बाद नंबर सात की पोजीशन के ऊपर अमनजोत कौर बैटिंग करने उतरेंगी। नंबर आठ की पोजीशन के ऊपर एस साजना को उतारा जाएगा बल्लेबाजी में। नंबर नौ की पोजीशन के ऊपर शबनम शकील नजर आएंगी। नंबर दस की पोजीशन के ऊपर हुमैरा काजी और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर आपको साइका इशाक जो है वो नजर आने वाली हैं खेलती हुई। तो ये तो इसके बाद आने वाले बल्लेबाजों का नाम है, लेकिन बयालीस गेंदें यानी कि सात ओवर और सात ओवरों में बावन चौरानवे रनों की और जरूरत।
मुश्किल लग रहा है लेकिन नामुमकिन नहीं है दोस्तों, क्योंकि टी ट्वेंटी क्रिकेट में कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, कभी भी किसी भी समय कुछ भी हो सकता है टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर। तनुजा कंवर ने तीन ओवर में ग्यारह रन दिए हैं और कप्तान ने अब एश गार्डनर को जो है वो गेंद थमा दी है। तो स्ट्रैटेजिक टाइम आउट समाप्त हो चुका है बल्लेबाजी वाला, और स्ट्रैटेजिक टाइम आउट की समाप्ति के बाद स्पिन गेंदबाज आपको जो एश गार्डनर हैं, तो हरमनप्रीत कौर ने अपने बल्ले को बदल दिया है, मैं आपको बता दूं, और एश गार्डनर आ रही हैं जो कि नई गेंदबाज हैं। तो भारी बल्ला यहां हरमनप्रीत कौर ने मंगा लिया है, जो हल्का बल्ले से खेल रही थी अभी तक, अब हम देखते हैं तो आपको वो भारी बल्ले से बैटिंग करती हुई नजर आएंगी। स्ट्रैटेजिक टाइम आउट में हमने देखा कि आपको उन्होंने भारी बल्ला मंगा लिया है। तो टाइम आउट तो समाप्त हो चुका है, लेकिन टाइम आउट समाप्ति होने के बावजूद आपको इस समय पानी पिया जा रहा है। पता नहीं कितना ज्यादा पानी पिया जाएगा। स्कोर 97 रन। एश गार्डनर की नई गेंद हरमनप्रीत कौर को। हरमनप्रीत कौर या तो आर या तो पार, यहां से या तो चौके या तो छक्के या तो विकेट, ये लड़ाई लड़ लड़ेंगी यहां। पहली गेंद को लॉन्च कर दिया लेकिन गेंद कनेक्ट नहीं हुई बल्ले पर। फील्डर वहां मौजूद थी एक रन के लिए। एशली गार्डनर की नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद के ऊपर केवल और केवल मिला है वहां सिंगल। 98 पे दो विकेट मुंबई इंडियंस। बैकफुट पे जाके शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी को पुल किया था डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के पास एक रन के लिए। स्नेह राणा की जगह आपको एशली गार्डनर का इस्तेमाल किया गया इस मैच में। अगली गेंद के लिए तैयार एश गार्डनर की राउंड द विकेट से गेंद स्टंप्स की लाइन के ऊपर अपील की जा रही है एलबीडब्ल्यू की, लेकिन अंपायर ने वहां नॉट आउट दे दिया है। रिव्यू लिया जा सकता है क्योंकि कप्तान इस समय Beth Mooney बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग इंटरेस्टेड नजर आ रही हैं इस अपील पर, लेकिन नहीं, गेंदबाज ने कहा कि शायद आपको गेंद बाहर जा रही है, इसीलिए मन बदल दिया दोनों ने। और अब बाएं हाथ की यास्तिका भाटिया एक रन दूर हैं अपने अर्धशतक से। यह फ्लाइटेड डिलीवरी सामने की तरफ गेंदबाज की तरफ वापस खेल दिया और ये विकेट। यास्तिका भाटिया का अर्धशतक पूरा नहीं होगा। गार्डनर आई थी अपने तीसरे ओवर की शुरुआत की पहली ही गेंद करने के लिए, पहला ही ओवर करने के लिए, तीसरा ही ओवर करने के लिए, लेकिन इस ओवर की अगली गेंद के ऊपर स्लॉग स्वीप मारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गेंद बल्ले का टॉप एज लगने के बाद हवा में गेंद खड़ी हो गई थी और एश गार्डनर अपनी बाईं तरफ भाग कर गई शॉर्ट मिड विकेट की दिशा में, और मुंबई इंडियंस की टीम ने अंठानवे रनों के ऊपर गवा दिया है ये तीसरी विकेट तेरह ओवर और तीन गेंदों की समाप्ति के बाद।
Mid mid wicket mid wicket mid wicket की तरफ ये कैच पकड़ा इन्होंने। और मुंबई अंठानवे रनों के ऊपर तीन विकेट, तेरह ओवर्स और तीन गेंदों की समाप्ति पर। बता दें आप लोगों को कि ऐश गार्डनर को मिला यह पहला सफलता। तिरानवे रन चाहिए उनतालीस गेंदों के ऊपर। बहुत मुश्किल हो गया है यहां से ये रन चेस करना, लेकिन एमेलिया कर आ गई हैं इस टीम की सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक इस साल की। और आइए देखते हैं आपको किस तरीके की बैटिंग जो है वो इस मैच में ये करने में कामयाब रहेंगी। तो नई बल्लेबाज जो आई हैं बैटिंग पे वो एमिलिया कर हैं और एमिलिया कर के लिए एशली गार्डनर की तरफ से दाएं हाथ से लेग स्टंप की लाइन पर डाली हुई गेंद, टप्पा खाने के बाद एमिलिया कर के लिए गेंद अंदर की तरफ आ रही थी। अपने बल्ले को सामने की तरफ लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके गेंद को सामने गेंदबाज की तरफ केवल पुश किया इन्होंने। बचा हुआ जो कार्य था वो गेंदबाज ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को केवल फील्ड कर लिया है। एक रन लेने का प्रयास और इन दोनों बल्लेबाजों ने इस ओवर की इस गेंद के ऊपर सिंगल पूरा भी कर लिया है। और इस सिंगल के पूरा करने के साथ ही मुंबई की टीम पहुंची निन्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पर। ऐश गार्डनर जो कि अंतिम गेंद अपने ओवर की लेकर आने के लिए तैयार हैं तीसरे ओवर में। हरमनप्रीत कौर बैटिंग में अपना बल्ला केवल बदली है। क्या बल्ला बदलने के बाद कुछ काम भी आएगा यह बल्ला? जी नहीं, अं-, अंतिम गेंद के ऊपर भी केवल एक ही रन पूरा कर पाएंगी इस नए बल्ले के साथ भी। और इस एक रन के साथ ओवर जो है वो समाप्त हो चुका है। और इस ओवर की समाप्ति करने के साथ ही मुंबई 100 रनों के ऊपर पहुंचा तीन विकेटों के नुकसान पर। और यहां से यह मैच जीतने के लिए इक्यानवे रनों की और जरूरत है। इक्यानवे रन बहुत मुश्किल नजर आ रहा है कि आपको यहां से मुंबई इंडियंस की टीम बना पाएगा, लेकिन फिर भी उम्मीद तो बनी हुई है क्योंकि हरमनप्रीत कौर जब तक खेल रही हैं तब तक आपको मुंबई की पूरी संभावनाएं हैं कि ये मैच को मुंबई इंडियंस की टीम जीत सकता है। भाई अगले बल्लेबाज कौन-कौन मौजूद हैं? अगले बल्लेबाजों में मुंबई के पास पूजा वस्त्राकर हैं, अमनजोत कौर मौजूद हैं, एस साजना हैं, शबनम इस्माइल हैं, हुमैरा काजी हैं। हुमैरा काजी तो आपको ऐसी खिलाड़ी हैं ना वो गेंदबाजी कर पाती हैं ना वो बल्लेबाजी कर पाती है, उनको बस टीम लेकर ढो रही है जैसे सवारी गाड़ी। और हरमनप्रीत कौर के लिए नए ओवर की शुरुआत। अभी मैंने पिछले ही ओवर में कहा था कि जब तक ये खेल रही हैं तब तक आप मैच में हार नहीं मान सकते। मेघना सिंह के नए ओवर की शुरुआत की पहली गेंद को हवा में ऊंचा लंबा स्ट्रोक और यह हरमनप्रीत कौर के बल्ले से पहला छक्का।
हरमनप्रीत कौर ने इस भारी बल्ले के साथ ऑफ स्टंप के बाहर एक लेंथ डिलीवरी थी, हल्का सा लेग स्टंप पे गई और गेंद को सामने की तरफ हवा में लॉन्च कर दिया था लॉन्ग ऑफ बाउंड्री के ऊपर से दर्शक दीर्घा में। छह रनों के लिए मुंबई 106 रनों के ऊपर पहुंची। 126वां छक्का WPL वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 के इस मैच नंबर 16वें में लगता हुआ कुल मिला के अभी तक 16 मैचेस के अंदर। अगली गेंद मेघना सिंह की दौड़ना शुरू कर रही हैं। सामने आपको दाएं हाथ की हरमनप्रीत कौर क्रीज के अंदर बिल्कुल खड़ी हुई हैं। एक और गेंद को हवा में ऊंचा लंबा स्ट्रोक मारने की कोशिश, गेंद इस बार कनेक्ट नहीं हुई लेकिन मिड ऑफ की गेंद आगे गिर गई है। पहला रन पूरा करेंगी। जब तक इस गेंद को मिड ऑफ के फील्डर गेंद के पीछे भागती फील्ड करती स्नेह राणा, तब तक दूसरा रन भी पूरा कर लिया है। तो दो रन इस गेंद के ऊपर पूरे करने के बाद मुंबई 108 रनों के ऊपर पहुंची, लेकिन मेघना सिंह की अगली गेंद के ऊपर बाउंड्री, चौका मिलता हुआ हरमनप्रीत कौर को इस ओवर की तीसरी गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी मेघना की, इंतजार कर रही थी क्योंकि मिड ऑफ ऊपर था। इस फुलर लेंथ डिलीवरी को मिड ऑफ के ऊपर से लॉन्च करके एक टप्पा खाने के बाद चार रनों के लिए पहुंचा दिया है हरमनप्रीत कौर ने। गजब का शॉट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से और हरमनप्रीत कौर के इस शानदार स्ट्रोक के साथ वो खुद पहुंच चुकी हैं 32 रनों के ऊपर 24 गेंदों का सामना करने के बाद। पता नहीं मिड ऑफ क्यों ऊपर रखा गया है इनके लिए, लेकिन मिड ऑफ जितना ज्यादा देर तक ऊपर रहेगा हरमनप्रीत कौर उस तरफ लगातार टारगेट करती रहेंगी। मेघना सिंह की गेंद, एक और चौका, दूसरी गेंद पर दूसरा लगातार चौका। ये एक बहुत महंगा ओवर साबित होता हुआ मेघना सिंह का। मेघना सिंह की ये चौथी गेंद थी और हरमनप्रीत कौर जो कि लगातार इस ओवर में आक्रामक बल्लेबाजी कर रही हैं, फुल टॉस गेंद थी और अपने पैरों को सामने की तरफ बैठ कर हरमनप्रीत कौर ने फ्लिक करके डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल दिया चार रनों के लिए। हरमन 36 पे पहुंची, मुंबई 116 पे पहुंची। मेघना सिंह की दो गेंदें मौजूद, 16 रन इस ओवर में आ चुके हैं और इसी ओवर की तलाश थी मुंबई इंडियंस को। अगर दो ऐसे और ओवर आ गए तो मैच अभी बना हुआ है, मैच अभी कहीं नहीं गया है। ये लीजिए, एक गैप में खेल दिया, पहला रन तेजी के साथ दौड़ रही है, दूसरे का कॉल किया है। ये तो दोनों खिलाड़ी चीते की तरह भागते हुए दूसरा रन पूरा कर लिया है। मेघना की गेंद शॉर्ट थी ऑफ स्टंप के बाहर, गाइड किया था डीप थर्ड वन बाउंड्री की तरफ, लेकिन जब तक इस गेंद के ऊपर शबनम शकील दौड़ के जाके फील्ड करती डीप थर्ड वन बाउंड्री पर, दो रनों के साथ पांच दो रनों के साथ 18 रन इस ओवर के अंदर आए हैं। पंद्रहवें ओवर की अंतिम गेंद, हरमनप्रीत कौर देखते ही देखते इसी ओवर में 18 रन बना के जो रिक्वायर्ड रेट।
बहुत धीमा हो गया था। उस रिक्वायर्ड रेट को अगर हम देखेंगे तो आपको बहुत तेज करके अब 119 रनों के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम को पहुंचा दिया है। मुंबई इंडियंस 119 रनों के ऊपर पहुंची तीन विकेटों के नुकसान पे। पंद्रहवें ओवर की समाप्ति भी इस मैच के अंदर हो चुकी है। मुंबई को चाहिए तीस गेंदें, साठ तीस गेंदों के ऊपर बहत्तर रनों की जरूरत, चौदह दशमलव चार शून्य रन प्रति ओवर के हिसाब से ये मैच जीतने के लिए स्कोर चाहिए इस मैच में जीतने के लिए इस टीम को, मुंबई इंडियंस को। जहां मेघना सिंह का यह तीसरा ओवर बहुत महंगा ओवर साबित हुआ, जिसमें 19 रन आए हैं कुल मिला के आपको इस मैच में, इस ओवर के अंदर। बहत्तर रन तीस गेंदों के ऊपर चाहिए मुंबई इंडियंस की टीम को। मेघना सिंह तीन ओवर के अंदर सैंतीस रन दिए हैं। सैंतीस रन देखिए अब तक आपको मेघना को कोई सफलता नहीं मिली है। मेघना के बाद स्नेह राणा आ गई हैं। ये तो मुझे लगता है कि 20-25 रनों का ओवर आने वाला है, क्योंकि स्नेह राणा सामने हैं और उनके सामने हरमनप्रीत कौर हैं। बहुत ही चलाक खिलाड़ी हैं स्नेह राणा। तेज गति की गेंद डाल दी ऑफ स्टंप पर, बल्लेबाज ने स्वीप कर दिया, उस तरफ फील्डर मौजूद हैं, एक ही रन मिल पाएगा इस गेंद के ऊपर। इस सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट कर दी है हरमनप्रीत कौर ने। मुंबई 120 रनों के ऊपर तीन विकेटें, 15 ओवर्स और एक गेंद की समाप्ति पर। इस पहले ही गेंद के ऊपर इन दोनों बल्लेबाजों ने सिंगल जो है वो भागकर पूरा कर लिया है। अगली गेंद आ रही है स्नेह राणा की तरफ से। एमेलिया कर एक रन बनाकर तीन गेंदों का सामना करने के बाद हरमनप्रीत कौर 40 रनों के ऊपर। एमिलिया कर को भी आक्रामक बल्लेबाजी करने की जरूरत। ये दूसरी गेंद के ऊपर रन नहीं आया, तीसरी गेंद के ऊपर सिंगल ले लिया है बल्लेबाजों ने। गेंद अच्छी थी, शॉट अच्छा था एमेलिया कर के लिए। बैकफुट पे जाके लॉन्ग ऑफ की तरफ सीधा शॉट खेला था। मुझे लगा कि 15-20 रन इस ओवर में आएंगे। स्नेह राणा ने तो केवल और केवल आपको दो ही रन दिए हैं। पर्पल कैप में जेस जॉनसन चार मैचेस में दस विकेटें ले चुकी हैं। उनके साथ राधा यादव भी चार मैचेस में दस विकेटें ले चुकी हैं। और आपको स्नेह राणा की चौथी गेंद आ रही है, सामने आपको हरमनप्रीत कौर तैयार। स्टंप्स की लाइन पे है, तीनों स्टंप्स के ऊपर गेंद डाली गई थी। हरमनप्रीत कौर के पास कोई मौका नहीं हाथ खोलने का, रूम नहीं मिला इनको और जैसे तैसे गेंद को डिफेंड कर देंगी। रन लेने का मौका नहीं मिला है इस चौथी गेंद के ऊपर स्नेह राणा की तरफ से। अगली गेंद के लिए तैयार हैं, सामने हरमनप्रीत कौर मौजूद, लॉन्च कर दिया और ये गेंद क्या छूटा लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ, एक टप्पा खाने के बाद चार रनों के लिए।
फीबी लिचफील्ड मौजूद थी लॉन्ग ऑन बाउंड्री के पास, लेकिन फीबी लिचफील्ड से ये कैच छूट गया। हरमनप्रीत कौर ने कदमों का इस्तेमाल करके बल्ले के बीचों बीच लेके सामने की तरफ खेलने की कोशिश की, लेकिन गेंद जो है वो सामने की तरफ लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ चला गया और लॉन्ग ऑन बाउंड्री के हाथों में ये कैच गया था, लेकिन लॉन्ग ऑन के फील्डर ने ये कैच ड्रॉप कर दिया और गेंद एक टप्पा खाने के बाद सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए, जहां अगली गेंद और ये सेकेंड लास्ट बॉल। कदमों का इस्तेमाल हरमनप्रीत कौर के द्वारा एक और लॉफ्टेड स्ट्रोक, लेकिन फील्डर वहां पे मौजूद। एक टप्पा खाने के बाद गेंद फील्डर की तरफ पहुंची। जब तक इस गेंद को वहां फील्डर वहां फील्ड करके थ्रो कर पाते, तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भाग कर ये एक रन और पूरा कर लिया है। इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर ली है और ये ओवर भी हम देख पा रहे हैं समाप्त हो चुका है। एक और ओवर समाप्त होता हुआ और एक और ओवर की समाप्ति के साथ स्कोर जो है वो 126 रनों के ऊपर इस मैच के अंदर पहुंचा। 126 रनों के ऊपर मुंबई इंडियंस तीन विकेटें 16 ओवरों की समाप्ति के बाद इस मैच में। स्नेह राणा के इस ओवर में केवल सात रन आया। बहुत अच्छा ओवर आपको स्नेह राणा ने जो है वो निकाल दिया और स्नेह राणा के ओवर की समाप्ति के बाद नए ओवर की शुरुआत जो है वो आने जा रही है गेंदबाजी में। और देखते हैं कप्तान कौन से गेंदबाज का जो है वो इस्तेमाल करने जा रही हैं। तो गेंदबाजी में दाएं हाथ की मोहम्मद शबनम शकील अपने नए ओवर की शुरुआत के साथ पहली गेंद लेके चली। शबनम शकील की पहली गेंद के ऊपर सामने हरमनप्रीत कौर तैयार नजर आ रही है। शकील की पहली गेंद कौर को ऑफ स्टंप पर आके फ्लिक कर दिया डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। बहुत ही सुंदर शॉट चार रनों के लिए हरमनप्रीत कौर इस चौके के साथ पहुंच चुकी है उनचास रनों के ऊपर। शकील की fuller length delivery outside the off stump, लेकिन शफल करके ऑफ स्टंप पर आके गेंद को फ्लिक करके बल्ले के बीचों बीच लेके डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ खेल के ये पूरे चार रन इस बल्लेबाज ने बटोर लिए हैं। बहुत ही सुंदर शॉट मार के चौका बटोरा इन्होंने और इस चौके के साथ जो स्कोर नजर आ रहा है वो अगर हम देखते हैं तो आपको हो चुका है 130 रन तीन विकेटों के नुकसान पर, जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं ये गेंदबाज। हरमनप्रीत कौर तैयार नजर आ रही हैं इस ओवर की अगली गेंद का सामना करने के लिए। शकील के लिए गेंद ऑफ स्टंप के बाहर, टप्पा खाने के बाद गेंद और बाहर की तरफ जा रही थी और इस बाहर जाती हुई गेंद के ऊपर बल्ला लगा के गेंद को खेल दिया वहां फील्डर के पास। जब तक इस गेंद को वहां फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाती तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़कर भागकर ये एक रन जो है वो और पूरा कर लिया है। तो इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है और ये ओवर जो है वो हम देखेंगे तो दूसरी गेंद के ऊपर सिंगल, पहली गेंद पर चौका, दूसरी गेंद पर सिंगल, जहां तीसरी गेंद लेकर आने के लिए गेंदबाज जो है वो तैयार हैं।
सामने आपको स्ट्राइक कीपर मौजूद हैं एमेलिया कर, और ये एमेलिया कर का शकील की गेंद पर हवा में लॉफ्टेड शॉट दर्शकों में छह रनों के लिए। तीसरी गेंद थी, फुलर लेंथ डिलीवरी पैरों के पास, मिडिल लेग स्टंप की लाइन के ऊपर अपने फ्रंट फुट को लेकर आके गेंद को स्वीप शॉट खेल दिया और गेंद बल्ले के बीचों बीच टकरा के डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर से उड़ती हुई निकल के चले गई दर्शक दीर्घाओं के अंदर। और ये आधे दर्जन रन बल्लेबाज एमेलिया कर को मिल चुके हैं। पैरों पर डाली हुई गेंद को स्वीप शॉट मार के स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ पहुंचाया और स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ पहुंचाकर ये छह रन बटोर लिए इन्होंने, जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार हैं। सामने आपको बैटिंग क्रीज के ऊपर देखते हैं कहां खेलती हैं इस शॉट के ऊपर। दाएं हाथ से ओवर द विकेट से गेंदबाजी करने के लिए तैयार। इस ओवर की अगली गेंद शबनम शकील, ये लीजिए वाइड प्लस चौका, पांच रन दे दिए मुफ्त में। शकील ने कमबैक करा दिया है इनको। लेग स्टंप के ऊपर थी ये गेंद एमेलिया कर के लिए और गेंद स्कूप मारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं। गेंद विकेट कीपर के पास पहुंची, विकेट कीपर रोकने में असमर्थ रही और गेंद वहां फाइन लेग बाउंड्री के बाहर। चार रन्स और वाइड के रूप में कुल मिला के पांच रन्स मिले हैं मुंबई को। 142 पर तीन मुंबई इंडियंस, तीन विकेटों के नुकसान पर। जीतने के लिए उनचास रनों की जरूरत 21 गेंदों के ऊपर। अगली गेंद के लिए तैयार हैं दाएं हाथ की शबनम शकील। शबनम शकील की है फुल लेंथ डिलीवरी स्टंप्स की लाइन के ऊपर थी। ऑफ स्टंप पर आके सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेंद को डिफेंड किया बल्लेबाज ने। गेंद बल्ले पर टकरा के मिड ऑफ के पास पहुंची और मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया है। जीतने के लिए अभी भी उनचास रन चाहिए, मुंबई मैच में कमबैक कर सकती है, क्योंकि जिस तरीके से मुंबई ने प्रदर्शन किया है बहुत संभावनाएं हैं कि आपको ये मैच ये टीम जीत सकती है। अगली गेंद तीनों स्टंप्स की लाइन के ऊपर शबनम शकील की गेंद और हल्के हाथों से खेल के बल्लेबाज ने सामने की तरफ ढकेला, बल्ले के बीचों बीच गेंद टकराई और जब तक इस गेंद को मिड ऑफ का फील्डर फील्ड करके थ्रो कर पाते, इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ते हुए भागकर ये एक और रन जो है वो पूरा कर लिया है। एक और रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर लिया है। एक और रन के साथ स्कोर हो गया बढ़कर एक सौ तिरालीस रन तीन विकेटों के नुकसान पर।
दाएं हाथ से शबनम शकील की अंतिम गेंद आ रही है। हरमनप्रीत कौर पचासा पूरा हो चुका है उस सिंगल के साथ ही हरमनप्रीत कौर का, जहां अगली गेंद को लेकर आने के लिए तैयार लेग स्टंप की लाइन पर, और ये गेंद को फ्लिक करके फाइन लेग बाउंड्री की तरफ खेल के एक रन बटोर लिया। और ये ओवर जो है वो हम देखेंगे तो समाप्त हो चुका है। सत्रह के बाद मुंबई इंडियंस 144 रन तीन विकेटों के नुकसान पर सत्रह ओवरों की समाप्ति हो चुकी है। मुंबई इंडियंस की टीम 144 रनों के ऊपर तीन विकेटें इस मैच के अंदर हो गई हैं इस खेल में। इधर एक और ओवर जो है वह समाप्त, तीन और ओवरों का खेल मौजूद नजर आ रहा है इस मैच में। यहां से मैच को जीतने के लिए मुंबई को सैंतालीस रन चाहिए और जब तक आपको बल्लेबाजी कर रही हैं हरमनप्रीत कौर, तब तक पूरी उम्मीदें बनी हुई हैं कि आपको मुंबई की टीम जीत सकती है। नए ओवर की शुरुआत हरमनप्रीत हरमनप्रीत कौर ने पहली गेंद को गैप में खेल दिया, सीमा रेखा की तरफ चार रन। लेग स्टंप की लाइन पर डाली हुई गेंद थी, अपने फ्रंट फुट को निकाल के ऑन साइड में गेंद को लॉफ्ट कर दिया था दो फील्डरों के बीच में से, और ये चार रन इस गेंद के ऊपर बल्लेबाजों ने बटोर लिया है। और इस चौके के साथ ही हरमन पहुंची पचपन रनों के ऊपर और मुंबई पहुंची 148 रनों के ऊपर। इस चौके के साथ 148 रनों के ऊपर यह टीम पहुंची। स्नेह राणा की गेंद के ऊपर कदमों का इस्तेमाल करके लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ चौका बटोरा था। अगली गेंद के लिए तैयार लेग स्टंप की लाइन पर हरमनप्रीत कौर दोबारा आगे बढ़ने की कोशिश, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के गेंदबाज की तरफ वापस ये गेंद पहुंची है और बचा हुआ कार्य गेंदबाज ने अपनी बाईं तरफ जाके इस गेंद को फील्ड कर लिया है। वहां रन लेने का कोई मौका इस गेंद के ऊपर इनको नहीं मिलने वाला है। अगली गेंद और हरमनप्रीत कौर कदमों का इस्तेमाल और ये आता हुआ लॉफ्टेड स्ट्रोक, छह रन। हरमन का ये दूसरा छक्का आता हुआ, कमाल की हिट मारी इन्होंने। स्नेह राणा जो कि थोड़ी सी फ्लाइट दी थी और इस फ्लाइटेड डिलीवरी के ऊपर हरमनप्रीत कौर इंतजार ही कर रही थी जैसे मानो इस गेंद का लॉन्ग ऑफ के ऊपर उठाकर छह रनों के लिए पहुंचा दिया है। तीन गेंदें मौजूद, अभी भी आपको पंद्रह गेंदें, मैच पूरी तरीके से बना हुआ है। मैच में अभी भी ये टीम जीत सकती है। एक और गेंद, एक बार फिर गेंद को गैप में ढकेल दिया, चौका मिल जाएगा अगली गेंद के ऊपर। हरमनप्रीत कौर पहुंची पैंसठ रनों के ऊपर, पैंसठ रन मात्र अड़तीस गेंदों का सामना करने के बाद। स्नेह राणा का ये ओवर, चौदह रन ऑलरेडी आ चुके हैं। पिछली गेंद के ऊपर छक्का आया था, पहली गेंद पर चौका आया था, दूसरी गेंद के ऊपर डॉट आया था, लेकिन अगली गेंद के ऊपर कदमों का इस्तेमाल, वाइडिश लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ एक और चौका।
तो ये एक और चौके के साथ मुंबई एक सौ बासठ रनों के ऊपर पहुंचा। स्नेह राणा की गेंद लेग स्टंप के ऊपर कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंच के फुल टॉस बना लिया हरमनप्रीत कौर ने और वाइडिश लॉन्ग ऑन बाउंड्री के ऊपर गेंद को मार के चार रन बटोर लिए हैं हरमनप्रीत कौर ने। और अब मुंबई पहुंच चुकी है 162 रनों के ऊपर। अंतिम गेंद लेकर आ रही हैं स्नेह राणा। आइए देखते हैं इस अंतिम गेंद के ऊपर क्या सिंगल लेके स्ट्राइक अपने पास रखेंगी हरमन या चौके और छक्के के लिए मारने के लिए जाएंगी। एक बार फिर फ्लाइटेड डिलीवरी ललचाया, लेकिन बल्लेबाज हरमनप्रीत कौर ने गेंद को लॉन्च कर दिया एक और छक्के के लिए। दूसरा छक्का और स्नेह राणा के अंतिम ओवर में 24 रन धो डाले हैं। ये जो अंतिम गेंद थी थोड़ी सी आगे डाली थी, हरमनप्रीत कौर गेंद की पिच तक पहुंची और गेंद की पिच तक पहुंच के गेंद को लॉन्ग ऑफ के ऊपर पहुंचा के खुद पहुंच गई 75 रनों के ऊपर। मुंबई को पहुंचा दिया एक सौ अड़सठ रनों के ऊपर और मुंबई अब जीत से केवल 23 रन दूर है। पिछले ओवर में लग रहा था कि मुंबई इस मैच को हार जाएगी, लेकिन एक ही ओवर में स्नेह राणा ने मैच का रुख बदल दिया, क्योंकि हरमनप्रीत कौर ने एक ही ओवर के अंदर 75 रन्स बना दिए हैं। क्या शॉट मारा इन्होंने, कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंची और गेंद की पिच तक पहुंच के गेंद को सामने की तरफ हवा में लॉन्च करके लॉन्ग ऑफ के ऊपर 6 रन्स बटोरे। दो छक्के उसी दिशा में लगाए और दो चौके ने तीन चौके आए और दो छक्के आए और स्ट्राइक दूसरे बल्लेबाज को इन्होंने दिया ही नहीं। अब 12 गेंदों में 23 रन्स। अब जीतने की जो संभावनाएं हैं मुंबई की ज्यादा बढ़ गई हैं। कल याद होगा दिल्ली लग रहा था कि मैच जीत जाएगा, अंत में दिल्ली हार गया। और नए ओवर की शुरुआत स्नेह राणा अपना ओवर समाप्त कर चुकी हैं, अपना स्पेल समाप्त कर चुकी हैं। और स्नेह राणा के इस ओवर के अंदर आपको बता दें 24 रनों के साथ ही मुंबई एक सौ अड़सठ रनों के ऊपर 3 विकेटें हो गई हैं। नए ओवर की शुरुआत हरमनप्रीत कौर से अंपायर कुछ बातचीत कर रही हैं, किसी चीज को लेकर अंपायर यहां बातचीत कर रही हैं, हरमनप्रीत कौर को कुछ बताती हुई। और 24 रन पिछले ओवर में आने के बाद अब केवल 23 रनों की जरूरत। ये 23 रन तो आपको हंस खेल के बना लेगी मुंबई इंडियंस, अगर हरमनप्रीत कौर जो है वो रह जाती हैं तो। ऐसा लग रहा है कि वहां कुछ मौजूद है। आज हरमनप्रीत कौर ने जब वो बल्ला बदला, बल्ला बदलने के बाद जो हुआ है वो गजब की बैटिंग हुई है भाई साहब। बहुत जबरदस्त प्रदर्शन हमें देखने को मिला। और अभी हम देखने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या परेशानी है, कहीं कैमरा तो नहीं टूट गया है। ग्राउंड डिले दिखाया जा रहा है, लेकिन अभी मैं देखने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या परेशानी है एग्जैक्टली।
Now something very strange has happened here. The sprinklers turned on unprovoked in between the overs. This game is sure not done as long as Harmanpreet Kaur is out there. She is on fire and now Mumbai only need 23 in just 12 deliveries. ये तो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जब तक आपको ये खेल रही हैं तब तक आपको मैच खत्म नहीं हुआ है। मैंने आपको बहुत देर पहले ही कहा था कि जब तक ये आपको खेलेंगे तब तक आपको इस मैच के अंदर जो है Harmanpreet Kaur has taken 24 from the over and equation is now 23 in last two overs. Sneh Rana finishes with 48 without any wicket. अच्छा, ये ऐसा लग रहा है कि ग्राउंड के ऊपर जो है वो पानी चालू कर दिया गया है। ये ग्राउंड के ऊपर पानी चालू हो गया है, जो स्प्रिंकलर हम कहते हैं, ये कैसे चालू हो गया पता नहीं, लेकिन ग्राउंड के ऊपर <clears throat> पानी चालू होने की वजह से मैच में थोड़ी सी रुकावट आई हुई है। Sudden halt in the play. Now as the water sprinkler came on the field, we have the super soppers out and dry up the outfield. तो सुपर सॉपर्स जो हैं वो जैसे ही स्प्रिंकलर जो पानी का फुहारा होता है मैदान पे होते हैं, वो पता नहीं किसने चालू कर दिया या अपने आप हो गया, कुछ तो हुआ, लेकिन अब सुपर सॉपर्स जो हैं वो आपको ग्राउंड को सुखाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसी चीजें होती नहीं हैं आपको क्रिकेट में, लेकिन यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। और 18 ओवरों में एक सौ अड़सठ रन बना चुकी है मुंबई इंडियंस की टीम, और ये momentum जो है वो तोड़ने वाला काम कर दिया है इस स्प्रिंकलर ने, क्योंकि बहुत अच्छी बैटिंग कर रही हैं हरमनप्रीत कौर और उनके साथ इस समय एमिलिया कर। लेकिन आने वाले बल्लेबाजों के ऊपर एक नजर डाल लेते हैं ध्यान, तो आने वाले बल्लेबाजों में आप देख सकते हैं अगली बल्लेबाज का जो नाम नजर आ रहा है, अगले आने वाले बल्लेबाजों का जो नाम नजर आ रहा है वो है आपको दाएं हाथ की खिलाड़ी पूजा वस्त्राकर। पूजा वस्त्राकर के अलावा अगर हम देखेंगे तो आपको यहाँ पर अगली बल्लेबाज जो मौजूद हैं वो है आपको एमिलिया कर आ गई हैं, अमनजोत कौर मौजूद हैं। अमनजोत कौर के अलावा अगर हम देखेंगे तो मौजूद हैं साजना नंबर आठ की पोजीशन पे, नौ के ऊपर आपको मौजूद नजर आ रही हैं यहाँ पर शबनम इस्माइल और हुमैरा काजी नंबर दस की पोजीशन पे, और नंबर ग्यारह की पोजीशन के ऊपर इस मुकाबले के अंदर जो बल्लेबाजी में मौजूद हैं वो साइका इशाक हैं। तो चलिए, ये वाटर स्प्रिंकलर पानी जो है वो हटा दिया गया है, ये अपने आप ही भाई हो रहा है यहाँ ग्राउंड पे कुछ भी। आइए मैं आप लोगों को दिखा दूं कि क्या एग्जैक्टली हुआ है, क्या परेशानी हुई है, क्यों मैच को रोका गया है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। तो आइए मैं आप लोगों को फटाफट जो है एक बार दिखाते चलूं कि आखिरकार क्या कुछ हुआ है।
लेकिन एक बार आप लोग वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कीजिए और लाइक करने के बाद आप लोगों को करना है चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि जब भी हम आपके साथ लाइव आएंगे तब आप लोगों को हर मैच का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो ये अगर आप देखेंगे तो जो ये पानी है, ये अगर आप देखेंगे तो ये वाला एरिया देख पा रहे होंगे आप लोग। आई थिंक अभी अभी तो नहीं देख पा रहे होंगे, लेकिन अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। एक सेकेंड दीजिए मुझे थोड़ा सा। ये आप देख रहे हैं, ये परेशानी का विषय है। हेलमेट पहन लिया है हरमनप्रीत कौर ने। अब लग रहा है कि हरमनप्रीत कौर जो है वो तैयार हैं आपको बैटिंग में खेलने के लिए। वाटर स्प्रिंकलर जो पानी के फुवारे होते हैं दोस्तों, वो आपको ग्राउंड के अंदर लगे हुए होते हैं और ये आपको परेशानी है। ये आप देखेंगे तो ये जो वाटर स्प्रिंकलर है ये आपको खुल चुके थे और पानी जो है इसकी वजह से आपको अच्छा खासा जो वो इकट्ठा हो गया और पानी इकट्ठा होने की वजह से हम देखेंगे तो आपको इस समय मैच को जो है वो रोक कर रखा गया है। यही आपको परेशानी है। और आउटफील्ड जो है वो हम देखेंगे तो आपको इस समय सुखाया जा रहा है। बारिश आते हुए तो हमने देखा है बहुत दफा मैच रुकते हुए, लेकिन ये पहली दफा शायद हुआ होगा क्रिकेट के इतिहास में कि किसी ने आ, फिर आपको ग्राउंड के अंदर अपने आप ही वाटर स्प्रिंकलर खुल गया हो और ये पानी के फुवारे अपने आप पूरे मैदान के ऊपर जो हैं वो पानी ही पानी कर चुके हैं। तो इसकी वजह से ग्राउंड स्टाफ आए हैं और ग्राउंड स्टाफ ने अपना कार्य कर दिया है बहुत भरपूर तरीके से। और अब हम देखेंगे तो हरमनप्रीत कौर जो कि यहाँ वार्म अप कर रही हैं, हरमनप्रीत कौर जो है वो तैयार हो रही हैं, जो कि इसके बाद अभी बैटिंग करने के लिए तैयार नजर आ रही हैं। तो चलिए यहाँ पर अब हरमनप्रीत कौर ने कहा है कि सारी चीज़ें ठीक हैं, अंपायर ने भी कहा है कि सारी चीज़ ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं आखिरी के दो ओवर का खेल। तनुजा कंवर बाएं हाथ की गेंदबाज, राउंड द विकेट से दाएं हाथ की एमेलिया कर के लिए पहली गेंद आती हुई, तेज गति की गेंद स्टंप्स की लाइन के ऊपर। एमेलिया कर ने पहली गेंद के ऊपर सिंगल लेके स्ट्राइक रोटेट कर लिया है और मुंबई पहुंच चुकी है एक सौ उनहत्तर रनों के ऊपर, तीन विकेटों के नुकसान पर, 18 ओवर और एक गेंद की समाप्ति पर 22 रनों की जरूरत अब यहां से मैच के जीतने के लिए, मात्र 11 गेंदों के ऊपर। अगली गेंद हरमनप्रीत कौर ने गेंद को हवा में ऊंचा लंबा स्ट्रोक और गेंद दर्शकों में छह रनों के लिए एक और छक्का लॉन्ग ऑफ के ऊपर मारा इन्होंने। हरमनप्रीत कौर के इस छक्के के साथ वो चौथा छक्का पूरा कर चुकी हैं। इकतालीस गेंदों के ऊपर इक्यासी रनों के ऊपर पहुंच गईं।
कदमों का इस्तेमाल किया तनुजा कंवर की इस दूसरी गेंद के ऊपर हरमनप्रीत कौर ने, और हरमनप्रीत कौर ने इस गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर पहुंचाया दर्शकों के अंदर, और ये पूरे के पूरे छह रन्स भी प्राप्त हो गए हैं इस फुल टॉस गेंद के ऊपर। तनुजा कंवर अगर ऐसी फुल टॉस देंगी तो बल्लेबाज कहां बख्शने वाली हैं। अगली गेंद राउंड द विकेट से फ्लाइटेड डिलीवरी लेग स्टंप की लाइन के ऊपर सीधे बल्ले से गेंद को पुश किया लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ, पहले रन का कॉल किया है और इस एक रन के साथ इन दोनों बल्लेबाजों ने रोटेट कर लिया है। मुंबई बयासी पे पहुंची बयालीस गेंदों के ऊपर। हरमनप्रीत कौर ने अभी तक इस सीरीज में कोई ऐसी पारी नहीं खेली थी, लेकिन आज इन्होंने कमाल कर दिया है। जबरदस्त प्रदर्शन, लाजवाब प्रदर्शन आपको इस मैच के अंदर। अगली गेंद के लिए दोबारा से तैयार हैं तनुजा कंवर। हरमनप्रीत कौर मौजूद लेग स्टंप की लाइन के ऊपर। लेग स्टंप के ऊपर आती हुई गेंद को बल्ले के बीचों बीच लेके सामने की तरफ हरमनप्रीत कौर ने ढकेल दिया और बाकी का कार्य जो है वो मिड ऑफ के फील्डर ने गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया है। एक और डॉट बॉल और आखिरी की एक और गेंद रह गई है बाकी, और एक और रन के साथ स्ट्राइक अमेलिया कर ने, हरमनप्रीत कौर ने अंतिम गेंद के ऊपर स्ट्राइक जो है वो रोटेट कर ली है। तो लेग स्टंप की लाइन के ऊपर आती हुई गेंद थी और लेग स्टंप की लाइन पर आती हुई गेंद के ऊपर बल्लेबाज ने उठाकर मारा था डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर, लेकिन मिला केवल और केवल एक और रन के लिए। एक और रन के साथ जीतने के लिए अंतिम ओवर में तेरह रन चाहिए। क्या तेरह और रन बना पाएगी मुंबई? कल की तरह ही यह मुकाबला जो है आज भी हो चुका है और सामने जो है स्ट्राइक के ऊपर वो है मौजूद हरमनप्रीत कौर। तो अंतिम ओवर में हरमनप्रीत कौर को चाहिए सत्रह रन अपना शतक पूरा करने के लिए। एक तरीका है, दो छक्के मारें और फिर तीन छक्के मार दे लगातार, इनका शतक पूरा हो जाएगा। जिसमें से पहली गेंद ऐश गार्डनर की, हरमनप्रीत कौर ने गेंद को उठाकर मारा एक और छक्के के लिए, पांचवा छक्का इनके बल्ले से आता हुआ और इस पांचवें छक्के के साथ हरमनप्रीत कौर नवासी पे पहुंच चुकी हैं। मुंबई के लिए ये पहला शतक भी पूरा हो चुका हो सकता है। ग्यारह रन और अगर बना ले अगली दो गेंदों पे और दो छक्के पड़ जाएं तो। एशली गार्डनर की अंतिम ओवर की शुरुआत की पहली गेंद थी, कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंच के हरमनप्रीत कौर ने लॉन्ग ऑन बाउंड्री के ऊपर से उठाकर मारा और गेंद सीधा जाके गिरी लॉन्ग ऑन के ऊपर छह रनों के लिए।
क्या वुमेन्स प्रीमियर लीग का पहला शतक आएगा? देखते हैं। जहां दाएं हाथ से अगली गेंद लेके चली लेग स्टंप की लाइन पर, हवा में एक बार फिर मारा गया शॉट, कवर बाउंड्री की तरफ एक और चौका। अब यहां पर शतक पूरा करने के लिए पहले तो दो रन भागने पड़ेंगे या एक रन भाग के एमेलिया कर को दे दें और एमेलिया कर फिर इनको स्ट्राइक दे दे एक रन के लिए। तिरानवे पे पहुंची, कदमों का इस्तेमाल करके गेंद की पिच तक पहुंच के इनसाइड आउट शॉट मार के इन्होंने डीप कवर बाउंड्री की तरफ उठा के मारा एक टप्पा खाने के बाद चार रनों के लिए। और अगली गेंद हरमनप्रीत कौर, और ये अगली गेंद के ऊपर हरमनप्रीत कौर ने सिंगल लिया है। इस सिंगल के साथ स्ट्राइक एमेलिया कर को दे दिया, यानी कि अंतिम के दो रनों में अगर एक रन एमेलिया कर देती है हरमनप्रीत कौर को, तो हरमनप्रीत कौर कोशिश कर सकती हैं एक छक्का मारने की और अपना शतक पूरा करने की। वुमेन्स प्रीमियर लीग के इतिहास में यह पहला शतक होगा जहां सैंतालीस गेंदों के ऊपर चौरानवे रनों के ऊपर मौजूद हैं हरमनप्रीत कौर। क्या सिंगल लेके स्ट्राइक देंगी एमेलिया कर? देखते हैं। एशली गार्डनर की गेंद और ये बड़ी चलाकी के साथ एमिलिया कर ने सिंगल निकाल दिया लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ खेल के। हरमनप्रीत कौर को ये सिंगल लेकर स्ट्राइक जो है वह वापस दे दी है, यानी कि मुंबई भी चाहता है, एमिलिया कर भी चाहती है कि इनका शतक पूरा हो। और इस ओवर की आखिरी की दो गेंदें, एक रन की जरूरत, और मान लीजिए अगर यहां एक विकेट गिर जाए तो कल की तरह आपको ये मैच जो है ड्रॉ हो सकता है और सुपर ओवर में जा सकता है, जहां एश गार्डनर आज के दिन की हो सकता है कि अंतिम गेंद लेकर आ रही है हरमनप्रीत कौर को। सारी चीजें तैयार हैं, एक रनों की जरूरत केवल इस मैच को जीतने के लिए। फील्डिंग में बदलाव किया जा रहा है, हरमनप्रीत कौर को छक्का चाहिए मैच जीतने के, इनका शतक पूरा करने के लिए। दाएं हाथ से एश गार्डनर चली, एश गार्डनर की second last delivery, Harmanpreet Kaur छक्का तो नहीं लगा पाएंगी लेकिन एक रन जरूर लगा दिया है। और Mumbai Indians Gujarat Giants के मुंह से इस जीत को छीन लिया है। एक समय पे लग रहा था कि Gujarat Giants इस मैच को आसानी के साथ जीत जाएगा, लेकिन हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रनों की शानदार पारी अड़तालीस गेंदों के ऊपर खेलकर इस मैच को जिता दिया। विनिंग शॉट इन्होंने पैरों पर डाली हुई तेज गति की गेंद के ऊपर स्वीप करके शॉर्ट फाइन लेग की तरफ खेलकर एक रन बटोर के मुंबई इंडियंस की टीम को सात विकेटों से जीत दिला दी। और इसी के साथ Gujarat Giants इस कंपटीशन से भी अब बाहर हो चुका है। मुंबई इस कंपटीशन में पॉइंट्स टेबल के ऊपर टेबल टॉपर बन जाएगा दस अंकों के साथ। लेकिन क्या जीत दर्ज की है, दो लगातार मैचेस, कल का मुकाबला दिल्ली और यूपी का मैच अंतिम गेंद के ऊपर दो रन नहीं बन पाए थे। आज मुंबई को चाहिए थे अंतिम ओवर में दस बारह रन, मुंबई तेरह रन। मुंबई इंडियंस की टीम ने ये तेरह रन बहुत आसानी के साथ बना लिए।
और मुंबई ने ये पांचवी जीत जो है इस कंपटीशन में दर्ज कर ली है। मुंबई का इस सीजन के अंदर एक और मुकाबला रह गया है बाकी, जो कि बैंगलोर के खिलाफ इसी मैदान पे 12 तारीख को होगा बैंगलोर और मुंबई का मुकाबला। लेकिन आइए जानते हैं कि इस मैच में शुरू से लेकर अंत तक क्या कुछ बीता। आज जब टॉस हुआ तो मुंबई की कप्तान टॉस को हार गई हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर टॉस को तो हार गई, लेकिन मुंबई इंडियंस को पहले गेंदबाजी करने का मौका मिला इस विकेट के ऊपर, जहां Gujarat Giants ने बैटिंग करते हुए 190 रनों की शानदार पारी खेली। सात विकेटें आपको Gujarat Giants की टीम ने इस मुकाबले के अंदर जो है वो गवाया, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन्स बनाए आपको चौदह गेंदों का सामना करने के बाद, लेकिन फिर आपको वुलवार्ट तेरह रनों के ऊपर आउट होकर चलती बनी। इनके साथ आज के इस मैच के अंदर सलामी बल्लेबाजी करने के लिए उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney, जिन्होंने शानदार पारी खेली 35 गेंदों के ऊपर छियासठ रनों की। अभी तक की अपने जीवन में इस इस कंपटीशन में सबसे बेहतरीन पारी इस सीजन के अंदर खेली थी, लेकिन छियासठ बना के यह आउट हो गई। नंबर तीन की पोजीशन पे आई दाएं हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ कुल मिला के चौहत्तर रन बनाए। क्या पारी खेली हेमलता ने, अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट का वुमेन्स प्रीमियर लीग का सर्वाधिक स्कोर भी बनाया 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रनों का, लेकिन फिर ये भी 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन बना के आउट हो गई। ये जैसे ही आउट हुई वैसे ही एक समय पर लग रहा था कि डेढ़ सौ तक ये टीम पहुंच सकती है, दो सौ तक पहुंच सकती है, लेकिन हेमलता के आउट होने के बाद पूरा पासा पलट गया। फिर आई फियोबी लिचफील्ड, बाएं हाथ की बल्लेबाज ने तीन रन बनाए चार गेंदों का सामना करने के बाद लिचफील्ड ने। लिचफील्ड के बाद आई दाएं हाथ की एश गार्डनर, कही जाती हैं पावर हिटर हैं, पावर हिटर का तो पता नहीं, लेकिन चार तीन गेंदें खेली पावर हिटर एश गार्डनर ने, रन बनाए केवल एक। अंत में वो तो भारती फूलमाली थी जिन्होंने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, एक चौका मारा और फूलमाली ने एक छक्का भी मारा। 161 का स्ट्राइक रेट रहा और तेरह गेंदों के ऊपर 21 रनों के ऊपर फूलमाली नॉट आउट रही। फूलमाली के बाद कैथरीन ब्राइस, जिन्होंने सात रनों की पारी आठ गेंदों के ऊपर खेली इस मैच में। कैथरीन ब्राइस के बाद स्नेह राणा दो गेंदों के ऊपर एक रनों के ऊपर इस मैच के अंदर खेलने में कामयाब रही। और तनुजा कंवर, जिन्होंने एक गेंद के ऊपर खाता खोलने में कामयाबी नहीं मिली तनुजा कंवर को। चार रन मुफ्त में मिले, तीन लेग बाई, एक वाइड और चार रन मुफ्त के अंदर इस मैच के अंदर मिले हैं। फॉल ऑफ विकेट्स 18 रनों के ऊपर मुंबई का पहला विकेट गिरा, दूसरा विकेट एक सौ उनतालीस रनों के ऊपर गिरा, तीसरा विकेट एक सौ बावन रनों के ऊपर गिरा, चौथा विकेट एक सौ उनसठ रनों के ऊपर गिरा, पांचवा विकेट एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर गिरा, छठा विकेट एक सौ उन्नासी रनों के ऊपर गिरा, सातवां विकेट एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर गिरा और इस तरीके से मुंबई इंडियंस ने एक सौ इक्यानवे रनों के ऊपर तीन विकेटें गंवाई 19 ओवर और पांच गेंदों की समाप्ति पर। गेंदबाजी में हेली मैथ्यूज ने अपने तीन ओवर के अंदर 22 रन देके एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के साथ शबनेम शबनेम इस्माइल चार ओवर में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक अपने चार ओवर में 31 रन देके दो विकेट्स निकाले साइका इशाक ने। फिर आई नैट स्कीवर ब्रंट अपने दो ओवर में 23 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद आपको गेंदबाजी करने उतरी पूजा वस्त्राकर, चार ओवर 45 रन और एक सफलता। फिर आई अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने एक ओवर में 10 रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई अमनजोत कौर। और इसके बाद एमेलिया कर उतरी, एक ओवर के अंदर 15 रन और कोई सफलता नहीं। एमेलिया कर के बाद एस साजना आई, एक ओवर के अंदर 11 रन और एक सफलता इस मैच में। पावर प्ले में बावन रन और 19 ओवर पांच गेंदों में मुंबई के खिलाफ गुजरात ने बनाए 190 रन सात विकेटों के नुकसान के बाद। जब मुंबई की टीम पीछा करने उतरी तो मुंबई को एक सौ इक्यानवे रन बनाने थे। पहले तो लगा कि बड़ा मुश्किल है कार्य, जब यास्तिका भाटिया 36 गेंदों के ऊपर उनचास रनों की एक बहुत अच्छी स्टार्ट देकर आउट हुई। आठ चौका मारा इन्होंने, एक छक्का मारा, लेकिन फिर उनचास पे आउट हो गई। गार्डनर की गेंद पे उन्होंने खुद ही कैच पकड़ा अपनी बाईं तरफ भागकर। इनके साथ ओपनिंग करने उतरी थी हेली मैथ्यूज, जिन्होंने 21 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाए, चार चौके मारे हेली मैथ्यूज ने। लेकिन इस सीजन में अभी तक हेली मैथ्यूज का कोई जबरदस्त प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट उतरी, जिन्होंने चार गेंदों के ऊपर दो रनों की पारी खेली और फिर आपको ये आउट हो गई। अच्छा ही हुआ कि आउट हो गई, क्योंकि फिर हरमनप्रीत कौर का आगाज हुआ पारी में। हरमनप्रीत कौर शुरू में तो ये रना बॉल पारी खेल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि ये आज बड़ा शॉट मार ही नहीं पाएंगी, लेकिन फिर स्ट्रैटेजिक टाइम आउट जब तेरहवें ओवर में लिया गया तब इन्होंने एक अलग बल्ला मंगाया और इस अलग बल्ले से ऐसा धूम धड़ाका मचाया दोस्तों इन्होंने कि 10 चौके लगा दिए, पांच छक्के लगा दिए, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट और one of the finest innings in T twenty cricket आप देखेंगे। ऐसी पारी आपको शायद ही जल्दी देखने को मिलती है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। और हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रन बनाए 48 गेंदों में, 10 चौके, पांच छक्के, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से रहा।
अंत में एमेलिया कर 12 रन बनाए 10 गेंदों का सामना करने के बाद। एक छक्का भी एमेलिया कर ने इस मैच के अंदर लगाया, लेकिन एमेलिया कर अंत में नाबाद रही हरमनप्रीत कौर के साथ और इन दोनों ने मिलकर मुंबई को जीत दिला दी सात विकेटों से। लेकिन जो ये मुफ्त में पंद्रह रन मिले, एक तो गुजरात ने दस पंद्रह रन कम बनाए थे, दूसरा ये पंद्रह रन इन्होंने मुफ्त में भी दे दिया। ये भी आपको बहुत बड़ा कारण रहा है मुंबई के जीतने का। चार बाई, चार लेग बाई, सात वाइड और 19 ओवर पांच गेंदों में मुंबई इंडियंस एक सौ इक्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पे। फॉल ऑफ विकेट्स 50 रन पे पहला विकेट मैथ्यूज का गिरा, संतावन पे दूसरा विकेट गिरा, तीसरा विकेट अंठानवे पे गिरा। आज गेंदबाजी में एशली गार्डनर ने तीन ओवर पांच गेंदों में 22 रन देके एक विकेट निकाला। अंतिम ओवर में 13 रन बचाने थे, लेकिन वो 13 रन बचा नहीं पाई। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में 24 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। तनुजा कंवर ने चार ओवर में 21 रन देके एक विकेट निकाला इस मुकाबले में। तनुजा कंवर के बाद इस मैच के अंदर आई गेंदबाजी में आ, मेघना सिंह। मेघना सिंह ने आज तीन ओवर की गेंदबाजी करी और इतनी खराब गेंदबाजी करी इन्होंने कि इकतीस रन लुटा दिया अपनी गेंदबाजी में और विकेट के नाम पे दोस्तों इनको कोई कोई विकेट नहीं मिला। सैंतीस रन इन्होंने आपको इस मैच के अंदर जो है वो गेंदबाजी के साथ जो है वो दिए हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को गेंदबाजी करने के लिए जो उतरे वो आप थी, आपको थी मेघना सिंह के बाद इनका नाम था शबनम मोहम्मद शकील और शबनम शकील ने आज के दिन गेंदबाजी के साथ कुछ खास प्रदर्शन इन्होंने भी नहीं करके दिखाया और शकील ने आज अपने तीन ओवर में इकतीस रन देके एक विकेट निकाला। शबनम शकील के बाद इस मैच के अंदर गेंदबाजी करने के लिए जो उतरी वो थी, अगर हम देखते हैं तो आपको अंतिम गेंदबाज जिनका नाम था स्नेह राणा। इनके ही ओवर में 24 रन आए थे और वहीं से पूरा मैच का रुख बदल गया था। पावर प्ले में मुंबई ने अंठावन पचास रन बनाए और आज हरमनप्रीत कौर के पंचानवे रनों की शानदार पारी से मुंबई ने इस मुकाबले को सात विकेटों से जीत लिया है। और आज की प्लेयर ऑफ द मैच, हम कहें वुमेन ऑफ द मैच, तो वो है हरमनप्रीत कौर कप्तान। क्या पारी खेली है कप्तान ने इस मैच में, जबरदस्त लाजवाब पारी। लेकिन अब पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल क्या हैं, आइए एक नजर पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल डाल लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल के ऊपर क्या कुछ कहानी रही है। तो पॉइंट्स टेबल की कहानी आपकी स्क्रीन पर ये रही। नंबर एक के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम छलांग लगा चुकी है नंबर दो से।
सात मुकाबलों में पांच जीत मुंबई इंडियंस के नाम और पांच जीत के साथ दो हार, दस अंकों के साथ मुंबई नंबर एक पर, रन रेट प्लस 0.3 का। नंबर दो पे Delhi Capitals, छह मैचेस में चार जीत दो हार, आठ अंकों के साथ वो नंबर दो पे, plus zero point plus one point zero का रन रेट है दिल्ली का। नंबर तीन पर बैंगलोर है, छह मुकाबलों में तीन जीत तीन हार, छह अंकों के साथ प्लस जीरो पॉइंट जीरो के रन रेट के साथ नंबर तीन पर हैं। यूपी वॉरियर्स सात मुकाबलों में छह अंकों के साथ आपको नंबर चार पे है, जिनके नाम छह अंक हैं, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का रन रेट है। और बता दें कि यूपी वॉरियर्स नंबर चार की पोजीशन पे। नंबर पांच की पोजीशन पे Gujarat Giants, छह मुकाबलों में एक जीत पांच हार, दो अंकों के साथ ये नंबर पांच की पोजीशन पे। अगर आज गुजरात जीत जाती तो अपने लिए उम्मीदें बनाई रखती, लेकिन अब गुजरात लगभग लगभग आप मान के चलें कि 80% बाहर ही हो गई है, लेकिन आउटसाइड अपॉर्चुनिटी अभी भी बनी हुई है, क्योंकि गुजरात अगर अपने दोनों मैच जीत जाए तो छह अंकों तक पहुंच जाए और यूपी भी अगर अपना आखिरी मैच हार जाए तो वो छह अंकों पे ही रह जाएंगे, और बैंगलोर भी अगर अपने दोनों मैचेस हार जाए तो आप लोगों को आपको गुजरात के लिए थोड़ा बहुत मौका बन सकता है। लेकिन अब गुजरात आप मान के चलें कि ये टीम जो है इस कंपटीशन से, वुमेन्स प्रीमियर लीग से, 2024 के वुमेन्स प्रीमियर लीग से बाहर ही लगभग लगभग हो गई है। तो आइए इस मैच के अंदर छक्का तो नहीं लगा पाएंगी, लेकिन एक रन जरूर लगा दिया है और Mumbai Indians Gujarat Giants के मुंह से इस जीत को छीन लिया है। एक समय पे लग रहा था कि Gujarat Giants इस मैच को आसानी के साथ जीत जाएगा, लेकिन हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रनों की शानदार पारी 48 गेंदों के ऊपर खेलकर इस मैच को जिता दिया। विनिंग शॉट इन्होंने पैरों पर डाली हुई तेज गति की गेंद के ऊपर स्वीप करके शॉर्ट फाइन लेग की तरफ खेलकर एक रन बटोर के मुंबई इंडियंस की टीम को सात विकेटों से जीत दिला दी। और इसी के साथ Gujarat Giants इस कंपटीशन से भी अब बाहर हो चुका है। मुंबई इस कंपटीशन में पॉइंट्स टेबल के ऊपर टेबल टॉपर बन जाएगा दस अंकों के साथ। लेकिन क्या जीत दर्ज की है, दो लगातार मैचेस, कल का मुकाबला दिल्ली और यूपी का मैच अंतिम गेंद के ऊपर दो रन नहीं बन पाए थे। आज मुंबई को चाहिए थे अंतिम ओवर में 10-12 रन, मुंबई 13 रन। मुंबई इंडियंस की टीम ने ये 13 रन बहुत आसानी के साथ बना लिए और मुंबई ने ये पांचवी जीत जो है इस कंपटीशन में दर्ज कर ली है। मुंबई का इस सीजन के अंदर एक और मुकाबला रह गया है बाकी, जो कि बैंगलोर के खिलाफ इसी मैदान पे 12 तारीख को होगा बैंगलोर और मुंबई का मुकाबला। लेकिन आइए जानते हैं कि इस मैच में शुरू से लेकर अंत तक क्या कुछ बीता।
आज जब टॉस हुआ तो मुंबई की कप्तान टॉस को हार गई। हरमनप्रीत कौर हरमनप्रीत कौर टॉस को तो हार गई, लेकिन मुंबई इंडियंस को पहले गेंदबाजी करने का मौका मिला इस विकेट के ऊपर, जहां Gujarat Giants ने बैटिंग करते हुए 190 रनों की शानदार पारी खेली। सात विकेटें आपको Gujarat Giants की टीम ने इस मुकाबले के अंदर जो है वो गवाया, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन्स बनाए आपको चौदह गेंदों का सामना करने के बाद, लेकिन फिर आपको वुलवार्ट तेरह रनों के ऊपर आउट होकर चलती बनी। इनके साथ आज के इस मैच के अंदर सलामी बल्लेबाजी करने के लिए उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney, जिन्होंने शानदार पारी खेली 35 गेंदों के ऊपर छियासठ रनों की। अभी तक की अपने जीवन में इस इस कंपटीशन में सबसे बेहतरीन पारी इस सीजन के अंदर खेली थी, लेकिन छियासठ बना के यह आउट हो गई। नंबर तीन की पोजीशन पे आई दाएं हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ कुल मिला के चौहत्तर रन बनाए। क्या पारी खेली हेमलता ने, अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट का वुमेन्स प्रीमियर लीग का सर्वाधिक स्कोर भी बनाया 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रनों का, लेकिन फिर ये भी 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन बना के आउट हो गई। ये जैसे ही आउट हुई वैसे ही एक समय पर लग रहा था कि डेढ़ सौ तक ये टीम पहुंच सकती है, दो सौ तक पहुंच सकती है, लेकिन हेमलता के आउट होने के बाद पूरा पासा पलट गया। फिर आई फियोबी लिचफील्ड, बाएं हाथ की बल्लेबाज ने तीन रन बनाए चार गेंदों का सामना करने के बाद लिचफील्ड ने। लिचफील्ड के बाद आई दाएं हाथ की एश गार्डनर, कही जाती हैं पावर हिटर हैं, पावर हिटर का तो पता नहीं, लेकिन चार तीन गेंदें खेली पावर हिटर एश गार्डनर ने, रन बनाए केवल एक। अंत में वो तो भारती फूलमाली थी जिन्होंने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, एक चौका मारा और फूलमाली ने एक छक्का भी मारा। एक सौ इकसठ का स्ट्राइक रेट रहा और तेरह गेंदों के ऊपर 21 रनों के ऊपर फूलमाली नॉट आउट रही। फूलमाली के बाद कैथरीन ब्राइस, जिन्होंने सात रनों की पारी आठ गेंदों के ऊपर खेली इस मैच में। कैथरीन ब्राइस के बाद स्नेह राणा दो गेंदों के ऊपर एक रनों के ऊपर इस मैच के अंदर खेलने में कामयाब रही। और तनुजा कंवर, जिन्होंने एक गेंद के ऊपर खाता खोलने में कामयाबी नहीं मिली तनुजा कंवर को। चार रन मुफ्त में मिले, तीन लेग बाई, एक वाइड और चार रन मुफ्त के अंदर इस मैच के अंदर मिले हैं। फॉल ऑफ विकेट्स अठारह रनों के ऊपर मुंबई का पहला विकेट गिरा, दूसरा विकेट एक सौ उनतालीस रनों के ऊपर गिरा, तीसरा विकेट एक सौ बावन रनों के ऊपर गिरा, चौथा विकेट एक सौ उनसठ रनों के ऊपर गिरा, पांचवा विकेट एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर गिरा, छठा विकेट एक सौ उन्नासी रनों के ऊपर गिरा, सातवां विकेट एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर गिरा। और इस तरीके से मुंबई इंडियंस ने एक सौ इक्यानवे रनों के ऊपर तीन विकेटें गंवाई उन्नीस ओवर और पांच गेंदों की समाप्ति पर।
गेंदबाजी में हेली मैथ्यूज ने अपने तीन ओवर के अंदर 22 रन देके एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के साथ शबनेम शबनेम इस्माइल चार ओवर में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक अपने चार ओवर में 31 रन देके दो विकेट्स निकाले साइका इशाक ने। फिर आई नैट स्कीवर ब्रंट अपने दो ओवर में 23 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद आपको गेंदबाजी करने उतरी पूजा वस्त्राकर, चार ओवर 45 रन और एक सफलता। फिर आई अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने एक ओवर में 10 रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई अमनजोत कौर। और इसके बाद एमेलिया कर उतरी, एक ओवर के अंदर 15 रन और कोई सफलता नहीं। एमेलिया कर के बाद एस साजना आई, एक ओवर के अंदर 11 रन और एक सफलता इस मैच में। पावर प्ले में बावन रन और 19 ओवर पाँच गेंदों में मुंबई के खिलाफ गुजरात ने बनाए 190 रन सात विकेटों के नुकसान के बाद। जब मुंबई की टीम पीछा करने उतरी तो मुंबई को एक सौ इक्यानवे रन बनाने थे। पहले तो लगा कि बड़ा मुश्किल है कार्य, जब यास्तिका भाटिया 36 गेंदों के ऊपर उनचास रनों की एक बहुत अच्छी स्टार्ट देकर आउट हुई। आठ चौका मारा इन्होंने, एक छक्का मारा, लेकिन फिर उनचास पे आउट हो गई। गार्डनर की गेंद पे उन्होंने खुद ही कैच पकड़ा अपनी बाईं तरफ भागकर। इनके साथ ओपनिंग करने उतरी थी हेली मैथ्यूज, जिन्होंने 21 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाए, चार चौके मारे हेली मैथ्यूज ने। लेकिन इस सीजन में अभी तक हेली मैथ्यूज का कोई जबरदस्त प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट उतरी, जिन्होंने चार गेंदों के ऊपर दो रनों की पारी खेली और फिर आपको ये आउट हो गई। अच्छा ही हुआ कि आउट हो गई, क्योंकि फिर हरमनप्रीत कौर का आगाज हुआ पारी में। हरमनप्रीत कौर शुरू में तो ये रना बॉल पारी खेल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि ये आज बड़ा शॉट मार ही नहीं पाएंगी, लेकिन फिर स्ट्रैटेजिक टाइम आउट जब तेरहवें ओवर में लिया गया तब इन्होंने एक अलग बल्ला मंगाया और इस अलग बल्ले से ऐसा धूम धड़ाका मचाया दोस्तों इन्होंने कि दस चौके लगा दिए, पांच छक्के लगा दिए, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट और one of the finest innings in T twenty cricket आप देखेंगे। ऐसी पारी आपको शायद ही जल्दी देखने को मिलती है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। और हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रन बनाए अड़तालीस गेंदों में, दस चौके, पांच छक्के, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से रहा। अंत में एमेलिया कर बारह रन बनाए दस गेंदों का सामना करने के बाद, एक छक्का भी एमेलिया कर ने इस मैच के अंदर लगाया, लेकिन एमेलिया कर अंत में नाबाद रही हरमनप्रीत कौर के साथ और इन दोनों ने मिलकर मुंबई को जीत दिला दी सात विकेटों से। लेकिन जो ये मुफ्त में पंद्रह रन मिले एक तो गुजरात ने 10-15 रन कम बनाए थे, दूसरा ये 15 रन इन्होंने मुफ्त में भी दे दिया। ये भी आपको बहुत बड़ा कारण रहा है मुंबई के जीतने का। चार बाई, चार लेग बाई, सात वाइड और 19 ओवर पांच गेंदों में मुंबई इंडियंस एक सौ इक्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पे। फॉल ऑफ विकेट्स 50 रन पे पहला विकेट मैथ्यूज का गिरा, संतावन पे दूसरा विकेट गिरा, तीसरा विकेट अंठानवे पे गिरा। आज गेंदबाजी में एशली गार्डनर ने तीन ओवर पांच गेंदों में 22 रन देके एक विकेट निकाला। अंतिम ओवर में 13 रन बचाने थे लेकिन वो 13 रन बचा नहीं पाई। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में 24 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। तनुजा कंवर ने चार ओवर में 21 रन देके एक विकेट निकाला इस मुकाबले में। तनुजा कंवर के बाद इस मैच के अंदर आई गेंदबाजी में आ, मेघना सिंह। मेघना सिंह ने आज तीन ओवर की गेंदबाजी करी और इतनी खराब गेंदबाजी करी इन्होंने कि इकतीस रन लुटा दिया अपनी गेंदबाजी में और विकेट के नाम पे दोस्तों इनको कोई कोई विकेट नहीं मिला। सैंतीस रन इन्होंने आपको इस मैच के अंदर जो है वो गेंदबाजी के साथ जो है वो दिए हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को गेंदबाजी करने के लिए जो उतरे वो आप थी, आपको थी मेघना सिंह के बाद इनका नाम था शबनम मोहम्मद शकील और शबनम शकील ने आज के दिन गेंदबाजी के साथ कुछ खास प्रदर्शन इन्होंने भी नहीं करके दिखाया और शकील ने आज अपने तीन ओवर में इकतीस रन देके एक विकेट निकाला। शबनम शकील के बाद इस मैच के अंदर गेंदबाजी करने के लिए जो उतरी वो थी, अगर हम देखते हैं तो आपको अंतिम गेंदबाज जिनका नाम था स्नेह राणा, इनके ही ओवर में 24 रन आए थे और वहीं से पूरा मैच का रुख बदल गया था। पावर प्ले में मुंबई ने अंठावन पचास रन बनाए और आज हरमनप्रीत कौर के पंचानवे रनों की शानदार पारी से मुंबई ने इस मुकाबले को सात विकेटों से जीत लिया है। और आज की प्लेयर ऑफ द मैच, हम कहें वुमेन ऑफ द मैच, तो वो है हरमनप्रीत कौर कप्तान। क्या पारी खेली है कप्तान ने इस मैच में, जबरदस्त लाजवाब पारी। लेकिन अब पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल क्या हैं, आइए एक नजर पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल डाल लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल के ऊपर क्या कुछ कहानी रही है। तो पॉइंट्स टेबल की कहानी आपकी स्क्रीन पर ये रही। नंबर एक के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम छलांग लगा चुकी है नंबर दो से। सात मुकाबलों में पांच जीत मुंबई इंडियंस के नाम और पांच जीत के साथ दो हार, दस अंकों के साथ मुंबई नंबर एक पर, रन रेट प्लस 0.3 का। नंबर दो पे Delhi Capitals, छह मैचेस में चार जीत दो हार, आठ अंकों के साथ वो नंबर दो पे, plus zero point plus one point zero का रन रेट है दिल्ली का। नंबर तीन पर बैंगलोर है, छह मुकाबलों में तीन जीत तीन हार, छह अंकों के साथ प्लस 0.0 के रन रेट के साथ नंबर तीन पर हैं। यूपी वॉरियर्स सात मुकाबलों में छह अंकों के साथ आपको नंबर चार पे है, जिनके नाम छह अंक हैं, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का रन रेट है। और बता दें कि यूपी वॉरियर्स नंबर चार की पोजीशन पे। नंबर पांच की पोजीशन पे Gujarat Giants, छह मुकाबलों में एक जीत पांच हार, दो अंकों के साथ ये नंबर पांच की पोजीशन पे। अगर आज गुजरात जीत जाती तो अपने लिए उम्मीदें बनाई रखती, लेकिन अब गुजरात लगभग लगभग आप मान के चलें कि 80% बाहर ही हो गई है, लेकिन आउटसाइड अपॉर्चुनिटी अभी भी बनी हुई है, क्योंकि गुजरात अगर अपने दोनों मैच जीत जाए तो छह अंकों तक पहुंच जाए और यूपी भी अगर अपना आखिरी मैच हार जाए तो वो छह अंकों पे ही रह जाएंगे। और बैंगलोर भी अगर अपने दोनों मैचेस हार जाए तो आप लोगों को आपको, अ, गुजरात के लिए थोड़ा बहुत मौका बन सकता है। लेकिन अब गुजरात छक्का तो नहीं लगा पाएंगी, लेकिन एक रन जरूर लगा दिया है और Mumbai Indians Gujarat Giants के मुंह से इस जीत को छीन लिया है। एक समय पे लग रहा था कि Gujarat Giants इस मैच को आसानी के साथ जीत जाएगा, लेकिन हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रनों की शानदार पारी 48 गेंदों के ऊपर खेलकर इस मैच को जिता दिया। विनिंग शॉट इन्होंने पैरों पर डाली हुई तेज गति की गेंद के ऊपर स्वीप करके शॉर्ट फाइन लेग की तरफ खेलकर एक रन बटोर के Mumbai Indians की टीम को सात विकेटों से जीत दिला दी। और इसी के साथ Gujarat Giants इस कंपटीशन से भी अब बाहर हो चुका है। मुंबई इस कंपटीशन में पॉइंट्स टेबल के ऊपर टेबल टॉपर बन जाएगा दस अंकों के साथ। लेकिन क्या जीत दर्ज की है, दो लगातार मैचेस। कल का मुकाबला दिल्ली और यूपी का मैच अंतिम गेंद के ऊपर दो रन नहीं बन पाए थे। आज मुंबई को चाहिए थे अंतिम ओवर में दस बारह रन, मुंबई तेरह रन। Mumbai Indians की टीम ने ये तेरह रन बहुत आसानी के साथ बना लिए और मुंबई ने ये पांचवी जीत जो है इस कंपटीशन में दर्ज कर ली है। मुंबई का इस सीजन के अंदर एक और मुकाबला रह गया है बाकी, जो कि बैंगलोर के खिलाफ इसी मैदान पे बारह तारीख को होगा बैंगलोर और मुंबई का मुकाबला। लेकिन आइए जानते हैं कि इस मैच में शुरू से लेकर अंत तक क्या कुछ बीता। आज जब टॉस हुआ तो मुंबई की कप्तान टॉस को हार गई हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर टॉस को तो हार गई, लेकिन मुंबई इंडियंस को पहले गेंदबाजी करने का मौका मिला इस विकेट के ऊपर, जहां Gujarat Giants ने बैटिंग करते हुए एक सौ नब्बे रनों की शानदार पारी खेली। सात विकेटें आपको Gujarat Giants की टीम ने इस मुकाबले के अंदर जो है वो गवाया।
जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन बनाए आपको चौदह गेंदों का सामना करने के बाद, लेकिन फिर आपको वुलवार्ट तेरह रनों के ऊपर आउट होकर चलती बनी। इनके साथ आज के इस मैच के अंदर सलामी बल्लेबाजी करने के लिए उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney, जिन्होंने शानदार पारी खेली 35 गेंदों के ऊपर छियासठ रनों की। अभी तक की अपने जीवन में इस इस कंपटीशन में सबसे बेहतरीन पारी इस सीजन के अंदर खेली थी, लेकिन छियासठ बना के यह आउट हो गई। नंबर तीन की पोजीशन पे आई दाएं हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ कुल मिला के चौहत्तर रन बनाए। क्या पारी खेली हेमलता ने, अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट का वुमेन्स प्रीमियर लीग का सर्वाधिक स्कोर भी बनाया 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रनों का, लेकिन फिर ये भी 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन बना के आउट हो गई। ये जैसे ही आउट हुई वैसे ही एक समय पे लग रहा था कि डेढ़ सौ तक ये टीम पहुंच सकती है, दो सौ तक पहुंच सकती है, लेकिन हेमलता के आउट होने के बाद पूरा पासा पलट गया। फिर आई फियोबी लिचफील्ड, बाएं हाथ की बल्लेबाज ने तीन रन बनाए चार गेंदों का सामना करने के बाद लिचफील्ड ने। लिचफील्ड के बाद आई दाएं हाथ की एश गार्डनर, कही जाती हैं पावर हिटर हैं, पावर हिटर का तो पता नहीं, लेकिन चार तीन गेंदें खेली पावर हिटर एश गार्डनर ने, रन बनाए केवल एक। अंत में वो तो भारती फूलमाली थी जिन्होंने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, एक चौका मारा और फूलमाली ने एक छक्का भी मारा। एक सौ इकसठ का स्ट्राइक रेट रहा और तेरह गेंदों के ऊपर 21 रनों के ऊपर फूलमाली नॉट आउट रही। फूलमाली के बाद कैथरीन ब्राइस, जिन्होंने सात रनों की पारी आठ गेंदों के ऊपर खेली इस मैच में। कैथरीन ब्राइस के बाद स्नेह राणा दो गेंदों के ऊपर एक रनों के ऊपर इस मैच के अंदर खेलने में कामयाब रही। और तनुजा कंवर, जिन्होंने एक गेंद के ऊपर खाता खोलने में कामयाबी नहीं मिली तनुजा कंवर को। चार रन मुफ्त में मिले, तीन लेग बाई, एक वाइड और चार रन मुफ्त के अंदर इस मैच के अंदर मिले हैं। फॉल ऑफ विकेट्स अठारह रनों के ऊपर मुंबई का पहला विकेट गिरा, दूसरा विकेट एक सौ उनतालीस रनों के ऊपर गिरा, तीसरा विकेट एक सौ बावन रनों के ऊपर गिरा, चौथा विकेट एक सौ उनसठ रनों के ऊपर गिरा, पांचवा विकेट एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर गिरा, छठा विकेट एक सौ उनासी रनों के ऊपर गिरा, सातवां विकेट एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर गिरा। और इस तरीके से मुंबई इंडियंस ने एक सौ इक्यानवे रनों के ऊपर तीन विकेटें गंवाई उन्नीस ओवर और पांच गेंदों की समाप्ति पर। गेंदबाजी में हेली मैथ्यूज ने अपने तीन ओवर के अंदर 22 रन देके एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के साथ शबनेम शबनेम इस्माइल चार ओवर में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक अपने चार ओवर में 31 रन देके दो विकेट्स निकाले साइका इशाक ने।
फिर आई नैट स्कीवर ब्रंट, अपने दो ओवर में तेईस रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद आपको गेंदबाजी करने उतरी पूजा वस्त्राकर, चार ओवर पैंतालीस रन और एक सफलता। फिर आई अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने एक ओवर में दस रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई अमनजोत कौर। और इसके बाद एमेलिया कर उतरी, एक ओवर के अंदर पंद्रह रन और कोई सफलता नहीं। एमेलिया कर के बाद एस साजना आई, एक ओवर के अंदर ग्यारह रन और एक सफलता इस मैच में। पावर प्ले में बावन रन और उन्नीस ओवर पाँच गेंदों में मुंबई के खिलाफ गुजरात ने बनाए एक सौ नब्बे रन सात विकेटों के नुकसान के बाद। जब मुंबई की टीम पीछा करने उतरी तो मुंबई को एक सौ इक्यानवे रन बनाने थे। पहले तो लगा कि बड़ा मुश्किल है कार्य, जब यास्तिका भाटिया 36 गेंदों के ऊपर उनचास रनों की एक बहुत अच्छी स्टार्ट देकर आउट हुई। आठ चौका मारा इन्होंने, एक छक्का मारा, लेकिन फिर उनचास पे आउट हो गई। गार्डनर की गेंद पे उन्होंने खुद ही कैच पकड़ा अपनी बाईं तरफ भागकर। इनके साथ ओपनिंग करने उतरी थी हेली मैथ्यूज, जिन्होंने 21 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाए, चार चौके मारे हेली मैथ्यूज ने। लेकिन इस सीजन में अभी तक हेली मैथ्यूज का कोई जबरदस्त प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट उतरी, जिन्होंने चार गेंदों के ऊपर दो रनों की पारी खेली और फिर आपको ये आउट हो गई। अच्छा ही हुआ कि आउट हो गई, क्योंकि फिर हरमनप्रीत कौर का आगाज हुआ पारी में। हरमनप्रीत कौर शुरू में तो ये रना बॉल पारी खेल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि ये आज बड़ा शॉट मार ही नहीं पाएंगी, लेकिन फिर स्ट्रैटेजिक टाइम आउट जब तेरहवें ओवर में लिया गया तब इन्होंने एक अलग बल्ला मंगाया और इस अलग बल्ले से ऐसा धूम धड़ाका मचाया दोस्तों इन्होंने कि दस चौके लगा दिए, पांच छक्के लगा दिए, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट और one of the finest innings in T twenty cricket आप देखेंगे। ऐसी पारी आपको शायद ही जल्दी देखने को मिलती है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। और हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रन बनाए अड़तालीस गेंदों में, दस चौके, पांच छक्के, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से रहा। अंत में एमेलिया कर बारह रन बनाए दस गेंदों का सामना करने के बाद। एक छक्का भी एमेलिया कर ने इस मैच के अंदर लगाया, लेकिन एमेलिया कर अंत में नाबाद रही हरमनप्रीत कौर के साथ और इन दोनों ने मिलकर मुंबई को जीत दिला दी सात विकेटों से। लेकिन जो ये मुफ्त में पंद्रह रन मिले, एक तो गुजरात ने दस पंद्रह रन कम बनाए थे, दूसरा ये पंद्रह रन इन्होंने मुफ्त में भी दे दिया। ये भी आपको बहुत बड़ा कारण रहा है मुंबई के जीतने का। चार बाई, चार लेग बाई, सात वाइड और उन्नीस ओवर पांच गेंदों में मुंबई इंडियंस एक सौ इक्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पे। फॉल ऑफ विकेट्स पचास रन पे पहला विकेट मैथ्यूज का गिरा।
संतावन पे दूसरा विकेट गिरा, तीसरा विकेट अंठानवे पे गिरा। आज गेंदबाजी में एशली गार्डनर ने तीन ओवर पांच गेंदों में बाईस रन देके एक विकेट निकाला। अंतिम ओवर में तेरह रन बचाने थे, लेकिन वो तेरह रन बचा नहीं पाई। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में चौबीस रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। तनुजा कंवर ने चार ओवर में इक्कीस रन देके एक विकेट निकाला इस मुकाबले में। तनुजा कंवर के बाद इस मैच के अंदर आई गेंदबाजी में आ, मेघना सिंह। मेघना सिंह ने आज तीन ओवर की गेंदबाजी करी और इतनी खराब गेंदबाजी करी इन्होंने कि इकतीस रन लुटा दिया अपनी गेंदबाजी में और विकेट के नाम पे दोस्तों इनको कोई कोई विकेट नहीं मिला। सैंतीस रन इन्होंने आपको इस मैच के अंदर जो है वो गेंदबाजी के साथ जो है वो दिए हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को गेंदबाजी करने के लिए जो उतरे वो आप थी, आपको थी मेघना सिंह के बाद इनका नाम था शबनम मोहम्मद शकील और शबनम शकील ने आज के दिन गेंदबाजी के साथ कुछ खास प्रदर्शन इन्होंने भी नहीं करके दिखाया और शकील ने आज अपने तीन ओवर में इकतीस रन देके एक विकेट निकाला। शबनम शकील के बाद इस मैच के अंदर गेंदबाजी करने के लिए जो उतरी वो थी, अगर हम देखते हैं तो आपको अंतिम गेंदबाज जिनका नाम था स्नेह राणा। इनके ही ओवर में 24 रन आए थे और वहीं से पूरा मैच का रुख बदल गया था। पावर प्ले में मुंबई ने अंठावन पचास रन बनाए और आज हरमनप्रीत कौर के पंचानवे रनों की शानदार पारी से मुंबई ने इस मुकाबले को सात विकेटों से जीत लिया है। और आज की प्लेयर ऑफ द मैच, हम कहें वुमेन ऑफ द मैच, तो वो है हरमनप्रीत कौर कप्तान। क्या पारी खेली है कप्तान ने इस मैच में, जबरदस्त लाजवाब पारी। लेकिन अब पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल क्या हैं, आइए एक नजर पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल डाल लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल के ऊपर क्या कुछ कहानी रही है। तो पॉइंट्स टेबल की कहानी आपकी स्क्रीन पर ये रही। नंबर एक के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम छलांग लगा चुकी है नंबर दो से। सात मुकाबलों में पांच जीत मुंबई इंडियंस के नाम और पांच जीत के साथ दो हार, दस अंकों के साथ मुंबई नंबर एक पर, रन रेट प्लस जीरो पॉइंट थ्री का। नंबर दो पे Delhi Capitals, छह मैचेस में चार जीत दो हार, आठ अंकों के साथ वो नंबर दो पे, plus zero point plus one point zero का रन रेट है दिल्ली का। नंबर तीन पर बैंगलोर है, छह मुकाबलों में तीन जीत तीन हार, छह अंकों के साथ प्लस जीरो पॉइंट जीरो के रन रेट के साथ नंबर तीन पर हैं। यूपी वॉरियर्स सात मुकाबलों में छह अंकों के साथ आपको नंबर चार पे है, जिनके नाम छह अंक हैं, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का रन रेट है। और बता दें कि यूपी वॉरियर्स नंबर चार की पोजीशन पे। नंबर पांच की पोजीशन पे Gujarat Giants, छह मुकाबलों में एक जीत पांच हार, दो अंकों के साथ ये नंबर पांच की पोजीशन पे। अगर आज गुजरात जीत जाती तो अपने लिए उम्मीदें बनाई रखती, लेकिन अब गुजरात लगभग लगभग आप मान के चलें कि 80 प्रतिशत बाहर ही हो गई है, लेकिन आउटसाइड अपॉर्चुनिटी अभी भी बनी हुई है, क्योंकि गुजरात अगर अपने दोनों मैच जीत जाए तो छह अंकों तक पहुँच जाए और यूपी भी अगर अपना आखिरी मैच हार जाए तो वो छह अंकों पे ही रह जाएँगे। और बैंगलोर भी अगर अपने दोनों मैचेस हार जाए तो आप लोगों को आपको गुजरात के लिए थोड़ा बहुत मौका बन सकता है। लेकिन अब गुजरात छक्का तो नहीं लगा पाएँगी, लेकिन एक रन ज़रूर लगा दिया है। और Mumbai Indians Gujarat Giants के मुँह से इस जीत को छीन लिया है। एक समय पे लग रहा था कि Gujarat Giants इस मैच को आसानी के साथ जीत जाएगा, लेकिन हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रनों की शानदार पारी 48 गेंदों के ऊपर खेलकर इस मैच को जिता दिया। विनिंग शॉट इन्होंने पैरों पर डाली हुई तेज गति की गेंद के ऊपर स्वीप करके शॉर्ट फाइन लेग की तरफ़ खेलकर एक रन बटोर के मुंबई इंडियंस की टीम को सात विकेटों से जीत दिला दी और इसी के साथ Gujarat Giants इस कंपटीशन से भी अब बाहर हो चुका है। मुंबई इस कंपटीशन में पॉइंट्स टेबल के ऊपर टेबल टॉपर बन जाएगा दस अंकों के साथ। लेकिन क्या जीत दर्ज की है? दो लगातार मैचेस, कल का मुकाबला दिल्ली और यूपी का मैच अंतिम गेंद के ऊपर दो रन नहीं बन पाए थे। आज मुंबई को चाहिए थे अंतिम ओवर में 10-12 रन, मुंबई 13 रन। मुंबई इंडियंस की टीम ने ये 13 रन बहुत आसानी के साथ बना लिए और मुंबई ने ये पांचवी जीत जो है इस कंपटीशन में दर्ज कर ली है। मुंबई का इस सीजन के अंदर एक और मुकाबला रह गया है बाकी, जो कि बैंगलोर के खिलाफ इसी मैदान पे 12 तारीख को होगा बैंगलोर और मुंबई का मुकाबला। लेकिन आइए जानते हैं कि इस मैच में शुरू से लेकर अंत तक क्या कुछ बीता। आज जब टॉस हुआ तो मुंबई की कप्तान टॉस को हार गई हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर टॉस को तो हार गई, लेकिन मुंबई इंडियंस को पहले गेंदबाजी करने का मौका मिला इस विकेट के ऊपर, जहाँ Gujarat Giants ने बैटिंग करते हुए 190 रनों की शानदार पारी खेली। सात विकेटें आपको Gujarat Giants की टीम ने इस मुकाबले के अंदर जो है वो गवाया, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन बनाए आपको चौदह गेंदों का सामना करने के बाद, लेकिन फिर आपको वुलवार्ट तेरह रनों के ऊपर आउट होकर चलती बनी। इनके साथ आज के इस मैच के अंदर सलामी बल्लेबाजी करने के लिए उतरी बाएँ हाथ की Beth Mooney, जिन्होंने शानदार पारी खेली 35 गेंदों के ऊपर छियासठ रनों की। अभी तक की अपने जीवन में इस इस कंपटीशन में सबसे बेहतरीन पारी इस सीजन के अंदर खेली थी, लेकिन छियासठ बना के यह आउट हो गई।
नंबर तीन की पोजीशन पे आई दाएँ हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ कुल मिला के चौहत्तर रन बनाए। क्या पारी खेली हेमलता ने। अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट का वुमेन्स प्रीमियर लीग का सर्वाधिक स्कोर भी बनाया 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रनों का। लेकिन फिर ये भी 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन बना के आउट हो गई। ये जैसे ही आउट हुई वैसे ही एक समय पर लग रहा था कि डेढ़ सौ तक ये टीम पहुँच सकती है, दो सौ तक पहुँच सकती है, लेकिन हेमलता के आउट होने के बाद पूरा पासा पलट गया। फिर आई फियोबी लिचफील्ड, बाएँ हाथ की बल्लेबाज ने तीन रन बनाए, चार गेंदों का सामना करने के बाद लिचफील्ड ने। लिचफील्ड के बाद आई दाएँ हाथ की एश गार्डनर, कही जाती हैं पावर हिटर हैं, पावर हिटर का तो पता नहीं, लेकिन चार तीन गेंदें खेली पावर हिटर एश गार्डनर ने, रन बनाए केवल एक। अंत में वो तो भारती फूलमाली थी जिन्होंने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, एक चौका मारा और फूलमाली ने एक छक्का भी मारा। 161 का स्ट्राइक रेट रहा और तेरह गेंदों के ऊपर 21 रनों के ऊपर फूलमाली नॉट आउट रही। फूलमाली के बाद कैथरीन ब्राइस जिन्होंने सात रनों की पारी आठ गेंदों के ऊपर खेली इस मैच में। कैथरीन ब्राइस के बाद स्नेह राणा दो गेंदों के ऊपर एक रनों के ऊपर इस मैच के अंदर खेलने में कामयाब रही। और तनुजा कंवर जिन्होंने एक गेंद के ऊपर खाता खोलने में कामयाबी नहीं मिली तनुजा कंवर को। चार रन मुफ्त में मिले, तीन लेग बाई, एक वाइड और चार रन मुफ्त के अंदर इस मैच के अंदर मिले हैं। फॉल ऑफ विकेट्स अठारह रनों के ऊपर मुंबई का पहला विकेट गिरा, दूसरा विकेट एक सौ उनतालीस रनों के ऊपर गिरा, तीसरा विकेट एक सौ बावन रनों के ऊपर गिरा, चौथा विकेट एक सौ उनसठ रनों के ऊपर गिरा, पांचवा विकेट एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर गिरा, छठा विकेट एक सौ उन्नासी रनों के ऊपर गिरा, सातवां विकेट एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर गिरा। और इस तरीके से मुंबई इंडियंस ने एक सौ इक्यानवे रनों के ऊपर तीन विकेटें गंवाई उन्नीस ओवर और पाँच गेंदों की समाप्ति पर। गेंदबाजी में हेली मैथ्यूज ने अपने तीन ओवर के अंदर 22 रन देके एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के साथ शबनेम शबनेम इस्माइल चार ओवर में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक अपने चार ओवर में 31 रन देके दो विकेट्स निकाले साइका इशाक ने। फिर आई नैट स्कीवा ब्रंट अपने दो ओवर में 23 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट स्कीवा ब्रंट के बाद आपको गेंदबाजी करने उतरी पूजा वस्त्राकर चार ओवर 45 रन और एक सफलता। फिर आई अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने एक ओवर में 10 रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई अमनजोत कौर। और इसके बाद एमेलिया कर उतरी, एक ओवर के अंदर 15 रन और कोई सफलता नहीं। एमेलिया कर के बाद एस साजना आई, एक ओवर के अंदर 11 रन और एक सफलता इस मैच में। पावर प्ले में बावन रन, और 19 ओवर पांच गेंदों में मुंबई के खिलाफ गुजरात ने बनाए 190 रन सात विकेटों के नुकसान के बाद। जब मुंबई की टीम पीछा करने उतरी तो मुंबई को एक सौ इक्यानवे रन बनाने थे। पहले तो लगा कि बड़ा मुश्किल है कार्य, जब यास्तिका भाटिया 36 गेंदों के ऊपर उनचास रनों की एक बहुत अच्छी स्टार्ट देकर आउट हुई। आठ चौका मारा इन्होंने, एक छक्का मारा, लेकिन फिर उनचास पे आउट हो गई। गार्डनर की गेंद पे उन्होंने खुद ही कैच पकड़ा अपनी बाईं तरफ भागकर। इनके साथ ओपनिंग करने उतरी थी हेली मैथ्यूज, जिन्होंने 21 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाए, चार चौके मारे हेली मैथ्यूज ने। लेकिन इस सीजन में अभी तक हेली मैथ्यूज का कोई जबरदस्त प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट उतरी, जिन्होंने चार गेंदों के ऊपर दो रनों की पारी खेली और फिर आपको ये आउट हो गई। अच्छा ही हुआ कि आउट हो गई, क्योंकि फिर हरमनप्रीत कौर का आगाज हुआ पारी में। हरमनप्रीत कौर शुरू में तो ये रना बॉल पारी खेल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि ये आज बड़ा शॉट मार ही नहीं पाएंगी, लेकिन फिर स्ट्रैटेजिक टाइम आउट जब तेरहवें ओवर में लिया गया तब इन्होंने एक अलग बल्ला मंगाया और इस अलग बल्ले से ऐसा धूम धड़ाका मचाया दोस्तों इन्होंने कि दस चौके लगा दिए, पांच छक्के लगा दिए, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट और one of the finest innings in T twenty cricket आप देखेंगे। ऐसी पारी आपको शायद ही जल्दी देखने को मिलती है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। और हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रन बनाए अड़तालीस गेंदों में, दस चौके, पांच छक्के, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से रहा। अंत में एमेलिया कर बारह रन बनाए दस गेंदों का सामना करने के बाद। एक छक्का भी एमेलिया कर ने इस मैच के अंदर लगाया, लेकिन एमेलिया कर अंत में नाबाद रही हरमनप्रीत कौर के साथ और इन दोनों ने मिलकर मुंबई को जीत दिला दी सात विकेटों से। लेकिन जो ये मुफ्त में पंद्रह रन मिले, एक तो गुजरात ने दस पंद्रह रन कम बनाए थे, दूसरा ये पंद्रह रन इन्होंने मुफ्त में भी दे दिया। ये भी आपको बहुत बड़ा कारण रहा है मुंबई के जीतने का। चार बाई, चार लेग बाई, सात वाइड और उन्नीस ओवर पांच गेंदों में मुंबई इंडियंस एक सौ इक्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पे। फॉल ऑफ विकेट्स पचास रन पे पहला विकेट मैथ्यूज का गिरा, संतावन पे दूसरा विकेट गिरा, तीसरा विकेट अंठानवे पे गिरा। आज गेंदबाजी में एशली गार्डनर ने तीन ओवर पांच गेंदों में बाईस रन देके एक विकेट निकाला। अंतिम ओवर में तेरह रन बचाने थे, लेकिन वो तेरह रन बचा नहीं पाई। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में चौबीस रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। तनुजा कंवर ने चार ओवर में इक्कीस रन देके एक विकेट निकाला इस मुकाबले में।
तनुजा कंवर के बाद इस मैच के अंदर आई गेंदबाजी में मेघना सिंह। मेघना सिंह ने आज तीन ओवर की गेंदबाजी करी और इतनी खराब गेंदबाजी करी इन्होंने कि इकतीस रन लुटा दिया अपनी गेंदबाजी में और विकेट के नाम पे दोस्तों इनको कोई कोई विकेट नहीं मिला। सैंतीस रन इन्होंने आपको इस मैच के अंदर जो है वो गेंदबाजी के साथ जो है वो दिए हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को गेंदबाजी करने के लिए जो उतरे वो आप थी, आपको थी मेघना सिंह के बाद इनका नाम था शबनम मोहम्मद शकील और शबनम शकील ने आज के दिन गेंदबाजी के साथ कुछ खास प्रदर्शन इन्होंने भी नहीं करके दिखाया और शकील ने आज अपने तीन ओवर में इकतीस रन देके एक विकेट निकाला। शबनम शकील के बाद इस मैच के अंदर गेंदबाजी करने के लिए जो उतरी वो थी, अगर हम देखते हैं तो आपको अंतिम गेंदबाज जिनका नाम था स्नेह राणा। इनके ही ओवर में 24 रन आए थे और वहीं से पूरा मैच का रुख बदल गया था। पावर प्ले में मुंबई ने अंठावन पचास रन बनाए और आज हरमनप्रीत कौर के पंचानवे रनों की शानदार पारी से मुंबई ने इस मुकाबले को सात विकेटों से जीत लिया है। और आज की प्लेयर ऑफ द मैच, हम कहें वुमेन ऑफ द मैच, तो वो है हरमनप्रीत कौर कप्तान। क्या पारी खेली है कप्तान ने इस मैच में, जबरदस्त लाजवाब पारी। लेकिन अब पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल क्या हैं, आइए एक नजर पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल डाल लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल के ऊपर क्या कुछ कहानी रही है। तो पॉइंट्स टेबल की कहानी आपकी स्क्रीन पर ये रही। नंबर एक के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम छलांग लगा चुकी है नंबर दो से। सात मुकाबलों में पांच जीत मुंबई इंडियंस के नाम और पांच जीत के साथ दो हार, दस अंकों के साथ मुंबई नंबर एक पर, रन रेट प्लस 0.3 का। नंबर दो पे Delhi Capitals, छह मैचेस में चार जीत दो हार, आठ अंकों के साथ वो नंबर दो पे, plus zero point plus one point zero का रन रेट है दिल्ली का। नंबर तीन पर बैंगलोर है, छह मुकाबलों में तीन जीत तीन हार, छह अंकों के साथ प्लस 0.0 के रन रेट के साथ नंबर तीन पर हैं। यूपी वॉरियर्स सात मुकाबलों में छह अंकों के साथ आपको नंबर चार पे है, जिनके नाम छह अंक हैं, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का रन रेट है। और बता दें कि यूपी वॉरियर्स नंबर चार की पोजीशन पे। नंबर पांच की पोजीशन पे Gujarat Giants, छह मुकाबलों में एक जीत पांच हार, दो अंकों के साथ ये नंबर पांच की पोजीशन पे। अगर आज गुजरात जीत जाती तो अपने लिए उम्मीदें बनाई रखती, लेकिन अब गुजरात लगभग लगभग आप मान के चलें कि 80% बाहर ही हो गई है, लेकिन आउटसाइड अपॉर्चुनिटी अभी भी बनी हुई है, क्योंकि गुजरात अगर अपने दोनों मैच जीत जाए तो छह अंकों तक पहुंच जाए और यूपी भी अगर अपना आखिरी मैच हार जाए तो वो छह अंकों पे ही रह जाएंगे, और बैंगलोर भी अगर अपने दोनों मैचेस हार जाए तो आप लोगों को आपको गुजरात के लिए थोड़ा बहुत मौका बन सकता है। लेकिन अब गुजरात छक्का तो नहीं लगा पाएंगी, लेकिन एक रन जरूर लगा दिया है।
और Mumbai Indians Gujarat Giants के मुंह से इस जीत को छीन लिया है। एक समय पे लग रहा था कि Gujarat Giants इस मैच को आसानी के साथ जीत जाएगा, लेकिन हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रनों की शानदार पारी 48 गेंदों के ऊपर खेलकर इस मैच को जिता दिया। विनिंग शॉट इन्होंने पैरों पर डाली हुई तेज गति की गेंद के ऊपर स्वीप करके शॉर्ट फाइन लेग की तरफ खेलकर एक रन बटोर के मुंबई इंडियंस की टीम को सात विकेटों से जीत दिला दी। और इसी के साथ Gujarat Giants इस कंपटीशन से भी अब बाहर हो चुका है। मुंबई इस कंपटीशन में पॉइंट्स टेबल के ऊपर टेबल टॉपर बन जाएगा दस अंकों के साथ। लेकिन क्या जीत दर्ज की है, दो लगातार मैचेस। कल का मुकाबला दिल्ली और यूपी का मैच अंतिम गेंद के ऊपर दो रन नहीं बन पाए थे। आज मुंबई को चाहिए थे अंतिम ओवर में 10-12 रन, मुंबई 13 रन। मुंबई इंडियंस की टीम ने ये 13 रन बहुत आसानी के साथ बना लिए और मुंबई ने ये पांचवी जीत जो है इस कंपटीशन में दर्ज कर ली है। मुंबई का इस सीजन के अंदर एक और मुकाबला रह गया है बाकी, जो कि बैंगलोर के खिलाफ इसी मैदान पे 12 तारीख को होगा बैंगलोर और मुंबई का मुकाबला। लेकिन आइए जानते हैं कि इस मैच में शुरू से लेकर अंत तक क्या कुछ बीता। आज जब टॉस हुआ तो मुंबई की कप्तान टॉस को हार गई हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर टॉस को तो हार गई, लेकिन मुंबई इंडियंस को पहले गेंदबाजी करने का मौका मिला इस विकेट के ऊपर, जहां Gujarat Giants ने बैटिंग करते हुए 190 रनों की शानदार पारी खेली। सात विकेटें आपको Gujarat Giants की टीम ने इस मुकाबले के अंदर जो है वो गवाया, जिसमें Laura Wolvaardt ने तेरह रन्स बनाए आपको चौदह गेंदों का सामना करने के बाद, लेकिन फिर आपको वुलवार्ट तेरह रनों के ऊपर आउट होकर चलती बनी। इनके साथ आज के इस मैच के अंदर सलामी बल्लेबाजी करने के लिए उतरी बाएं हाथ की Beth Mooney, जिन्होंने शानदार पारी खेली 35 गेंदों के ऊपर छियासठ रनों की। अभी तक की अपने जीवन में इस इस कंपटीशन में सबसे बेहतरीन पारी इस सीजन के अंदर खेली थी, लेकिन छियासठ बना के यह आउट हो गई। नंबर तीन की पोजीशन पे आई दाएं हाथ की दयालान हेमलता। हेमलता ने आज अपनी बल्लेबाजी के साथ कुल मिला के चौहत्तर रन बनाए। क्या पारी खेली हेमलता ने, अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट का वुमेन्स प्रीमियर लीग का सर्वाधिक स्कोर भी बनाया 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रनों का, लेकिन फिर ये भी 40 गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन बना के आउट हो गई। ये जैसे ही आउट हुई वैसे ही एक समय पर लग रहा था कि डेढ़ सौ तक ये टीम पहुंच सकती है, दो सौ तक पहुंच सकती है, लेकिन हेमलता के आउट होने के बाद पूरा पासा पलट गया। फिर आई फियोबी लिचफील्ड, बाएं हाथ की बल्लेबाज ने तीन रन बनाए चार गेंदों का सामना करने के बाद लिचफील्ड ने। लिचफील्ड के बाद आई दाएं हाथ की एश गार्डनर, कही जाती हैं पावर हिटर हैं, पावर हिटर का तो पता नहीं, लेकिन चार तीन गेंदें खेली पावर हिटर एश गार्डनर ने रन बनाए केवल एक। अंत में वो तो भारती फूलमाली थी जिन्होंने तेरह गेंदों के ऊपर 21 रन बनाए, एक चौका मारा और फूलमाली ने एक छक्का भी मारा। 161 का स्ट्राइक रेट रहा और तेरह गेंदों के ऊपर 21 रनों के ऊपर फूलमाली नॉट आउट रही। फूलमाली के बाद कैथरीन ब्राइस, जिन्होंने सात रनों की पारी आठ गेंदों के ऊपर खेली इस मैच में। कैथरीन ब्राइस के बाद स्नेह राणा दो गेंदों के ऊपर एक रनों के ऊपर इस मैच के अंदर खेलने में कामयाब रही। और तनुजा कंवर, जिन्होंने एक गेंद के ऊपर खाता खोलने में कामयाबी नहीं मिली तनुजा कंवर को। चार रन मुफ्त में मिले, तीन लेग बाई, एक वाइड और चार रन मुफ्त के अंदर इस मैच के अंदर मिले हैं। फॉल ऑफ विकेट्स 18 रनों के ऊपर मुंबई का पहला विकेट गिरा, दूसरा विकेट एक सौ उनतालीस रनों के ऊपर गिरा, तीसरा विकेट एक सौ बावन रनों के ऊपर गिरा, चौथा विकेट एक सौ उनसठ रनों के ऊपर गिरा, पांचवा विकेट एक सौ तिरसठ रनों के ऊपर गिरा, छठा विकेट एक सौ उन्नासी रनों के ऊपर गिरा, सातवां विकेट एक सौ इक्यासी रनों के ऊपर गिरा और इस तरीके से मुंबई इंडियंस ने एक सौ इक्यानवे रनों के ऊपर तीन विकेटें गंवाई 19 ओवर और पांच गेंदों की समाप्ति पर। गेंदबाजी में हेली मैथ्यूज ने अपने तीन ओवर के अंदर 22 रन देके एक विकेट निकाला। हेली मैथ्यूज के साथ शबनेम शबनेम इस्माइल चार ओवर में 30 रन देके एक विकेट निकाला। साइका इशाक अपने चार ओवर में 31 रन देके दो विकेट्स निकाले साइका इशाक ने। फिर आई नैट स्कीवर ब्रंट अपने दो ओवर में 23 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। नैट स्कीवर ब्रंट के बाद आपको गेंदबाजी करने उतरी पूजा वस्त्राकर, चार ओवर 45 रन और एक सफलता। फिर आई अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने एक ओवर में 10 रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई अमनजोत कौर। और इसके बाद एमेलिया कर उतरी, एक ओवर के अंदर 15 रन और कोई सफलता नहीं। एमेलिया कर के बाद एस साजना आई, एक ओवर के अंदर 11 रन और एक सफलता इस मैच में। पावर प्ले में बावन रन और 19 ओवर पांच गेंदों में मुंबई के खिलाफ गुजरात ने बनाए 190 रन सात विकेटों के नुकसान के बाद। जब मुंबई की टीम पीछा करने उतरी तो मुंबई को एक सौ इक्यानवे रन बनाने थे। पहले तो लगा कि बड़ा मुश्किल है कार्य, जब यास्तिका भाटिया 36 गेंदों के ऊपर उनचास रनों की एक बहुत अच्छी स्टार्ट देकर आउट हुई। आठ चौका मारा इन्होंने, एक छक्का मारा, लेकिन फिर उनचास पे आउट हो गई गार्डनर की गेंद पे उन्होंने खुद ही कैच पकड़ा अपनी बाईं तरफ भागकर। इनके साथ ओपनिंग करने उतरी थी हेली मैथ्यूज, जिन्होंने 21 गेंदों के ऊपर 18 रन बनाए, चार चौके मारे हेली मैथ्यूज ने।
लेकिन इस सीजन में अभी तक हेली मैथ्यूज का कोई जबरदस्त प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। नंबर तीन की पोजीशन के ऊपर नैट स्कीवर ब्रंट उतरी, जिन्होंने चार गेंदों के ऊपर दो रनों की पारी खेली और फिर आपको ये आउट हो गई। अच्छा ही हुआ कि आउट हो गई, क्योंकि फिर हरमनप्रीत कौर का आगाज हुआ पारी में। हरमनप्रीत कौर शुरू में तो ये रना बॉल पारी खेल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि ये आज बड़ा शॉट मार ही नहीं पाएंगी, लेकिन फिर स्ट्रैटेजिक टाइम आउट जब तेरहवें ओवर में लिया गया तब इन्होंने एक अलग बल्ला मंगाया और इस अलग बल्ले से ऐसा धूम धड़ाका मचाया दोस्तों इन्होंने कि दस चौके लगा दिए, पांच छक्के लगा दिए, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट और one of the finest innings in T twenty cricket आप देखेंगे। ऐसी पारी आपको शायद ही जल्दी देखने को मिलती है टी ट्वेंटी क्रिकेट में। और हरमनप्रीत कौर ने पंचानवे रन बनाए अड़तालीस गेंदों में, दस चौके, पांच छक्के, एक सौ संतानवे का स्ट्राइक रेट हरमनप्रीत कौर के बल्ले से रहा। अंत में एमेलिया कर बारह रन बनाए दस गेंदों का सामना करने के बाद। एक छक्का भी एमेलिया कर ने इस मैच के अंदर लगाया, लेकिन एमेलिया कर अंत में नाबाद रही हरमनप्रीत कौर के साथ और इन दोनों ने मिलकर मुंबई को जीत दिला दी सात विकेटों से। लेकिन जो ये मुफ्त में पंद्रह रन मिले, एक तो गुजरात ने दस पंद्रह रन कम बनाए थे, दूसरा ये पंद्रह रन इन्होंने मुफ्त में भी दे दिया। ये भी आपको बहुत बड़ा कारण रहा है मुंबई के जीतने का। चार बाई, चार लेग बाई, सात वाइड और उन्नीस ओवर पांच गेंदों में मुंबई इंडियंस एक सौ इक्यानवे रन तीन विकेटों के नुकसान पे। फॉल ऑफ विकेट्स पचास रन पे पहला विकेट मैथ्यूज का गिरा, संतावन पे दूसरा विकेट गिरा, तीसरा विकेट अंठानवे पे गिरा। आज गेंदबाजी में एशली गार्डनर ने तीन ओवर पांच गेंदों में बाईस रन देके एक विकेट निकाला। अंतिम ओवर में तेरह रन बचाने थे, लेकिन वो तेरह रन बचा नहीं पाई। कैथरीन ब्राइस ने दो ओवर में चौबीस रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। तनुजा कंवर ने चार ओवर में इक्कीस रन देके एक विकेट निकाला इस मुकाबले में। तनुजा कंवर के बाद इस मैच के अंदर आई गेंदबाजी में आ, मेघना सिंह। मेघना सिंह ने आज तीन ओवर की गेंदबाजी करी और इतनी खराब गेंदबाजी करी इन्होंने कि इकतीस रन लुटा दिया अपनी गेंदबाजी में और विकेट के नाम पे दोस्तों इनको कोई कोई विकेट नहीं मिला। सैंतीस रन इन्होंने आपको इस मैच के अंदर जो है वो गेंदबाजी के साथ जो है वो दिए हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को गेंदबाजी करने के लिए जो उतरे वो आप थी, आपको थी मेघना सिंह के बाद इनका नाम था शबनम मोहम्मद शकील और शबनम शकील ने आज के दिन गेंदबाजी के साथ कुछ खास प्रदर्शन इन्होंने भी नहीं करके दिखाया और शकील ने आज अपने तीन ओवर में इकतीस रन देके एक विकेट निकाला।
शबनम शकील के बाद इस मैच के अंदर गेंदबाजी करने के लिए जो उतरी वो थी, अगर हम देखते हैं तो आपको अंतिम गेंदबाज जिनका नाम था स्नेह राणा, इनके ही ओवर में 24 रन आए थे और वहीं से पूरा मैच का रुख बदल गया था। पावर प्ले में मुंबई ने अंठावन, पचास रन बनाए और आज हरमनप्रीत कौर के पंचानवे रनों की शानदार पारी से मुंबई ने इस मुकाबले को सात विकेटों से जीत लिया है। और आज की प्लेयर ऑफ द मैच, हम कहें वुमेन ऑफ द मैच, तो वो है हरमनप्रीत कौर कप्तान। क्या पारी खेली है कप्तान ने इस मैच में, जबरदस्त लाजवाब पारी। लेकिन अब पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल क्या हैं, आइए एक नजर पॉइंट्स टेबल के सूरत हाल डाल लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल के ऊपर क्या कुछ कहानी रही है। तो पॉइंट्स टेबल की कहानी आपकी स्क्रीन पर ये रही। नंबर एक के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम छलांग लगा चुकी है नंबर दो से। सात मुकाबलों में पांच जीत मुंबई इंडियंस के नाम और पांच जीत के साथ दो हार, दस अंकों के साथ मुंबई नंबर एक पर, रन रेट प्लस 0.3 का। नंबर दो पे Delhi Capitals, छह मैचेस में चार जीत दो हार, आठ अंकों के साथ वो नंबर दो पे, plus zero point plus one point zero का रन रेट है दिल्ली का। नंबर तीन पर बैंगलोर है, छह मुकाबलों में तीन जीत तीन हार, छह अंकों के साथ प्लस 0.0 के रन रेट के साथ नंबर तीन पर हैं। यूपी वॉरियर्स सात मुकाबलों में छह अंकों के साथ आपको नंबर चार पे है, जिनके नाम छह अंक हैं, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का रन रेट है। और बता दें कि यूपी वॉरियर्स नंबर चार की पोजीशन पे। नंबर पांच की पोजीशन पे Gujarat Giants, छह मुकाबले।